बोलो कि वाटी सर्कल कि देखो बेटा सर्कल का बेसिक में बहुत पहले पढ़ा चुका हूं आज हम आपके अभ्यास का कोईश्चन करवाएंगे अगर आपको बहुत बेसिक पढ़ना है न तो आप बेसिक मैद देख लिजिए पीवीर स्टडी में वहां किलियर होगा चले 10.1 खोलो बेटा पहला कुश्चन आपके सामने है जिसे मैं इंगलिस में भी पढ़के सुना दूँगा हिंदी में लिखा है ठीक है इंगलिस में भी मैं कुश्चन बोलूँगा हिंदी में लिखा है आप हिंदी में देखो चलो ठीक है चलो ठीक है बहुत अच्छे बैटे बेरे गुड आईए मैं कुश्चान बताता हूं आपको कहरा की एक बार फिर सुनिए कच्छा नौ की एंसी आइटी गडित परस्णा वली दस दस अमलो एक और परस्ण संख्या आए कहरा की बृत का केंद्र बृत के उसके बाद डैस है में इस्थित है बहिर भाग में या अभ्यंतर में इंगलिस में इसे बोलेंगे interior में या exterior में ठीक है बेटा, English में question कैसे बोलेंगे इस question को English में पढ़ेंगे the center of a circle lies in this of the circle, तो यहाँ थोड़ा experiment करते हैं हम लोग पहला question है बेटा यह लिखना जरूरी है देखो यह एक circle है आप सबको पता है, आप सभी जानते हो बचपन से ही, बिटा इसमें जो बीच में होता है, वो center हो internet थोड़ा बहुँ disconnect हो रहा, चलो कोई दिक्कत नहीं तो बच्चा यह center है ना, जिसे केंद्र बोलते है यह बता यह बृत्र के अंदर में है की बाहर है, बोलो मनोज याद आओ, बताओ यह जो मैंने बिंद्र रखा है केंद्र है, इसका नाम ओ रख दें, यह बृत्र के अंदर में एक बाहर है अंदर में है ना सबको पता अंदर में है ना तो क्या बिटा यह अंदर में है आप इसे लिखोगे अभ्यंतर है इसका पहला वाला में क्या करोगे आप लिखोगे हिंदी में अभ्यंतर English मीडियम वाले बच्चे लिखेंगे क्याłe इंटीरियर क्या लिखेंगे बेटा इंटीरियर इंटार इंग्लिस में थोड़ा मुझे कम अच्छा लगता है यह इंटीरियर को सिकेंड देखिए अंसिका प्रताब गड़ जी बिलकुल अंसिका बेरी गुड ठीक है बहुत अच्छे अगला बढ़ें देखो भाई कलास को लाइक करते चलो बेटा लाइक करते चलो ऐसे मज़ा नही किताब में देखो कैयरा कि एक बिंदू जिसकी बृतव केंडर से दूरी तरिज्या से दिखो वह ब्रित्य के कहां अश्थित होगा अभ्हेंतर में या वहीरभाग में बताइए ऐक ऐसा बिंदू कोईशन थोड़ा और बड़ा कर्दो भाई वहें अब देखो आप तो दी सबुएज उट ुरिया से अधिक है मतलब एरिया से बाहर निकल जाये बृत को चीड़ते हुए तो किया होगा बृत के बाहर चला जाये का मैसे सी उतेसी बात है अगर यह तक आँरा बावाव यह क्या है यह किया तक है निकिन कहरा थोड़ा को Western हटा कि दिखाता हूं यानि यह यहां तक निकल जाया से तिरिज्य से बड़ा हो जाए तो क्या होगा वरित के बाहर निकल जाएगा अगर यहां तक है तो बृत में है यहां तक तो है बृत में है सरकल में है कहां तक है सरकल में है यह सब क्या रेडियस है यानि तिरिज्या है लेकिन मोई बागए तो बहो हुआ एक इक्स्टीरियर अब हो कि तो अब बाहर चलाज करब के बहें विठायर जायinka नहीं कि दू-बॉघ जो डिक लेंगे रही तो इसको ड्लूर मुलूर ना करो मुझे टिस्ट्रुव जहाथा है चलो तो क्या हो जाएगा बटा ये एक्स्टीरियर हो जाएगा हिंदी भी खतरनाक है ऐसे आसान नहीं है ये ये बहीर समझ में आ रहा है ना बिल्कुल टेंसन मतले ना समझाने की पूरी गारंटी होती है ठीक है इक्स्टीरियर लिखोगे इंगलिस में इसे कैसे पढ़ेंगे सुन लो इंगलिस वाला मुझे कम आता है लेकिन मैं बता दूंगा आपको चलो इंगलिस में इस कुश्चन को पढ़ेंगे अपॉइंट फूज डिस्टेंस फ्रॉम दे सेंटर आफ अ सर्कल इज ग्रेटर देन इट्स रेडियस लाइ इन डैस आप दा सर्कल आप लिखोगे एक्स्टीरियर टी आर आई ओर ओके इसमें दिमाइख लगेगा जो लोग के वाल मजा लेने आए हो तो यहां मजा नहीं आएगी आज बिलकुल मजा नहीं आएगी सिर्फ पढ़ने वाले बच्चों के लिए है यह जो पढ़ने वाले हैं वही ठिकेंगे हाल तु बच्चे नहीं रुख पाएंगे आज यह मज़ेदार कलासी नहीं है CBSC वाले अकसर समझ पा रहे होंगे क्योंकि मैं हिंदी इंगलिस दोनों लेंग्वेज में बता रहा हूं है ना तीसरा कोश्चन पढ़िए फार्ड कोश्चन पढ़िए क्या कहता है आईए कहरा दर लांगेश्ट कॉड आफ आ सरकल इज आ बैस आफ दा सरकल हिंदी में देखिए कहरा बृत्त की सबसे बड़ी जीवा बृत्त का क्या होती है बताइए सबसे बड़ी जीवा ब्यास होती है अनसी का बता रहे है मनोज भी ब्यास बता रहे है अलोन गेमिंग कह रहे हैं वाट इद इस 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 योर थूथून समझ रहे हो नहीं समझ पाएए चलो बाद में बताऊंगा इनको मैं क्या कहूंग बैचो क्या होगा यह बिटा इनको मैं और क्या कहूं यह समझ भी नहीं पाए कि गलात नहीं बोला मैं अच्छा ही बोला चलो क्या होगी बै बैश जीऴ성 बोलेंगेज डिमिटर ठीकह है क्या बोलेंगे बिटा डाइव मीटर देखो इधर साइड समझो ये एक सरकल है ठीक है सरकल में जो हम यहां पर होता इसे क्या होता सेंटर बोलते हैं यह बले गोल मटोल नहीं है जो भी हो जो ऐसे ऐसे खीचते हैं क्या होती कॉर्ड होती है ये क्या होती बैटा कॉर्ड होती है जो छोटी बड़ी हो सकती है ऐसे क्या है ka iddi अगर कौन तभी तक है जब ये सेंटर को टच ना करे है अन्य हम सेंटर को टच ना करे तो ये काड है अगर ये सेंटर को टच करी तो ये कि ये कार्ण नहीं coordinator हो जाएगी मतलब अगर यह इसके खोपड़ी चड़के चली गई ना तो यह ब्यास बन जाएगी ठीक है तो जो सबसे बड़ी जीवा है क्या कहना था सबसे बड़ी जीवा देखो जीवा ये भी ये भी ये ये भी ये ये वी ये सब जीवा है구요 लेकिन जो सबसे बड़ी वो बिश्ट का ब्यास होती है किसी अरफेना वहलो नंबर पे आजाओ फटाफट दिखतो रहा न सभी को कोई दिक्कत नहीं फोर नंबर पर आजाओ हिंदी में कुश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है इंग्लिस लेंग्वेज में मैं पढ़के बोल रहा हूं क्योंकि इंग्लिस वाले उतने समझदार होते हैं सुनके जान सकते हैं ठीक है ठीक है ओके हाज जी मैं अभी कलास चल रही है ठीक है अलो चले आगे ठीक है ओके डन तो यह हो गया आगे बढ़े चलो बेटा चलो ठीक है चौथा नंबर देखो करा एक चाप डैस होता है जब इसके सीरे एक ब्यास के सीरे हों क्या होता है बताओ एक चौप चाप का मतलब कॉर्ड थीक है यह होता है क्या होता है जब इसके सीरे एक ब्यास के सीरे हों बताइए क्या होता है बटा पड़ बताइए देखो मैं समझाता हूँ इधर figure देखो तो समझ में आएगा बटा figure देखो तभी समझ में आएगा नहीं ऐसे हावा में नहीं आएगा 4 number समझ ना English में पढ़ देता हूं question 4 part English में सुनलो सामने साथ गया हूं देखलो इसे लिखलो के रहा an arc is a dash when its ints are ints of a diameter जोड़ा buffering हो गया बीच में डिश्टर्ब हो गया एक बार फिर से सुन लो an arc is a dash when its ints are the ints of a diameter देखो ये पढ़ने से कम समझ में आगा दिखाने से जादा आएगा ये ये क्या बिटा एक सरकल है और ये क्या एक diameter है समझना ये क्या अगर ये चाप हम ऐसे लगाते हैं चाप लगाना जानते हो कि नहीं तुम लोग थोड़ा रुकना थोड़ा समलना थोड़ा समलना मैं तुमें दिखाता हूं चाप लगा कि देखो एक मिनट देखो ये देखे हो इसको पहिचानते हो कौन सा जानवर रही है हम चाप ऐसे लगाते हैं देखो इस पर बीच में रखेंगे ऐसे हमिज़े हो ना ऐसे रखेंगे देख ना ऐसे रखेंगे और इसको ऐसे रुख जा भाई रूख जाए ठीक है तो इसे क्या सोरु यहीं से सुरू यहीं खतम तो एक semi circle बन जाता है किया बन जाता है semi circle बन जाता है सेम खान बिल्कुल सही बेरी गुड बेदांग तिरपाथी गुड इबनिंग जी गुड इबनिंग आईए समझ गये न तो क्या बन जाता बेटा एक सेमी सरकल बन जाता है जिसे तुम अर्धबृत लिखोगे हिंदी याले लिखेंगे अर्धबृत इंगलिस वाले कोई डाउट होगा तो बता देना बेटा ठीक है देखो रोज आप लोगों के नाम नहीं बोले जाते हैं आपकी बहुत सी कायाद रहती है ना लेकिन पढ़ाई पर धेहन दिया करिए नाम पर नहीं अच्छा काम करोगे जरूर नाम होगा पाचमा पार्ट देखो इंगलिस में पढ़के सुनाओंगा हिंदी में आपके सामने लिखा है इस्क्रीन पर देखो पाचमा पार्ट क्या कह रहा है कहरा कि बृत्खंड एक चाप तथा डैस के बीच का भाग होता है बृत्खंड जो होता है वो एक चाप और किसके बीच का भाग होता है बताओ जो बृत्खंड है जिसे सेमी सरकल बोलते हैं वो किसके किसके बीच बना होता है बताओ आव मैं इधर साइड में दिखाता हूं बृत खंड बोले या फिर ब्रिखे देखो रेखा खंड होता है रेखा का एक भाग होता है वैसे बाबू जो बृत खंड है न वो बृत का एक भाग है जिसे सेमी सर्कल भी कहते हैं ठीक है आव देखो समझो अगर मैंने एक सर्कल खींचा ऐसे थोड़ा गोल मटोल बन जा यार जिंदगी में कभी गोल चीज नहीं बनी मुझसे रोटी भी नहीं बनती गोली देखो चलो आओ इधर समझो यह क्या है एक मैंने सर्कल बनाया करा ब्रित्खंड एक चाप तथा डार्ट डार्ट के बीच का भाग होता है बहिया हो यह केंद्र है हमें अगर ब्रित्खंड बनाना है सेमी सर्कल तो हम इसका आधा मिटा देंगी अब क्या बना एक सेमी सर्कल बन गया यह एक चाप के द्वारा घिरा है यह तो सही बात है यह तुम्हें सबको पता है यहां पर हम गोला परकार रखके यह चाचा समझ लो समझ लो यह ऐसे रखके क्या करेंगे इसका यह पूंच पकड़ते उपर वाली ऐसे पकड़के अब इस पर हम रख देंगे था हमारे इसमें लग जाएगा ख़चकर इसलिए मैं इस पर रखना नहीं चाहता हूं बोर्ड में यह ऐसे यह नहीं बोर्ड में निसान पड़ जायेगा इसलिए मैं इसको बोर्ड पर नहीं रखना चाहता हूं तो क्या क्या होता है यह चाप होता है क्या होती जीवाएं होती है ठीक है क्या होती जीवा कोड जिसे बोलते हैं तो आप लिखोगे जीवा ठीक है बेटा पाचमा में क्या लिखोगे जीवा यानि जो सेमी सरकल है वो जीवा और जीवा और ब्यास ब्यास नहीं चाप जीवा और चाप के वीच का भाग होता है ठीक है फट से लिख लो इसे हरीस पांडे हरीस बाबु पढ़ाई कर लो नाम लेने वाले से तो हम बहुत जादे दुख्यी हो जाते हैं फटा फट कर लो फटा फट देर ना करो ठीक है ओके आगे बढ़े चलो यह हो गया डन मिटाओ इसे अभी इसमें एक और बचा है ना वो भी कर लो कह रहा है कि एक बृत जिस तल पर इस्थित है मतलब एक सरकल जिस प्लेन पर बेज़्ट है सरकल मतलब बृत प्लेन मतलब तल उन्हें कितने भागों में कितने पार्ट्स में डिबाइट किया जाता है या करता है प्ले तो मैं एक सरकल बनाता हूँ फिर तुम्हें समझ में आयागा इधर देखो इसको मिटा दू ना चलो कितने भागों में बिभाजित करता है एक सरकल भई एक मिनिट कहा गया इधर देखो इधर देखो ये लाश्ट कुष्चन है 10.1 कुष्चन नमबर फर्स्ट का ये लाश्ट भाग है कि एक सरकल जिस तल पर बनता है जिस अस्थान पर बनता है उसे कितने भाग में बाट देता है बताईए आईए मैं एक बृत्त बनाता हूँ मैंने एक सरकल बना लिया कहरा इसे कितने भाग में बाटेगा भईया हो ये सरकल है न इसके जो बाहर का ये वातावरण है न ये सब ये सब क्या है बताओ जहां ये बना है इसके बाहरी भाग को क्या बोलेंगे जहां डैस डैस है इसे इक्स्टीरियर बोलेंगे न इक्स्टीरियर पार्ट न या फिर बाहरी भाग क्या बोलेंगे बाहरी भाग बोलेंगे न और इसे क्या बोलेंगे यह इसे बोलेंगे आंधा सरकल यानिभर पर तो ब्हुर्जए क्लमिला करके सरकल जहां भी बनता है उसे तीन भाग में बाता है कितने में तीन भाग में उस तल को डिवाइट कर देता है आप लिखोगे तीन भाग में ठीक है थिरी पार्ट सभी को समझ में आया ना देखें बिल्कुल थोड़ी सी बुद्धी लगानी पड़ेगी दोड़ के कोश्चन आ जाएगा मैंने एकदम एक्स्प्लेन करनी की भरपूर कोशिस किया पताईए अगर किसी का कोई डाउट रहे गया तो बोलो कल्लू भाई आया समझ में की नहीं स्रेया दक्सवानिंग नीरच नेहा यादो पढ़ना है तो पढ़ लो नहीं तो जाओ चोका बरतन करो काई परिसान हुआ मतलब मैं इधना चिला चिला के बता रहा हूं इनको उससे नहीं मतलब है इनको इससे मतलब है कि आखिर ये कलास बंद कब होगी कब बंद होगी नहीं बता दो बस आगे बढ़ें question number second पर चलो ये बार बार आपका internet कभी-कभी refresh हो जा रहा है आपको एक बात या दिला दू साथियों अगर आप internet यूज करना चाहते हैं आप यापके घर परिवार में कोई अगर internet लगवाना चाहता है न आप अपने घर परिवार में किसी को भी आपके लिए क्योंकि मैं जहेल रहा हूं ठीक है तो यह हमारा experience है इनके साथ पिछले एक दो साल का इफले बता रहा हूं चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question की तरफ यह हमारी अपनी बात थी जो मैंने आपको दिखाया क्योंकि आप हमारे लिए सबसे प्रिये हैं खास है question number second पर आजाओ बेटा second number पर आजाओ second number क्या कहरा जरा देखते हैं ध्यान देना कह रहा है कि निम्लिखित सत्य या आसत्य अपने उत्तर के कारण देजिए अच्छा एक बात बताओ इसमें कितने बच्चे यूपी बोड वाले हैं या सी बेसी वाले हैं अधिकतर तो यूपी वाले हैं न ठीक है मैं इंग्लिखित में भी बताऊंगा टेंसन मतले न कहरा true and false आपको लिखने है true and false इसमें से क्या करने आपको छाटने है question पढ़िए हिंदी इंग्लिख दोनों लेंग्वेज में मैं बताऊंगा इंग्लिख में बोलूंगा हिंदी में लिखा है ठीक है चलो करा line segment joining the center to any point on the circle is our radius आप the circle यानि केंद्र को ब्रित पर किसी बिंदू से मिलाने वाली रेखा खंड ब्रित की तरिज्या होती है आईए बताता हूं question number second है वेटाइए second का पहला पार्ट फिर से देखो question line segment joining the center to any point on the circle is our radius of the circle यानि केंद्र को ब्रित पर किसी बिंदू से मिलाने वाला जो रेखा खंड है वो तरिज्या होता है क्या yes yes true होगा यह इसका first part है बेटा लिखोगे true क्योंकि यह center है क्या है केंद्र है यह circle के किसी भी side अगर इसे मिला देगा ले जाके ऐसे तो यह क्या हो जाएगा रेडियस हो जाएगा किसी भी side मिला दे आंक बंद करके या खोल करके इससे कोई फरक नहीं पड़ता है यह क्या हो जाएगा रेडियस हो जाएगा किसी भी circle के अंदर आप infinite radius खींच सकते हैं अनंत त्रिज्याएं खींच सकते हैं जिनकी कोई limit नहीं है आया कुछ समझ में बुझाया है कि नहीं भई जितने भी साथी comment नहीं कर पा रहे हैं वो जल्दी से फटाग दे comment करें क्या करें comment कैसे करेंगे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें क्योंकि बेगार चैनल सब्सक्राइब करें comment करी नहीं पाओगे फिरी है एकदम class पिल्कुल फ्री चल रही है सब्सक्राइब कर लो बास चलवाओ तो पहला हो गया दूसरा देखो बेटा समझो question इसका जो second का second part देखो करा एक ब्रित में समान लंबाई की परिमिती होती है यानि एक ब्रित में इनका कहने का यह मतलब है कि जितनी भी जीवाएं है वो सब एक समान लंबाई की होती है क्या a circle has only finite number of equal chord नहीं इसका मतलब क्या हो जाएगा false क्योंकि बेटा जो circle होता है न उसमें यह देखो यह center होता है यह सभी chord होती है जीवाएं होती है यह सभी क्या है chord है जीवाएं मजीतना अभी तक खीचाओं यह सभी जीवाएं क्या यह सभी लंबाई में बराबर है बोलो अभी बराबर है नहीं न इसमें अनंद जीवाएं खीची जा सकती है जोकी लंबाई में जोटी बड़ी हो सकती है लंबाई में जोटी बड़ी हो सकती है यह हो जाएगा false तीसर देखो देखो यहां पर सिर्फ में रटा नहीं रहा हूं क्यूं कैसे कब हर एक कारण दिखा रहा हूं अगर तुम्हारे खोपड़ी में थोड़ा भी दिमाग है ना तो समझ लो ऐसा कोई समझाएगा नहीं ठीक ना लोग यस नो यस नो करवा देते हैं बस चाहे तुम समझो या ना समझो जो जाके महीना में 500 रुपया दे आते हो गुरु जी को ना पढ़ते हो वह इतना इसको explain करकर करके नहीं बताएंगे जल्दे खतम करके अपना पीछा चुड़ाएंगे तो तीसरा हो गया बटा तीसरा नहीं हो अभी दूसरा हुआ है ना ठीक है तीसरा पर आजाओ इंगलिस में देखो क्या है यह इफ अ सर्कल इज डिबाइड़ इंटु थ्री इक्वल आर्क इज इज अ मेजर आर्क फिर से सुन लीजिए कह रहा इफ अ सर्कल इज डिबाइड़ इंटु थ्री इक्वल आर्क आर्क मतलब होता चाप ठीक है इज इज मेजर आर्क हिंदी में देखो इस स्क्रीन पर सामने दिख रहा है यदि बृत्व को तीन बराबर बराबर चापों में बांट दिया जाए तो परतेक भाग दीरग भाग होगा नहीं बहिया हो अगर तीन भाग में बृत्व को बांट दोगे तुम तो बराबर बराबर बाग में बांट भी रहो फिर ये सभी दीरग चाप कैसे रहेंगे तुम बांट दो बराबर बराबर बांटोगे तो कहां दीर घरा जाएंगे सब माइनर हो जाएंगे लगू चाप हो जाएंगे ठीक है तो तीफरा हो जाएगा फाल्स असत्य हो जाएगा तीसरा ठीक है सभी माइनर आक्स हो जाएंगे मेजा राक्स नहीं बनेंगे लगुचाप हो जाएंगे दीरगचाप नहीं होंगे चोथा केरा बृत्य की एक जीवा जिसकी लंबाई तरिज्या से दो गुनी है वो बृत्य का ब्यास है इसको तो बाबा जी बता के गए थे बहुत पहले से तुमको पता है इंगलिस में बोल लेंगे बेटा इसको सुन लो अ कॉर्ड आफा सर्कल विच इज ट्विस एज लांग एज इट्स रेडियस इज अ डाइमिटर आफ दा सर्कल तिर से सुन लो पैसर मारे हो केरा अ कॉर्ड आफा सर्कल विच इज ट्विस एज लांग एज इट्स रेडियस इज डाइमिटर आफ सर्कल हाँ सही यस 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 नहीं इस पर ट्रू लिख होगे टी आर यू इज यानि कहने का इनका ये मतलब अच्छा ये सेंटर है न हिया सहिया मिलाया तो क्या बना त्रिज्जा बनी इसे रेडियस बोलते हैं और इसका दो गुना कर दिया जाए इतना पीछो मिला दिया जाए तो क्या ये डाइमिटर बन जाता है हाँ ये ब्यास बन जाता है बिल्कुल सही है अ आघग हिए बिल्कुल बहुत अच्छे राज कुमार जी बेरे गुड करा त्रिजखंड जीवा एवं संगत चाप के बीज का छेतर होता है त्रिजखंड का मतलब जानतों बेटा क्या होता है त्रिजखंड का मतलब एक परकार से सेक्टर आफ रीजन इंगलीज में पढ़ देता हूं सुन लो कोइस्ट्चन नम्बर सिकेंड का फाईप नम्बर पार्ट सुनिए करह sih सेक्टर आफ दा रीजन बिट्वीन दा कौर्ड और इट्स करफोंडिग औरक्स नहीं गलत है यह मन ने एक सर्कल बनाया न यहां पर एक center होता है यह एक त्रिज्या है यह भी एक त्रिज्या है तो बेटा यह जो भाग है बीच में ने यह क्या है त्रिज्य खंड है यह क्या है त्रिज्य खंड है जो कि त्रिज्याओं द्वारा घिरा है यहां पर जीवा का कोई मतलब नहीं है ठीक है तो जो त्रिजिखंड होता है वो जीवाओं द्वारा घिरा होता है ठीक है तो आप इसको लिखोगे फाल्स क्या लिखोगे फाल्स समझ में आया आयूस यादो 나올 शाल यादो मनोज यादो बैड़वआ का बैड़़िक मिले बैड़़पाई को पढ़ने के लिए हाला यह मिली ₽ओ जिक है ठीक है बैड़ कोई तो अच्छा बनाते हैं तो यह हो गया छाठवा नमबर इसका लाश्ट पार्ट और 10.1 का लाश्ट पार्ट केरा वृत्त एक समतल आकृती है इंग्लिस में सुनलो इसे बोलेंगे A circle is a plane figure A circle is a plane figure बताइए बोलिए फटाफट एक circle जो है वो एक plane figure है क्या बैस सीधी सी बात है यास प्रू लिखोगे क्योंकि इसके कोई हाथ पाउत निकलते नहीं अगल बगल कुल मिला के कहने का इनका ये मतलब है कि टू डाइमेशनल figure है ना थ्री डाइमेशनल तो है नहीं तो ये प्रू हो जाएगा एक plane figure है समझ में आया सभी को कोई दिक्कत नहीं ना कोई अगर डाउट तो बताओ जल्दी से सबको आया समझ में ना आगे चलें फिर तो आपका ये जो चैप्टर था 10.1 इंडो हो गया ठीक है हिंदी में लिखूंगा इंगलिस में बोल दूंगा आप सुन लीजीए ठीक हैं दैनलेहरम नंबर हैं थ्यस टेन पॉइंट वन याहनी पर मी ये दस दसामलों एक है आप सबी लिखेए ये थे बरित्ति की बराबर जीवाएं केंद्र पर परसपर बराबर कौह अंत्रित करती हैं ये हैं ठीक है बरित्ति की बराबर जीवाएं लिख लो भाईया लिख लो तभी मजा आएगा केंद्र पर परस पर बराबर कोण आंतरित करती है इसको लिखिए फटा फटा आप सभी देखिए यह हमें पुरूब करके दिखाना वेटा ठीक है कितने लोग इसमें कर लेंगे इसे बोलो हाथ उठाओ मुझे सेयर करना था कुछ आपके साथ ही लोग अभी आए नहीं है जो तो ठीक है मैं करूँगा बाद में आओ चलो सबसे पहले इस सरकल बनाएंगे एक बृत खीचेंगे इदर साइड में आप सबको दिख रहा है यह खाली जगा कहरा कि पुरूब कीजिए बृत की जो जीवाएं हैं अगर वो बराबर हैं तो केंदर पर बराबर कोण भी बनाएंगी ऐसा सिद्ध करना है जबकि यह होता है हकीकत में यह साच है लेकिन हमें पूरूब करके दिखाना है देखो बेटा ठीक है समझो समझो कैसे क्यों और कब आव समझते हैं सबसे पहले हम इसपर दो जीवा ऐसे खीच देंगे इसे इंगलीस में भी उभी बोलके सुना दूंगा सुन ले न इंगलीस बोलेंगे ऽुलीजे फेरम क्या है क्यो एक्वर कोंद आफ यह कोर्ड बोल रहा São क्या बोलते हैं सब टेंड मतलब आंत्रित करती है ठीक है एक्वल एंगल आफ सेंटर आएए प्रूब करते हैं सबसे पहले हमने दो कोड यानी की जीवाएं खीच लिया है इनके नाम माल लेते हैं कि एबी और सीडी है करा बृत्य की बराबर जीवाएं ये जीवाएं आपस में बराबर हैं ठीक है याद रखना ये क्या है बाबू आपस में ये बराबर है थोड़ा इनको एक धंग से हम खीच लेते हैं चलो ठीक है केरा कि ये केंदर पर बराबन कोर्ण भी अंतरित करती है यानि जो सेंटर है सरकल का इस पर जो एंगल बनेगा वो बराबर होगा आईए देखते हैं बराबर होता है की नहीं होता फिलाल खीच के देखते हैं अईसे बना लो सभी कापी किताब लिये हो ना भाया कि नहीं लिये हो ना कापी किताब ऐसे बना लो कोई दिक्कत होगी तो बता देना मुझे कड़ बढ़ हो रहा है हाँ चलो बन रहा है इसको मान लेजिए इस पर ओ है ठीक है एंगल क्या है ओ है आईए इसे प्रूब करते हैं चलिए इधर साइड में आ जाईए फटा-फट क्या करना है इसमें तीन चीजे मुख्य होती है सबसे पहले गिवन उसके बाद प्रूब इड़ उसके बाद प्रूब है ना यहि धिया है सिद करना है और पूरी परकिदया जो करते हैं जैसे हिंदी में सायद उत्पत्ती बोलते हैं हिंदी बटा जिब aanजीव टायब कटяют है थोड़ा चलो ठीक है तो लिख लो बेटा कमेंट तो मैं सबका देख रहा हूं लेकिन मैं कोशिस कर रहा हूं आपको समझाने की मनोज यादव मिस्टर सोयब सालू यादव हर्सित पंडे राजेस बिसकर्मा सबका कमेंट आ रहा है सिर्फ पढ़ाई पिद्यान दो यहाँ पे आप लिखेंगे हल हिंदी में पढ़ा रहा हूं चूकी मैं तो आप लिखेंगे दिया है इंगलिस वाले लिखेंगे गीवन देखो बाबू क्या दिया है एक बृत जिसका केंद्र ओ है लिखो दिया है में एक बृत जिसका केंद्र ओ है तथा जीवाएं एबी इक्वल सीडी है मतलब दोनों जीवाएं क्या आपस में बराबर हैं क्यूं मैंने क्यूं लिखा क्योंकि यह करना ही वही है सिद्ध तो यह इसका मतलब यह बराबर दिया है ठीक है डन कोई दिक्कत कोई डाउट बता देना टेंसा नमद लेना एक पैसे का और कलास को लाइक भी करो यार भाई हां क्या कर रहे हो आप लोग तो हमारे फैबरेट स्टूडेंट है नहीं तो कलास को लाइक करो बाबू फट्टा फट्ट करो जल्दी से चलो आप देख टंग यानि सिद्ध करना है हिंदी में लिख लीजिए इंन क्या सिद्ध करना वाई एंंगल और एलबी इक्वल एंगल सीओं ट इननि कोड्ट, कहने का मतलब यह जो क्योड बन रहा टा ओ वो COD इसके बराबर है यानि जो ओ कोण है इधर के लिए भी इधर के लिए भी दोनों आपस में बराबर हो जाए यह हमें सिद्ध करना है ठीक है समझ रहा हो ना चलो आप करेंगे क्या देखिए हम एक काम करेंगे तिर्भूज AOB और तिर्भूज COD अगर इसे हम सरवांगस प्रूब कर दें तब हम बड़े प्यार से इनको सिद्ध कर सकते हैं कि यह दोनों एंगल बराबर है और हम केंगुरियंट प्रूब कर फकते हैं क्योंकि इनकी सभी तिरिज्जाएं आपस में बराबर होंगी और A, B, C, D पहले से ही बराबर दिया है तो दो कोण और सरी दो भूजा एक कोण मिल गया तो हो नहीं गया काम आईए दिखाता हूं कैसे इनके नाम आप यहाँ पर D लिख लो यहाँ पर C लिख लो ज्यादा अच्छा रहेगा A, B, C, D, S, सिधा है चलो ठीक है नीचे लिखिए प्रूफ नीचे क्या लिखोगे प्रूफ यहाँ दिख रहा न बैट्टू दिख रहा न भाई यहा लिखो प्रूफ हिंदी में लिख लो उत्पत्ति ऐसे कुछ होता है सायद यह हिंदी मुझे बड़ी कठिन लग रही इंगलिस सही है ठीक है उत्पत्ति ए ओबी एंड इन ट्रेंगल ए ओबी एंड ट्रेंगल डी ओसी ठीक है या सी ओडी कुछ भी लिख सकते हो डी ओसी या सी ओडी दोनों ही है ठीक है हमें आप लिखेंगे तिरभूज A-O-B वा भी तिरभूज F-O-D में ठीक है C-O-D में यादルク लिख सकते हो तो देखो बबू यहां पर समझ ओ A-O-O-D के बराबर है की नहीं है है न। और जो है वह ओडी के बराबर है क्योंकि दोनों तरच्जाएं है इसको तोड़ा साफ साफ लिख देता हूं थोड़ा गचर-पचर हो गया है में लो हां ए ओडी के बराबर है लिखो ये ओबराबर ओडी ठीक है इसमें कोई अपत्ती नहीं कि सीको O B equal O C बोलो है की नहीं है ना बटा O B equal लिखलो O C ब्रेकट में लिखो ब्रित की तिरिज्जाएं है और ब्रित की तिरिज्जाएं हमेशा बराबर होती है क्या है तिरिज्जाएं है radius of the circle इसमें लिख लिजिए इंगलिस वाले radius of the circle किसी भी radius की जितनी भी किसी भी circle की जितनी भी radius होंगी सब इक्वल होती आपस में और किसी भी circle में unlimited अनन्त radius खींची जा सकती है याद रखना चलो इतना हो गया देखो बेटा इसमें एक चीज आउर दिया बाबू कहां गया a b c d के बराबर दिया था ना नीचे लिखो a b बराबर c d bracket में लिखी लिए ओ सरी given bracket में लिखी ए given मतलब दिया है ठीक है ये दिया है अब बताए ये थिर्भुच congruent हो गया की नहीं हो गया की नहीं भवी खान अमन पाल मनोज मुस्कान यादो राजेश बिसकर्मा स्रेया दक्ष बंसी अलोक यादो बताए हो गया की नहीं भाई ये भुजा बराबर हो गई ये सब तो बराबर है यार तीन तीन भुजाएं बराबर है हो गया नक आओ इतर लिखो COD AOB Cangriant Triangle COD यानि तिरभुज AOB सरवांगसम का चिन्न है ये सरवांगसम मतलब Cangriant COD और भाईया हो बाबु हो एक चीज़ और जानते हो उका है कि अगर कोई दो triangle आपस में सरवांगसम है यानि Cangriant है तो उनकी भुजाएं आपस में बराबर होती है उनके कोण भी आपस में बराबर होते है जैसे Cangriant यानि सरवांगसम का मतलब ये हुआ कि जैसे हम है न हमारे जैसा ही कोई एक बंदा होना चाहिए इतना ही दूबला पतला जितनी लंबी हमारी नाक है उतनी लंबी इतनी लंबी हमारी अंगुली उतनी लंबी उतनी लंबी उसकी भी होनि चाहिए जितने बड़े बड़े हमारे बाल है उसके होना चाहिए कपड़ भी वही रंका होना चाहिए एनिस सब कुछ एक समान होना चाहिए अभी तो कहते हैं सर्ब अंग समस्प समझ रहा हो तो आप यह नीचे नहीं सकते हो फिर ब्रेकट में लिख दो बाई यस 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 जो लोग कंगुरियंट रूल पढ़े हैं उनको मालूम होगा यस यस रूल ठीक है भूजा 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 ठीक है अमन पाल बेटा बलाग कर देंगे तुम्हें सुन रहा है ना बभी बलाग करोis यसे फलैनको बात कर रहा है क्या कर रहा आप लोग अरे इनको बलक करो जल्दी जल्दी से जो नहीं पहँआए उन्हे बलक करो चलो निचे लिखिये इसलिए कोड ऋब बराबर कोड सी ओड़ी इसलिए कोड से ओबी इकबल कोड सी ओड़ी स्यादासिद्ध अतैने लिए स्यृतवा ठीग है ? इंगलीस वाले लिखेंगे पिरोबडु। हिंदी वाले लिखेंगे फिरोटॉा छलके , अगले फीष्ज पेछलते हैं बेटा लिखलो जल्दी से सूरज सुबा चलता बाबू कच्छा 10 की मैथ सुबा 8 बजे कच्छा 10 वालों का सुबा 8 बजे बेसिक मैथ रात के 9 बजे डी एलेड की मैथ रात के 10 बजे चलो आगे चले नेक्स्ट थेवरम बहुत जल्दी करो फटा फट हो गया बाई जल्दी जल्दी लिख लो मुझे जादा मत चिल्लवाओ हो गया आगे चले चलो एक आपको important knowledge देनी है उकाया पता है अगर आप यह आपके घर परिवार में कोई भी ब्रडबेंड लगवाने की सोच रहा है तो एकल का बिल्कुल ना लगवाए बहुत ही घटिया चलता है हमारे लगबग साड़े के बराबर घटिया होती है ठीक है तो बिजनेस परपस से तो बिल्कुल ना लगवाए बाकी मज़े लेना है तो अलग बात है आगे चले नेक्स्ट थवर्म नेक्स्ट थवर्म देखो बाबू फटाफट 10.2 अच्छा एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चे NCRT किताब लिए है फटाफट बोलो कितने बच्चे NCRT बुके लिए है अगला थवर्म लिखने के बाद ही मैं कमेंट देखूँगा तुम लोग बता दो फटाफट बस ए रुके रहे कहा है कडिंग कडिंग कर रहा है हाँ नेक्स्ट थवर्म देखो बेटा NCRT जो किताब लिए है पेज नमबर 207 खोल लिजिए पेज नमबर 207 इफ दा एंगल सब्टेंड बाई दा कॉर्ड आफ अफरकल एड़ दा सेंटर आर इक्वल देन कॉर्ड सारिक्वल कुछ नहीं समझ में हिंदी में सुनिए कर यदि एक ब्रित की जीवाएं यदि एक ब्रित की जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण आंत्रित करती हैं तो फिर वो जीवाएं भी बराबर होती हैं सिधा फिदा इने बोलें तो ऐसे होगा ठीक है यानि अगर कोई ब्रित की जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण आंत्रित कर रहीं तो वो बराबर होंगी इतना सिद्ध करना है अजीद सिंग नितिन प्रियांसू ओनली गेमिंग ठीक है बेटा चलो फिर इसमें जो जो हिंदी मीडियम है वो यह लिख के कमेंट करें और जो इंगलिस मीडियम है वो ई लिख करके देखते हैं एच वाले जादा है कि यह वाले इसे बोलो फटा फट चलो तो थे वरम नमबर 10.2 ऊत लिकलो बीटा फटा फट इंगलिस वालों को बोल दूंगा हिंदी वाले का लिख दे रहाँ हूं इनकली वाले थोड़ा कम योरो ते यह वाले है फार्राटा होते हैं गेलिस वालर फ़र्राट आ गोठें लेक देता हूं जीवाओं द्वारा केंद्र पर उन्तरीत कोड़ बराबर है। लिख लो फटा-फट देखो लिख इसलिए रहा हूँ कि आप भी लिख लो आप भी लिख लो वे जीवाएं बराबर होती है देखो भाईया यही फिगर रहेगा जो चितर इसमें बना वही रहेगा बढ़लेगा नहीं जादा तर सब हिंदी मीडियम वाले हैं अन्सुमान मिख राजी बिल्कुल ठीक है कमेंट आप कहा रहा है इसलिए देखिए मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि हिंदी वाले कमजोर होते हैं यह हिंदी थोड़ा कठिन होती है इंगलीस आसान होती है इसलिए मैं हिंदी वाला लिख दिया हूं बस तो सभी रेड़ी होना बाबू प्यार होना सभी लिखें चलें सुप करें चित्र फिगर इसलिए मिटा दिया हूं क्योंकि थोड़ा अच्छा बनाना आपकी बार यहां तक दिख रहा है थोड़ा इसके इधर भी दिख रहा है तो ठीक है चलो पहले हम ऐसे दो जीवाएं खीचेंगे इस पर इनके नाम दे देंगे A, B, C, D यहां एक केंद्र हो जाएगा जिस पर ऐसे यह सभी अपना-पना कोण बनाएंगे इनका नाम O है स्रेया दच्छवंसी, दियम खान, गौरो सिंग, ठीक है आओ चलो इदर आओ वेटा करना क्या है सुनो के रहा है कि यदि एक बृत्र की जीवाएं द्वारा जो केंद्र पर कोण बन रहा वो बराबर है तो जीवाएं बराबर होती है इसमें भी करना वही सब है बस थोड़ा सा गुमा फिरा के थोड़ा सा ठीक है थोड़ा सा गुमा फिरा के वेट आवाज तो सही आ रही ना कि वाज तो सही है आवाज में कोई गड़बड़ी तो नहीं है कि आओ चलो कि सबसे पहले यहां पर हम लिखेंगे हल और लिखेंगे यहां पर दिया है इंगलिस मीडिया पहले लिखेंगे गिबन क्या गिबन है बिटा लिखो एक बृत एक बृत जिसका केंद्र ओ है ओ है तथा एंगल ए ओ बी इक्वल एंगल सी ओ डी यह दोनों कोड इसमें बराबर दिये हैं इसे हम चाहे तो COD लिखें या फिर DOC लिखें बात एक हुई ठीक है तो हम नीचे से COD लिखें है इसको DOC लिख लो तो सीधा हो जाएगा DOC या COD बात एक हुई चलो ठीक है यह हम दिया है यहां तक सब को क्लियर देखो भई और का दिया इसमें और कुछ तो दिया नहीं है हमें जीवाओं को बराबर प्रूब करना है यानि A B बराबर C D या DC करना है तो हम लिखेंगे सिध करना है सिध करना है इंगलिस वाले लिखेंगे अप्रूब डाइट यहां पर लिखेंगे इविन ठीक है आप चलो समझो प्रूब डाइट हमें यह प्रूब करना है A B इकॉल C D या फिर B A इकॉल DC चाया जो भी लिख लो क्लियर कोई दिक्कत not tension चलो आगे बनो ठीक है बाबू इतना हो गया इसे लिखेंगे प्रूफ यहां पर लिख लो प्रूफ इसमें भी वही करेंगे उत्पत्ति लिख लो हिंदी में क्या करेंगे जैसे उसमें करें थे सब कुछ इसमें भी वही करना है इसमें भी लिखो कि तिर्भूज और दी ओसी लिखो तिर्भूज और दी ओसी में कि आए ओ बराबर ओडी फटापट लिखो बात एक हुई ठीक है ओ बी बराबर ओ शी इसको भी बराबर ओडी इसको और लिख लो तो जादा अच्छा लगेगा क्योंकि हम ओ से ही सुरू करने सबको जो ए ओ लिख लेंगे उनका भी गल नहीं है लेकिन ओ ए थूड़ा अच्छा है मतल्ब सीधा है समझ रहे हो इसे खाना खा रहे हो तो पलेट में अगर थोड़ा-थोड़ा किनारे से खाओगे तब भी यह तुम्हारे अंदरे जाएगा अगर उसी में इसे गूंच-पुंच दोगे पूरे में गौणिया दोगे तब हो सही है लेकिन लोगों को देखने में बुरा पाएंगे तुम्हारा कुछ कर थोड़ी पाएंगे चले आगे चलो ठीक है आप समझो यह दिया है इसमें और भी कुछ दिया है एंगल एंगल डी ओ सी यह भी तो दिन ना भाईया ब्रेकर में लिखो दिया है गिबन क्या यह गिवन अब देखो बेटा यहां पर एक चीज समझो अगर यह दो भूज में बराबर हैं और एक कोण भी बराबर हैं तो हम कह सकते हैं कि तिर्भूज ए ओबी और डी ओसी सरवांग समयना बाई एस एएस इधर साइड में आ जाओ यहां पर लिखो इस लिए तिर्भूज ए ओबी एंगुरियन टू डी ओसी लिख लो इसे फटा फट इफ लिए दोनों तिर्भूज क्या हैं काइगुरियन्ट मनोज पढ़ाई कर लो चुप चाप भई और कौन बोल रहा जादा हैं चौप लिखो बाई एस एस रूल जो नहीं पढ़ा एस एस रूल उसे समझ में नहीं आएगा इसका मतलब है साइड एंगल साइड पर्टी सीपी सीटी पढ़े होगे तो ठीक है इतना हो गया लिख लिए इसको तो देखो बेटा अगर हमने इन दोनों तिरभुजों को काइंगुरियन्ट प्रूप कर दिया तो हम यह भी कह सकते हैं कि जो काइंगुरियन्ट ट्रेंगल होते हैं उनकी भुजाएं और कौन बराबर होते हैं होते हैं तो हम यहाँ पे लि सीधी कुछ भी लिख लो नीचे लिखो सिद्ध हुआ इंगलिस वाले लिख लेंगे प्रूब्ड ये दो थेवरम मैंने प्रूब कराया आज जो की आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अच्छा तो बैटरी लो गई है मेरा सिस्टम की ठीका बिटा चल रहा था चलने दो सभी को समझ में आया प्रूब हो गया न दया संकर बिटा पढ़ाई कर लो बबुआ पढ़ाई कर लो रज्जा अच्छा रहेगा चलो किसी को कुछ कहना है कोई डाउट है तो बताओ जल्दी करो कोई डाउट किसी को और यह आधाफ ज्यादा कलास को लाइक नहीं करा है इनको कल की कलाफ नहीं मिलेगी तो मुझे नहीं पता है जो लाइक नहीं करा उसे कल की कलाफ नहीं मिलेगी तो मेरी कोई जिम्मेदारी सखेश मुझे मत गायँ से कि क्लास का समय पर्तेक सांभ के परतेक साम साथ बजे hasn't Rining지 गताब है करो सभी जितने भी साथी जुड़े हैं तो आज अब कुछ फटाएं के ना यह बता-एक बात बताओ, एक बात बताओ, तुम वो क्या है, पता है? चलो बताओ, अगर कोई ये सरकल है, ये सरकल है, और उसकी ये लाइन जो है, ना मैंने खीचा न, इसका नाम मैंने लिखा ओ-ए, तो इसको क्या बोलेंगी? क्या ये बृत्ध की असपर्स रेखा है? बताएंगे, क्या है वो ए को क्या बोलेंगी असपर स्रेखा है परधी है तिरज्या है भुजा है क्या है कृष्णा पाल कृष्णा गोपाल मौर्या मनोज कौन बताया सबसे पहले स्रेया ने बताया है उसके बाद में टीम खान तलहा जी ने बताया है ठीक है एवच्छा चच्चा लोग तो कह रहे हैं डाइमेटर है का एक उमयद की कर रहे हो क्या नहीं बोलेंगे क्या कर रहे हो जाने दो यह तिलिजया है रेडियस है ठीक है बैटा क्या है रेडियस है ओके आओ चलो तो ठीक है आप सबको लगबग चीजें पता है तो बैटा यह बताओ अगर यह रेडियस अब दी गई है है प्रियंस हुआ इधर सुन पहले गलत है मैत का बंबू मत करो हाँ यह सही बोल रहा है यह लोंड़ा पड़ा लिखा है ठीक है चलो तो सभी समझ रहे हो ना भई सबसे पहले जबाप कौन दिया है क्रिश्णा गोपाल मौर्या बिटा देखो तुम्हें वैसे भी समझ में न और इस्ट्रेंज गेमिंग इन्होंने सब से पहले और सही बताया है बहुत अच्छे बच्चे बेरे गूड बेरे गूड बहुत अच्छे इतने अच्छे हो तुम लोग मुझे पता नहीं था ठीक है तो कल 10.2 करेंगे आप लोग आना टाइम से सामकुछ साथ सुरू हो ज एक कल मैं जो करवाया था उसमें से क्या मैं कोईस्चन पूछ सकता हूँ अप लोगों से अगर आप लोगों को इजाज़त है तो मैं पूछूँ चलो कल वाले में बताओ ब्रित्त की सबसे बड़ी जीवा, ब्रित्त का होती है, डाट डाट ब्रित्त की सबसे बड़ी जीवा, ब्रित्त का क्या होती है, जल्दी बताओ, चलो देखते हैं कौन बताता, बिनीद पार, ठीक है बिनीद, बहुत अच्छे, Anyone और कोई, ब्रित्त की सबसे बड़ी जीवा ब्रित्तिकी क्या कहलाती है बेटा नितिन, आरें, अभीने, अभियंत्र, क्या अभियंत्र क्या आभें एक सेक पता नहीं कहां से आग फाट पड़ते हैं ए राजेस बिटा राजेसवा सुन रहा है ना तू सुन रहा है न पढ़ाई कर ले चुप चाप बस फाल तूप नहीं यह देखो नाम ले लेके बोल रहा है मुस्कान सुन लो सुन का सुन लो इनको पढ़ना लिखना है नहीं सही जबाब है सबसे पहले जिन्हों ने बताया है अब भेंतर एक से खतरनाक पता नहीं पैदा कई से हो गए गलती से हो गए कि सही डंग से देखो इनका यह 10.1 खोल लिये हैं और यह पहिले का जबाब दे रहें फटा फट इनको अगरा कि गुरु जी पहिला पाट पूछ र महिला का तीसरा पूछा था यह अभ्यंतर और बहियरंतर देख करके बता दिये तो पहले सही जबाब दिया मनोज आ दो बहुत अच्छे मनोज बेरी गुड बेरी गुड मनोज जी बेरी गुड चलो अगला सवाल का जबाब दो एक बृत जिस तल पर इस्थित है उसे कितन में पार्ट में डिवाइड करता है बताओ थोड़ा फसरा सिस्टम थोड़ा ठक गया यह बताओ सबसे पहला जबाब दिया है भाई खान टीम खान ने बहुत अच्छे भाई टीम खान जी बेरे गुड स्रेया दच्वंसी और जोंगे फवी खान हालो जी कोचिंग पढ़ना है ठीक है यूटूब पे पी वी आरे स्टडी सर्च करके आजाओ जल्दी से देखो यार यह मोबाईल आज मुझे मिली है वही से मिसीम लगा दियो फोन चार्ज नहीं था आब मैं फोन उठाओं कि पढ़ाओं आब नहीं उठाने वाला हूं ठीक है ती डाट डाट होता है इसके सिरे एक ब्यास के सिरे हो बतिये सुनो फिर से एक चाप चाप का मतलब होता है ए और सी इंगलिस में बोलते हैं यह एक चाप जो है वो क्या बन जाता है जब उसके दोनों सिरे किसी ब्रित के ब्यास के सिरे हो जैसे यह यह क्या एक चाप लगा रह जो बोलता हूं उसको तहुत सुनेंगे भूछे लगता कल ये पढ़े भी नहीं थे कल मैं पढ़ा जाता कलby बच्चा पढ़ाओ आर्दबरित आर्दबरित त या सेमी शरकल में हिंदी में अर्दबरित बोलते हैं आसे इंगलेस में सेमी सर्कल बोलते हैं कल मैं समझाया था कल वाली कलास देख लो चैनल पर पड़ी है जा कि देख लो चलो अजय गलत बताना यास याद नो बित एक सम्तलाकरती है बताए ये सरकल इज आप प्लेन सर ठीक क्या बोलेंगे ऐसे बोलेंगे ना इंगलिस में बताओ यस ये लो बित एक सम्तलाकरती है हाँ या ना सबसे पहला जबाब दिया है सालु यादो मोहमद महताच और सूरज ठीक है बाई सूरज्ट कभेरी गुड ऑप जब आन्सार्ण सत्ते सरकल जो है वह एक संतल आकरती हें कोई हड्डी-गड्डी ने निकली होती है उबढ़ खावर नहीं होती है ओ एक हाथ-पाऊ केंद्र को यानि सेंटर को ब्रित पर यानि सरकल पर किसी बिंदू से मिलाने वाला रेखाखंड ब्रित की तिरिज्या होती है केंद्र को ब्रित पर और आगे किसी बिंदू से मिलाने वाला रेखाखंड ब्रित की तिरिज्या होती है इसका जबाब अगर हाँ है तो बोलोगे यच और अगर ना है तो बोलोगे यन जिससे दोनों में अंतर रहे कि तुम इसी का जबाब दे रहे हो बोलो एच या यन एच भार हन मतलब मुर्गी नहीं हन मतलब ये कोड है एक पार से ठीक है इसका सबसे पहले और सही जबाब जिन्होंने दिया है उनका नाम है विनीत पाल के बाद क्रिष्णकोपाल मौर रहा है, मनो जदुबंसी और अमन पाल ठीक है, अंसुमान मिस्रा, राजेस, बेरे गुड यही ही ही कौन कर रहा है हां मन तो कर रहा है तुमको मैं पटक तूङ़ा गया लेकिन नहीं पटकूँगा क्योंकि तुम लोग पड़ाई रहे हूं भे डिस्टर्ब हो जाएगा चलो ठीक है अगे बढ़े ठीक है और यो देखो बुरा नहीं मनना मेरी बात को मैं थोड़ा सा ऐसे बोलता हूं न जिससे मजा आ थोड़ी से और मैं क्या बोलूं और ज्यादा बड़े तो हो भी नहीं कि मजाको जाक हो जाए अभी छोटे-छोटे हो हमारी समझ से अभी कम समझदार हो बाकी तो तुम लोग बहुत बड़े एक्सपर्ट होगे ठीक है तो एक सवाल और मैं पूछ रहा हूं ध्यान देना जबाब देना बड़े प्यार से सुनके फेरा बृत्त की एक जीवा जिसकी लंबाई तिरिज्जा से दो गुनी है वो बृत्त का ब्यास है बताओ बृत्त की एक जीवा जिसकी लंबाई तिरिज्जा से दो गुनी है वो बृत्त का ब्यास है अगर हां तो आप लिखोगे पी अगर नहीं तो लिखोगे क्यू ये क कोड़ है ठीक है पी का मतलब हां क्यूं का मतलब नहीं बताओ फिर से सुन लो बृत्त की एक जीवा जिसकी लबाई तिरज्या से दो गुनी है वह बृत्त का ब्यास होती है इसका सबसे पहले सही जबाब जिन्होंने दिया है उनका नाम में बड़े आदर सम्मान के साथ बोलूँगा और उनका नाम है मुहमद मेहताज रजा क्रिफन कुपाल मौर्या बिनोध दया संकर बहुत अच्छे बच्चे बेरे गुड लेकिन यह चच्चा लाइक नहीं कर रहे हो खलास बोलते बोलते मेरी आत्मा सुख जा रही लेकिन तुम लोग लाइक नहीं कर भाई लाइक करो यार सैसन को फट से लाइक करो बाबू जल्दी से लाइक करो फटा देखिए अगर इसे तयार रखोगे न आगे चलके नौकरी नहीं खोज नहीं पड़ेगी नौकरी आपको खोजेगी बिनीत पाल कहाँ गये कृफना मौर्या कहाँ गया जीद सिंग कहाँ गये मुस्कान सिंग कहां कि अंसुमान अर्जुन इन सब को नौकरी खोजेगी यह नौकरी नहीं खोजेंगे लेकिन यह सब याद रखोगे तब नहीं तो बेरोजगारी के महाल में बंदिर मस्जित की आथ होती रहेगी नौकरी मिलेगी नहीं पर लिखके पांच रुपया के लिए तरफ जाओगे समझ रहो इसलिए नंबर वन पर रहो हमेशा नंबर वन पर रहो कितना भी क्राइम हो कितना भी भरष्टा चार हो लेकिन आप अन पर होगया पीछे नहीं चोड़ सकता है कोई आपको अंधेखा नहीं कर सकता है अंगे लोग अक्सर मार खाते हैं जो एबरेज रह जाते जर्दे मतलब परिच्छा हो रही है तो तुम या तो सबसे ज़्यादा नंबर पाओ या तो सबसे ज़्यादा पाने में फा एक बृत में समान लंबाई की परमित जीवाएं होती हैं एक बृत में समान लंबाई की परमित जीवाएं होती हैं अगर हां तो तुम लिखोगे ए अगर नहीं तो लिखोगे बीबी अरे बीबी मतलब पतनी नहीं वह ऐसे कोड भासा है चलो बताओं एक बृत में समान लंबाई की परमित जीवाएं होती है का भाई A लिख रहा है कौन बीबी लिख रहा है देखो सबसे पहले इनोध कुमार ने A बताया है ये कह रहे हैं कि एक बृत में समान लंबाई की परमित जीवाएं होती है मतलब कुछ निश्ची जीवाएं होती समान लंबाई की कुछ निश्ची जीवाएं होती इंका कहने का मतलब चलो फटा फटा और ये निमान बताए रहो कल मैं पढ़ाया था इसको पेज नंबर हमने कहां रिखा था चलो ठीक है very good सूरज very good new song ठीक है ठीक है ठीक है question number second नहां है very good तो ये आपका लगभाग खतम भी हो गया कि भीवला ही सही है वही जो जो बीवी बतारा उसी का सही है पूनम सिंह बहुत अच्छ बेरी गूड बेरी गुड बेरी गुड बेरी गुड बेरी गुड बेरी गुड बेरी गुड एक बृत्त में समान लंबाई की परिमित जीवाएं होती है ना पहली बात तो इनकी सारी बाते गलत है एक बृत्त के अंदर आनंत जीवाएं हम खीच सकते हैं ये आनंत जीवाएं खीच सकते ह और ये जीवाओं की जो लंबाई अच अच्छा वो गटती बढ़ती रहती है जो इधर दिवाल में सकती है वो छोटी है जो इधर है वो बढ़ी है ठीक है 10.2 कुश्चन दूसरा का दूसरा पार्ट आप लोग देख लो असत्य हो ये ठीक है ये मुझे थोड़ा कन्फ्यूज कर रहा था तो इससे पूब होता है कि एक सरकल में धेर सारी जीवाओं कीची जा सकती है और उनकी लंबाई कोई बराबर तो होती नहीं है तो हम कह सकते हैं कि ये असत्य है ठीक है बीबी वाला ही सही है कि जीवाओं छोटी बड़ी हो सकती है हम मुझकान यादो ठीक है तो सभी समझ गेना मेरी बात को की नहीं समझ गेना 10.2 है सरी उसमें हमने आपको क्या करवाया था दो परमिये सिद्ध करवाया थी ना उन्हीं दो परमिये पर अधारित ये प्रस्न है बहुत आसान है एकदम है लुआ है चलिए देखते हैं कैसे कह रहा है कुशन पढ़िये करहा कि याद कीजिए कि दो बृत्त सरवांगसम होते हैं याद कीजिए मतलब आपको याद दिला रहा है क्योंकि अभी आपने इसके पहले पढ़ा था ठीक़ा वेटा करहा याद कीजिए कि दो दो बृत सरबांगसम होते हैं यदि उनकी तिरिज्जाएं बराबर हो यह ऐसा बोल रहा है इसमें दिया है याद कीजिए दो बृत सरबांगसम होते हैं कब जब उनकी तिरिज्जाएं आपस में बराबर हो और क्या करने को बोल रहा है मैं इसमें कुछ सेटिंग भी कर रहा था साथ साथ में क्योंकि आज टेक्निकल काम भी मुझे ही करना है आगे कह रहा है सिद्ध कीजिए कि सर्वांगसम बृत्तों की बराबर जीवाएं उनके केंद्रों पर बराबर कोण आंतरित करती हैं एक तो याद कीजिए दो बृत संस्वांगसम होते हैं यह दिಂएं कि तुरिज्जा ये मतलब रीडियस इक्वल और आगे कह रहा अब caliber चल्रा बाभु देखो जिनका internet नहीं चल रहा ना भाईया internet अपना थोड़ा सही कल लो clear हो जाएगा question देखो स्क्रीन पर बाकी चित्र में बना रहा हूं क्योंकि यह चित्र जो स्क्रीन पर दीख रहा उसमें तुम समझ नहीं पाऊगे उसमें समझा नहीं पाएंगे जगा नहीं हां आओ यहां पर आजाओ कुईस्टन नंबर पहला है है टेन पॉइंट टू नाइंध एंसी एर्टी है हां क्लियर चलो बेटा देखो पहले तो हम दो सरकल बनाएंगे आपको कुईस्टन में भी दो सरकल दिये गये हैं हम ऐसे बनालो जल्दी से सभी पटपट ऐसे दो बरित बनालो बैटा देखो एकड़म गोला बनाना हम आथ से बना रहे हमारा थोड़ा अंडा आकार का ओउजा रहा बहुत गोला नहीं हो र CD रख दीजिए इसका OAB यानि इसकी जीवाएं AB और CD हो गई ठीक है हमें क्या सिद्ध करना बेटा हमें यह प्रूब करना है कि जो यह एंगल है O और O- यह दोनों इक्वल है यह दोनों हमें बराबर सिद्ध करना है ठीक है क्रिष्णा जी समझ में आ रहा बेटा पूनम सिंग बन गया अभी सिंग बेटा बलाक कर दिये जाओगे स्रेया तो क्यूट है लेकिन तुम्हा और क्यूट बन जाओ गया इफले पढ़ाई कर लो नीचे लिखो हल यानि साल्व सलूसन अब लिखिए गिबन इंगलिस वाले गिबन लिखेंगे हिंदी वाले दिया है लिखेंगे क्या क्या दिया बिटा यहां पर लिखो यहां पर देखो ए भी सीडी के बराबर दिया है क्यों दिया है क्योंकि कुश्चन में कहरा याद कीजिए कि दो बृत सर्वांगसम होते हैं यदि उनकी तिरिज्याएं बराबर हों कि सिद्ध कीजिए कि सर्भांगसम बृत्त की जीवाएं सर्भांगसम बृत्तों की बराबर जीवाएं उनके केंद्रों पर बराबर कोंड बनाती है तो बेटा देखो इसमें सीधा-सीधा ये बोल रहा है कि सिद्ध कीजिए सर्वांगसम बृत्तों की बराबर जीवाएं यानि ये बराबर जीवा दी गई है ठीक है इसको लिख लोगे दिया है इसमें देखो भाईया O A O C के बराबर है लिखो इसको भी लिखो O A इक्वल O डैस C और O B इक्वल O डैस D ये काहे को बराबर हो जाएगा आपका होगे ये बराबर इसलिये है क्योंकि O O B देखो बेटा पहले O A देखो O A इसकी तरिज्जा है और O डैस C इसकी तरिज्जा है चुकि दोनों ब्रित के रहा सर्वांगसम है बराबर है तो भैया सर्वांगसम ब्रित की तिर्ज्जाएं भी बराबर होती है ब्रेकट में लिखोगे सर्वांगसम ब्रित की तिर्ज्जाएं सर्वांगसम ब्रित की तिर्ज्जाएं ठीक है question दिखाऊंगा एक बार मैं question हटाऊंगा भी all करने के बाद फिर question दिखाऊंगा यह सरवांकसम भृत्य की तिर्जियाएं है बेटा इसमें अगर तुम ध्यान दो तो और क्या दिया है इतना ही दिया और कुछ नहीं दिया है है बस इतना ही दिया और कुछ नहीं दिया कि इसे कुछ लोगा भी ये भी सही चाहे तो यह लिखो या उपर वादा लिखो Taking ठीक है जा मज़ में आ रहाना राजेस भिश कर्मा समझ में आ रहा है ना बाबू आ रहाना भाईया चलो ठीक आ आगे देखो डाउया टवल्कुल टेंशन मतले ना देखो थोड़ा-थोड़ा लाइक कर रहा है क्या कि इतना कर लिए अब नीचे लिखो इतना हो गया नीचे अब यहां लिखिए प्रूब बैट मतलब हमें सिद्ध करना है हिंदी वाले लिखेंगे सिद्ध करना था क्या सिद्ध करना बेटा कह रहा था कोईश्टन में क्या कह रहा था एक बार फिर से देख लो दिखा देता हूं कह रहा था याद कीजिए कि दो सरवांगसम दो बृत्त सरवांगसम होते हैं यदि उनकी तरजयाएं बराबर हो और सिद्ध कीजिए कि सरवांगसम बृत्तों की बराबर जीवाएं उनके केंद्रों पर बराबर कोण अंत्रित करती हैं मतलब हमें एंगल बराबर सिद्ध करना था यह लिखो A O B सिद्ध करना है बेटा A O B इक्वल एंगल C O D यह हमें प्रूब करके दिखाना है ठीक है इसको इतना लिख लो मैं इसको मिटाऊंगा इसको मिटाके मैं वहां के बाद यहां लिखूँगा इसे लिख लो इसका स्क्रीन साट ले लो बेटा इसका स्क्रीन साट ले लो फटा फट जल्दी करो अनुराग ठीक है जल्दी करो फटा फट बहुँ जल्दी करो आगे बढ़े बहुत जल्दी करो फटा फट ठीक है ओके आगे बढ़े चलो ठीक है ठीक है इतना हो गया इसको स्क्रीन साट ले लिया ना हो गया इसको मिटा रहा हूँ हमने क्या क्या लिखा हमने लिखा सिद्ध करना है और दिया है आप लिखेंगे बेटा यहाँ पर प्रूफ लिखो क्या लिखोगे यहाँ पर प्रूफ लिखो प्रूफ मतलब उत्पत्ती जिसे बोलते हैं हिंदी में हमें लगता है उत्पत्ती ही बोलते हैं लिख लो इसके अंदर अब पूरी कहानी लिखना है ठीक है इसके अंदर पूरी कहानी लिखना है आफ चलो लिखते हैं अब क्या लिखेंगे यहां पे लिखो तिर्भूच a ou b a ob और तिर्भूच co dash d में इन ही दोनों ट्रैंगल में हमें क्या करना है इनको kaigbareंस प्रूप कर देना है क्या करना है सरभांगसम सिद्द कर देना है ठीक है सरभांगसम शिद्ध करके हम कोण को बराबर दिखा सकते हैं आएए इनको सरभांगसम कैसे करेंगे देखो बेटा लिखो O A O Ds C के बराबर है लिखो O A इक्वल O-C भाई ये क्या है तिरज्या है ना देखो ये दोनों अगर बृत सरबांगसम है यानि दोनों सरकल बराबर ही तिरज्या के बने हैं भाई सरबांगसम तब ही तो होगे ना सरबांगसम का मतलब ये होता बच्चा कि एक बृत को दूसरे बृत पर रख दो तो पूरा-पूरा ढख ले दिखे ना हलका सा भी समझ रहे हो जैसे देखो ये मेरी हथेली है देख रहे हैं तुमें हमारी दोनों हथेली आं सरबांगसम है देखो, जब हम एक हथेली पर आसे दूसरी वाली आसे रख देते हैं तो दूसरीवाली को हर जग़ा हासे पहली वाली धांक लेती कैं नहीं बोलो धांक लेती ना यानि कहने ये मतलब है कि कोई भी चीज अगर सरबांगसम है तो उसको एक दूसरे एक उपर रखोगे तो पूरा-पूरा ढंक लेगा फिर दिखेगा नहीं वो कहीं से भी ना किसी भी तरफ से नहीं दिखेगा अगर एक बस तू छोटी एक बढ़ी यह उसको ढंक दोगे तो बढ़की वाली की तरफ से देखोगे नहीं दिखेगा छोट और O, B, O-D के बराबर है ठीक है ये दोनों बराबर है ये बराबर क्यूं है ब्रेकट में लिख लो बृत की सरवांगसम बृत की तरिज्जाएं लिखो सरवांगसम बृत की तरिज्जाएं सरवांगसम बृत की तरिज्जाएं और इसमें क्या बराबर है देखो बेटा इसमें और एक चीज बराबर है वो क्या है भाईया हो इसमें हमें कुछ और तो बराबर दिया था बेटा जीवाएं बराबर दिया था न जीवाएं तो बराबर दिया था न कहरा था कि बराबर है तो A B C D के बराबर है ये क्यूं है क BCD के बराबर हो गया अभ नीचे आप लिखो इसलिए तिर्भूज A, O, B, Cangorian 2 तिर्भुज कौन-कौन सा A, O, B, and C, O-D यानि दोनों तिर्भुज क्या हो गये सरवांगसम हो गये ठीक है समझ मैं आए ना दोनों रेडियस क्या हो गये सरवांगसम हो गये यह सरवांग्सम का चिन है समझ रहे हो ना समझ रहे हो ना यह हो गया और बेटा आगर दोनों तिर्भूज सरवांग्सम है लेकिन क्यों है सरवांग्सम हाँ इसमें आगे लिखो भूलना नहीं यानि साइड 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 त्रिभुच की प्रोपर्टी से नीचे लिखो इमांदारी से पढ़ो यह बहुत आसान नहीं है इमांदारी से पढ़ो जो लोग सिर्फ बात चीत कर रहे हैं उन्हें एक पॉइंट न समझ में आएगा पेपर में आदे फे जादा नंबर इस तरह के चैप्टर से आते हैं और बच्चे सब गलत करके आते हैं मैं आपको एक बड़ी गंदी बात बताऊं जब हम नाइंस में पढ़ते थे ना इस चै कि दोनों तिर्भूज सरवांगसम हैं आता है आगे लिख लो आगे इतना करने के बाद आगे लिखो यहां पर इसको मिटा के यहां लिखवा रहा हूं ठीक है इसको इसको स्कृन साथ साथ में लिखते चलो साथ साथ में लिखते चलो कि दिपेंद्र सुकला जी मैं सब कर रहा हूं English Hindi अगर आप ध्यान दो तो मैं सब बता रहा हूं चलो यहां पर उदर साइड में चलते हैं इसके बाद यहां भी जगा लिख लिजिए चुकी कि दोनों तिर्भूज कि सर्वांग सम्हें कि आता हां आता हां एंगल ए ओ बी इक्वल एंगल सी ओ डैस डी ठीक है नीचे नहीं दिख रहा है नीचे नहीं दिख रहा है ना ठीक है आता हां के बाद यहां लिख लो आता हां के बाद यहां लिखो एंगल ए ओ बी इक्वल एंगल सी ओ डैस डी हो गया डन हो गया complete हो गया नीचे वहां लिख दो सिद्ध हुआ वहां पे लिख दो क्या सिद्ध हुआ हिंदी इंगलिस दोनों में लिख रहा हूं ठीक है तोपी लगाओ दो अच्छा लगोगे कौन है भाईया ये हिमांसु सिंग भाईया देखो पढ़ाई कर लो पहले तो समझ में आए सबको देखो बैटा जो सुरू से देखा होगा वह स्टेप बाई स्टेप समझा होगा जो बच्चा बीच में जुड़ा होगा उसे समझ में नहीं आएगा उनके लिए एक सुझाव है जो बच्चे नहीं समझ पाए न वो PVR स्टडी 3.0 चैनल पर इस कलास को जिनको नहीं देखा जिन्होंने रिपीट कर देना ठीक है चलें आगे बढ़ें भावी खान जीवा बराबर होंगी यदि उनके केंद्र पर बराबर कोण अंत्रित करती है बिल्कुल ठीक है चलो किरिफना ठीक है मिटाओं वह सिकेंड नंबर कुष्टन दिखाओ भई तपधंढ ताहरा था था एक बात बताओं बनाओ इस सब्सक्किन के है वहूत आसान और बहुत आसान है सची में बता रहें सुष आप अपयाँ वह अई जैसे हैं करना इस में आप लोग में एपए घृत को एक जbbe में कि दो हो उचकोष ब्लक परहे you can do theation शॉराइ में देखिए आप लोग ना हमारे बहुत ही फेवरिटी स्टूडेंट हैं और हम भरपूर कोशिज करते हैं आपको समझ में आए जो बच्चे देर में आये हैं कल सुबह साथ बजे यह कलास हम उनको फिर से पढ़ा देंगे पी और स्टूडी थी पॉयंट जीरो चैनल पर ठीक है पी और सटूडी इलहाबाद में पी बी यए इस्टूडी का दूसरा चैनल है पी और कि इंटूदी थी पॉयंट जीरो उस पर हम इस सेम कलास को कल सुबह साथ बज्य पढ़ा देंगे देखो बेट चलो अगले पर आजाओ फटा फटा आजाओ जल्दी से आजाओ कोईश्टन पढ़ो क्या कह रहा है कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि यदि सर्बांगसम ब्रितों की जीवाएं उनके केंद्र पर बराबर कूण अंतरित करती है सर्बांगसम का मदलब काइंगुरियंट सर्कल इनकी जो जीवाएं है यानि कॉड उनके केंद्र पर यानि सेंटर पर बराबर बराबर अगर एंगल बना रही है तो वो जीवाएं आपसमें इक्वल होंगी यह प्रूब करना है यह एक पर्मिय भी है पर्मिय किये थे ना 10.1 10.2 अगर जो किया होगा ना इमांदारी से कर ले जाएगा उनम सिंग इमान सू और कौने भाई योगेस देखो बैटा जो ज्यादा बाचीत कर रहा है न आपकी मंदारी है और जिम्मेदारी है आईये चलिए पहले तो हम दो सरकल बनाएंगे कुश्चन नमबर सीकेंड वैसे यह भी बनेगा एकदम चित्र वैसे ही बनेगा सब कुछ वैसे ही होगा यह बृत गोला गोला बनेगा हाथ से बना रहा हो इसलिए मेरा टमाटर जईस से बन जा रहा है सुखवा टमाटर जी से तो तुम इसे हाथ से नहीं बनाना पट्री से बनाना जिससे थोड़ा सुंदर सुंदर बने यह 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 लो इनके नाम रखो ओडैस सीडी इसका ओए भी है थोड़ा दूर बनाते तो अच्छा रहता एक केम गुसा दिये यार क्या बताऊं अच्छा छोटा छोटा लिख देता हूं नाम अब मिटाऊंगा नहीं चलो यह सीडी है यह अब को क्लियर है अब को क्लियर है बटा हम चलो फटा फटा आगे ब कि बोलो दोनों बृत्य सर्वांग समय है इस स्क्रीन पर कुश्चन देख लो बिटा दोनों सर्कल क्या है काइंगुरियंट है की नहीं कि दोनों सर्कल काइंगुरियंट है ना ए भाई ओबरलोड ना हो यार एक मिनट थोड़ा रुकना कुछ यह गड़बड कर रहा है बात चीत ना करो चलो आओ देखो करा सिद्ध कीजिए कि यदि सर्वांग सम बृत्तों की जीवाएं उनके केंद्रों पर बराबर कोणा अंतरित करती हैं तो जीवाएं बराबर होंगी देखो बैटा इसमें कह रहा है कि सिद्ध कीजिए सर्वांग सम बृत्तों की यानि दोनौं बृत्व क्या सर्वांग साम दोनों क्या है कन्गूरेंट हैसे कांगूरेंट हैं अगर यह हो Sacred Transport की जीवाई उनके केंद्रों पर बराबर कोन अंत्रित करती है तो जीवाएं बराबर होती है यानि यहां पर लिखेंगे यहां पर लिखेंगे इंगलिस में लिखेंगे हिंदी में बोलेंगे यहां पर लिखेंगे दिया है इतना तो बुद्धी तुमारे पास भगवान ने भी दिया है यहां पर लिखेंगे हर दिया है लिखेंगड्या अगे बढ़ो नीचे लिखो इंगल करना है इंगलिस में लिखेंगे पुरूब देट पुरूब देट मतलब सिद्ध करना है सिद्ध करना है लिखो हिंदी इंगलीज दोनों बोल रहा हूं जो इमानदारी से पढ़ेगा वो लिख लेगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है मनोज यादो थीक है बहुत अच्छा है मनोज जी कोशिस करिए आप भी बढ़ाई की आईए क्या-क्या दिया बैटा इसमें सिद्ध क्या करना है एंगल बराबर दिये हैं हमें जीवाएं बराबर सिद्ध करना है लिख लो क्या-क्या सिद्ध करना भईया हम् a b equal c d ये सिद्ध करना है नीचे लिखो प्रूफ पी आरो एफ इसे सायद हिंदी में उत्पत्ती बोलते हैं मैं थोड़ा कम जानता हूं हिंदी मैंने सुना नहीं लेकिन इंगलिस सही है ठीक है प्रूफ मतलब पूरी कहानी इसमें होगी चलो देखो बेटा दोनों तिर्भूज a o b और तिर्भूज c o d में कौन-कौन में कुश्चन हटा रहा हूं कि a o b और c o d में इन दोनों तिर्भूज में क्या-क्या है आगे लिखो हटा-पट लिखो बेटा ओ ये बराबर दिया है किसके o-c के o a बराबर है o-c क्यूं बराबर है अभी मैं कारण भी बताऊंगा o b बराबर है o-d के बराबर इफ लिए है बेटा क्योंकि दोनों सरवांगसम हैं काइंगुरियंट है और अगर ये काइंगुरियंट है तो इनकी तिरिज्जाय भी आपस में बराबर होंगी इसी इसी बात है बराबर होंगी क्रिफना लहाने और एसवन राहूल सिंग बहुत अच्छे राहूल बेरी गुड कुछ तो पढ़ नहीं रहे इतने नालायक टाइप के हैं ना ये मेरे पास में होते हैं इनका गाल और मुह एक कर देता लेकिन थोड़ा दूर दूर है यही बराबर लिख सकते हैं नीचे लिखो इतना करने के बार नीचे लिखो थोड़ा बढ़ा करके दिखा देता हूं एक मिनट रुख जाओ ए भाई थोड़ा बढ़ा करो यार ज्यादा कुछ मत देखना चलो दिख रहा न अब ठीक है इसी लाइन में यहाँ नीचे और लिखना इसी में देखो बटा इसमें और भी दिया है एंगल ए ओ बी इक्वल एंगल सी ओ डैस डी यह मैंने क्यों लिखा क्योंकि दिया है लिख लो दिया है कि बेन ओके अब देखो यह भुजा बराबर है यह भुजा बराबर है यह कोंड बराबर है तो भाईया क्या है यह दोनों सर्वांगसम हो गए कि नहीं बोलो सरवांगसम के लिए क्या चाहिए तीन चीज़ें ही तो चाहिए ना अब लिख लो आगे लिखो उपर साइड में यहां पे लिखो आता हाँ ट्रेंगल AOB काइंगुरियंट ट्रेंगल CO-D ठीक है यह दोनों क्या हो गए सरवांगसम हो गए और अगर दोनों तिर्भुच सरवांगसम हैं तो सीधी सी बात है ABCD के बराबर होगा निचे लिख लो 100 A B equal CD और काइंगुरियंट वाले में लिख लो किस रूल से हुआ है हैससे ना स एस प्रोपर्टी होती त्यांने एस स्री वास्तो देको पढ़ाई नहीं कर था न उनको करने तो कर रहे हैं रोएंगे वो रोएंगे अभी नहीं कि जवानी आदीव बिज्जाएगी तब रोएंगे होता नहीं देखने रहो कितनी विरोजगारी चल रही देश में किवल गंधी राजनीती हो रही बाकि कुछ नहीं हो रहा सिच्छा सुआस्ट और रोजगार इस पर सरकार खुद नहीं बात करना चाहती किसी की भी गवर्मेंट हो हर कोई वैसे है और तुम पढ़ोगे नहीं तो क्या होगा सोचो अगर पढ़े लिखे रहोगे कम से कम सरकार के डंडा करोगे पूछोगे तो कहने मिल दे नवकरी यो करी पढ़े लिखे रहोगे आराम से अफीसियल जौब मिल जाएगी कुर्शी पर बैठके बढ़िया एसी लगी रहेगी आराम से कलम चलाओगे नहीं पढ़ो लिखोगे क्या करोगे नगर निगम में लग जाओगे सुवेरे से कूड़ा उठाओगे कि सबके दुवरे दुवरे जाएगे तो यह डिसाइड कर लो क्योंकि अभी नाइन्थ में हो हां हम यह नहीं समझ पा रहे हैं इन लोगों को दूसरे से का प्रॉब्लम है तो यह टेन पॉइंट तू खतम हो गया ठीक है अब इसके पहले आप यह बताओ कि कल की कलास कौन कौन नहीं देखा था चैप्टर आपका खतम होता है कल 10.3 बढ़ेंगे ठीक है तो बंद करें आज की लाश चुकी चैप्टर हो गया इफले छोटी कलास है कल 10 पॉइंट कौन सा पढ़ेंगे 10.3 अच्छा थोड़ा रिवाइज कर लो थोड़ा कुश्चन बताओ थोड़ा कुश्चन बताओ उपत्ती होता है मीट माही ठीक है कुश्चन बताओ यह बताओ यह कल जो पूछा था उसी में से पूछूंगा बृत एक समतल आकरती नहीं है बृत एक समतल आकरती नहीं है मैं सही बोल रहा हूं तो बोलो हाँ गलत बोल रहा हूं तो बोलो ना बोलो मैं बोल रहा हूं कि बृत एक समतल आकरती नहीं है तो मैं सही बोल रहा हूं गलत बताओ चलो जल्दी फटाफट फटाफट बताओ ब्रित एक सम्तलाकृती नहीं है कौन बताया मैं सही बोल रहा हूं कि गलत बिट्टु सिंग बहुत अच्छे राहूल सिंग मनोज यादो स्याम यादो जोती विसकर्मा राजिस विसकर्मा परंजल दूबे हर्स रेया पूनम सिंग बरिगोड बच्चे बहुत अच्छे देखो मैंने कहा ब्रित एक सम्तलाकृती नहीं है सरकल इज नाट अब बलेन highlighting मैं गलत बोला क्यूंकि ब्रित एक सम्तलाकृती विक्षे विक्षे क्या है एक सम्तलाकृती विक्षे एक और बताओ यदि एक बृत्त को तीन बराबर चापों में बांट दिया जाए तो परतेख भाग दीर्ग चाप होगा ये मैं बोल रहा हूँ ये चाप इसको इंगलिस में A, R, C, R लिखते हैं किया रहा है कि एधी एक ब्रित्य को तीन बराबर बराबर भागों में बाड़ दिया जाए तो परतेक भाग दीर घ्चाप होगा बोलो अगर हा तो बोलो H, अगर नहीं तो बोलो यन अगर हाँ तो बोलो यच अगर नहीं तो बोलो यन ये लिखोगे तो हम समझेंगे कि तुम उस कुईश्चन का जबाब दे रहे हो क्योंकि हाँ ना तो पहले वाले में भी बता रहे थे बताऊ यह पहला है कि सब्से पहला इसमें जबाब जो दिया उनका नाम है अधित्या अधित्या के बाद है राजे अधिस कर्मा है हैं मेंब बहुत अछे बरीगुड सब्सें पहले जो जबाब देगा फूसी का exhib então सिर्फ पहले वाले का ही नाम होगा बाकी की दूसरे का नाम नहीं लिए दाएगा बहुत अच्छे इसका करेक्ट आंसर है ना जो यन लिखा था यन फार नानी उसका सही है जब किसी बृत्त को बेटा तीन भाग में बाट देंगे तो जो परतेक चाप उसमें बनेगा वह दीरख नहीं होगा माईनर चा आरफ हो ठीक है दूल कैन लगू चाहप होगा प्रपित पांडे बहुत अच्छे ओके पाहली कलाश जो देखा था वह बता ले जायेगा जो पहली कलाश नहीं देखा था वो नहीं बता पाएगा सीधी सी बात है हां पहली कला intrigued आधा था वो बता ले जायगा एक आउर इैच आउर डि पाएक आउर बताओ गेफिजान से देखो दिल लगाकर morning पड़ना तो नहीं पड़ना है तो जाओ अपने रफ्ते हम मानते हैं ये दोनों बृत क्या है सर्वांगसम है क्या बेटा ये सर्वांगसम सर्वांगसम है यानि काइंगुरियन्ट है ठीक है ये दोनों सरकल हम मान रहे हैं क्या है काइंगुरियन्ट है question सुनना अगर यह दोनों congruent हैं और मैंने इसको ऐसे बनाया इसका नाम PQ लिखा इसका नाम YUM लिखा इसका नाम YUN लिखा इसका नाम लिखा मैंने AB तो यह बताओ अगर यह दोनों circle congruent है सरबांगसम है तो इसमें कौन भुजा किस भुजा के बराबर होगी बताओ अगर यह बृत सरबांगसम है तो इसमें कौन कौन भुजाएं आपस में पराबर होंगी कोई बताएगा जो पढ़ा होगा वो बता ले जाएगा बागी यह मजा आने वाला सवाल नहीं है इसमें मजा आएगी नहीं मजा दूर दूर तक नहीं नजर आएगी मेट माही अरपित पांडे जी बहुत अच्छा अरपित जी बेरी गुट बस पढ़ाई करते रहिए सतेन सर्मा देखे इसका जबाब कोई देगा बिट्टू सिंग बता रहे हैं पी ओ देखो बेटा मैंने तो यहां कहीं ओ लिखा नहीं तुम्हारा सब गलत है इस दोनों चित्र में मैंने कहीं ओ नहीं लिखा है बिट्टू के बाद बताये हैं आदित वाई 377 पी क्यू एबी के बराबर है यह कह रहे हैं बाकी मैं नहीं कह रहा हूं कुछ नहीं बता रहे हैं मनोज यादो बता रहे हैं पीक्यू एबी के बराबर है रभी परकास इसमें कहीं ओ नहीं है दूर दूर तक इसलिए मैंने हटा दिया कि तुम कनफ्यूजन में न रहो ठीक है बहुत से बच्चे बता रहे हैं कि जो बिटा यह पीक्यू है वह एबी के बराबर है बिल्कुल सही बोल रहे हो पीक्यू एबी के बराबर है लेकिन और भी बराबर हो सकती है ऐसा थोड़ी एक के बराबर रहे हैं सही बोल रहे हो ठीक है सही बोल रहे हो इसके अलामा PM PM जो है वो AN के भी बराबर होगा है और एक थे और सुन लो मैंने लिखा है यम क्यू यह डज नाट इक्वल बीयन क्या यह मैंने सही लिखा है अगर यह सही लिखा है तो तुम लिखोगे क्या C C मतलब सही और अगर मैंने गलत लिखा गए तो बताओ कि जी जी मतलब गलत यह मैं कोड दे रहा हूँ यह हमारा कोड है आज के लिए बस बताओ यह मैंने सही लिखा गलत बोलो तबसे पहला जबाब कौन देगा इसका एनिवन कोई भी मैं जैसे बोलूं उसी कोड में बताओगे तब हम समझेंगे कि तुम मेरा ही बता रहे हो दूसरे कोड में बताओगे तो हम नहीं समझ भाएंगे इसका सबसे पहला सही जबाब दिया है आदित जी ने बहुत-बहुत बधाई हो आदित जी आप काफी मेहनत कर रहे हैं बाकिये जो नालाइक हुए है ना कास यहूं सब पढ़ लिख लेते तो अच्छा रहता है लेकिन हो कहावत है ना कि सब को कुरिये गया चली जहीं है पतरिया की जाते हैं तो यह पतरिया चाटे के लिए बतला रहें बेटके क्या कहें इनको और क्या कह सकते अब यह समझदार हैं कोई दूद पीने वाले बच्चे तो है नहीं नाइंत में पहुंच गए बहुत सब्सक्राइब लेकि जिन्दघी भर रहोग़े अगर बोर्ड में कम नंबर आएगा कहीं कुछ भी हो था बोर्ड के मार्सीट लगती है हाइइ ऐसकूल के मारसीट लगे तुरंद और और हाइइसकुल के मारसीट सही तब बनेगी जब तुम नाहीं सई से पढ़े रहोगे समझ रहो ना बिरजेश कुमार ठीक है बहुत अच्छे है चले आगे बढ़ें तो बिटा देखो आप लोग कर ले ना टाइम बहुत ज्यादा हो रहा है आपका चैप्टर भी खतम हो गया किसी का मन भी ज्यादा नहीं लग रहा है हाँ तो मैं इसमें बता दूं अगर यह दोनों बृत्त सरवांगसम है जैसा मैंने कहा इनके कोण भी आपस में बराबर होंगी इनकी बुजाएं भी आपस में बराबर होंगी इसलिए यह जो लोग इसको C बताए है उनका सही है यह मैंने गलत लिखा है यह गलत है ठीक है सुरी जो G बताया उसका सही है यह गलत लिखा है यह बराबर नहीं है इसका मतलब है यह जब कि बराबर है आप सही है आप सही है ठीक है समझ गए ना क्लाफ 9 के NCRT mathematics का बहुत important theorem में बेटा जिसको बोलते हैं 10.3 आप NCRT book ले होंगे तो आप देखिए परिशना वाली 10.2 के बाद में यह 10.3 दिया गया ठीक है के राबृत के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को सम्दुभाजित करता है यानि रूकर जो सेंटर से परपैंडीकुलर खीचा जाता है में इसे पीचे बिश्येग लिंख अन्दाी कुलर के पर पैले एक शर्कल बनाएंगे हो गया फिगर आपका हो गया अब देखिए इसमें हम लोग क्या लिखेंगे दिया है मैंने फिगर कैसे बना लिया भाई जैसे बोल रहा था वैसे मैंने कर लिया बृत्त के केंदर से जीवा पर ढाला गया लंब जीवा को सम्धुभाजित करता है यानि हमें यह प्रूप करना है कि इंगलिस में हिंदी वाले लिखेंगे दिया है देखो बेटा क्या दिया है लिखो एक बृत क्या क्या दिया है एक बृत जिसका केंद्र जिसका केंद्र O है ठीक है यह हमें दिया है तथा जीवा AB यह भी हमें क्या है दी गई है ठीक है और क्या दिया है हमें यह भी दिया है कि OM जो है वो AB पर लंब है AB इतना इसके बाद लिखना तथा OM perpendicular AB ये इतनी बाते हमें दी गई है ठीका भईया आगे बड़े आप देखो इसमें क्या करना है पुरूब क्या क्या करना है हमें इसमें पुरूब करना है कि ये क्या है इस पर लंब है क्यों यहीं तो प्रूब करना है अब नीचे लिखेंगे सिद्ध करना है सिद्ध क्या करना है सिंपल सी बात है नीचे लिखेंगे आप प्रूब इंगलिस में लिखेंगे टू प्रूब याद रखना 2 अलग रहेगा यानी सिद्ध करना है तो देखो क्या सिद्ध करना है आए यहाँ पर लिक़्िए हमें सिद्ध करना है इकल बदी एम ठीक है, यह सिद्ध करना है अब हम लोग क्या करेंगे बैटा यहां पर लिखेंगे proof P-R-R-O-F proof मतलब उपत्ती हिंदी में बोलते हैं इसी के अंदर हम सारी हल की प्रकेरिया इसमें करते हैं चलिए इसको बैटा हटा देते हैं question को देखिए अब हम क्या करेंगे triangle AOM और BOM ठीक है, A, O, M और B, O, M को हम congruent prove कर देंगे और जब इनको congruent prove कर देंगे दोनों को तो हम इनको बराबर दिखा सकते हैं, ठीक है लिखेंगे तिरभूज A, O, M और तिरभूज B, O, M में ध्यान देना बटा, इसमें देखो O, A जो है, वो O, B के बराबर है, बोलो है की नहीं है न, एक चीज आओर है इसमें एंगल भी बराबर है M, M, एंगल भी बराबर है क्यों बराबर है, क्योंकि दोनों नब्बे का है, तो सबसे पहले हम इसी की बात कर लेते हैं, चलो लिखो एंगल O, M, A लिखो या फिर A, M, O लिखो एंगल A, M, O इक्वल एंगल B, M, O ठीक है, ये बराबर है क्यों, क्योंकि परते एक 90 का है, ब्रेकट में लिख लो दोनों क्या है 90 का है इतना ही नहीं देखो भाईया, इसमें O, A जो है O, B के बराबर है O, A, O, B के बराबर है, क्यों है क्योंकि एक ही बृत्त की त्रिज्जाएं है और किसी भी एक ही बृत्त की सभी त्रिज्जाएं आपस में बराबर होती है ये तो हो गया भाईया, एक बात आओ रहे बिटा, O, M दोनों में common है इस तिरभूज में भी इसमें भी तो नीचे आप लिख लो ऐसे चुपके से O M equal O M ठीक है ब्रेकर्ट में लिख लिजिए common है English में लिख लो उभायनिष्ट है क्या लिखोगे उभायनिष्ट है ठीक है यह हो गया अब देखो भया सीधा सा बात है अब ज्यादा कुछ नहीं करना बेटा बाबू अगर यह तीन चीजें हमें मिल गई एक कोण मिल गया दो भूजाएं मिल गई तो हम कह सकते हैं दोनों triangle क् है अगर आपने kangaroo रूल पढ़ा होगा सरवांगसम ता रूल तो आपको पता है अब यहाँ पे लिख सकते हम इफ लिए तिर्भूज ए ओ एम का इंगुरियंट तिर्भूज बी ओ एम यानि यह तिर्भूज ए ओ एम और बी ओ एम दोनों क्या है सरवांगसम हो गए क्या हो गए सरवांगसम हो गए क्यों हो गए कैसे हो गए कोई ठक में लिखिए बाई सीपी सीटी का बाई आर एचेयस यानि राइट एंगल ट्रेंगल वाला और यह दोनों साइड साइड ठीक है तो क्या लिखोगे आप लिखो आरेचेयस यह आरेचेयस जो है तिर्भूज की परवांगसमतार रूल पढ़ा होगा तो मैंने आपको कई रूल पढ़ाया था ना ठीक है बैटा चलो इतना हो गया आगे आओ अब अगर यह दोनों क्या हो गए का इंग्रियंट हो गए तो आप यहां पर लिख सकते हो चूंकि दोनों तिर्भूज दोनों तिर्भूज च का इंग्रियंट है इसलिए इसलिएं इसलिए सर्वंक्सम है इनकी जो संकत भूजैंबरहो होती है ब्रेकट में आप लिखोगे by cpct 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 का मतलब जानते हो corresponding part of congruent triangle ये rule होता है ठीक है पढ़ाया था मैंने theorem है corresponding part of congruent triangle इसी का full farm होता है cpct का ठीक है यानि संगत सरबांग सम्तिरबुच की संगत बुजाएं उनके बारे में सब पूरा इसमें पढ़ाया गया है तो यह आपका हो गया लिख दीजिए प्रूब्ड या नीचे लिख दीजिए सिद्ध हुआ आता सिद्ध हुआ इंगलीज में लिख दीजिए to proved ठीक है तो यह आ अगला देखिए बच्चों थेवरं 10.4 यानि आपका पर्मिय दस दस हमलों चार क्या कहता है हिंदी इंगलीज दोनों में आपको दिख रहा है किरा दा लाइन द्रान थ्रो दा सेंटर आफ अ सरकल तो बिसेक्ट आ कॉड इस परपेंडिकूलर तू दा कॉड ठीक है डन इसमें कोई डावड किसी को नहीं न इंगलीज में हिंदी में दोनों में देख लिजिए हिंदी में लिखा है एक बृत के केंदर से जीवा को संभी भाजित करने क लिए खींची गई रेखा जीवा पर क्या होती है लंब होती है देख बाबु यह संभी भाजित नहीं संभी भाजित होता है ठीक है क्या होता है संभी भाजित होता है संभी भाजित नहीं संभी भाजित मतलब बराबर बराबर दो भाग में बाड़ता है इसका यह मतलब है याद रखना जहां समझ विभाजित लिखना, बबू वहाँ पर ये समझेघस रहेगा, इन्होंने टैपिंग में फोड़ा मिश्टेक किया है, इंगलिस में सही लिखा है, भीक्सेट, ठीक है, ये समझेघस नहीं बलकि समझेघस है, केंदर से जीवा को सम्दुभाजित करने के लिए खिंची गई रेखा जीवा पर लंब होती है तो यह हो गई रेखा वो जिसके बारे में यह बोल रहा है मान लेते हैं कि इसका नाम AB है या PQ आप कुछ भी मान सकते हो यह मान लो सेंटर O है यह क्या है यम है तो कहरा यह इस पर लंब है ओ यम क्या है इस पर बेटा लंब है हमें यह प्रूब करना है चलिए लिख लेते हैं इंगलिस में लिखिए गिवन हिंदी में लिखिए दिया है बहुत से बच्चे कमेंट के पीछे परेसान है जैसे कि एसके म्यूजिक हो गए नान बाबु गोस्वामी है सौरभ है इस्ट्रेंज गेमिंग है और उमेश सर्मा है मोहित ड्रोहिनी और नंदन कुमार अनुपगररी स्वतंत्र देओ सचीन यादो देखो पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो कमेंट की पीछे न पढ़ो तुन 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 तुम्हारा भी कमेंट आ रहा ठीक है परेसान न रहो बिल्कुल भी दीरज कुमार का रुद्र देओ इन सब का कमेंट आ रहा है जो कल जुड़े थे मैं उनका नाभी नाम आवस से बोलता हूं हो सकता पहले दीन आप जुड़े हो तो आपका नाम ना बोला जाए ठीक है सूरत सोनकर बेटा तुम्हारा भी कमेंट आ रहा है ठीक है आओ चलो आगे बढ़ें लिखो दिया इसमें क्या क्या दिया है लिखो असेंटर बीथ हिंदी में बोलें लिखो एक बृत्त एक बृत्त जिसका के अब हम इसकी पूरी कहानी करते हैं जो हमें हल करना है ठीक है लिखेंगे प्रूफ उपर साइड में इंगलिस वाले लिखेंगे प्रूफ हिंदी वाले लिखेंगे उपत्ती हम हिंदी इंगलिस दोनों के लिए करवा रहें यह सिर्फ एक के लिए नहीं है इस बात का याद रखना ठीक है तो यहां पर क्या लिखोगे बाबू दिख रहा है ना यहां पर यह O M में तिर्भूज A O M और तिर्भूज B O M में इसमें देखिए बहुत सारी चीजें दी गई हैं अगर आप ध्यान से देखिए तो O A O B के बराबर है लिखो क्यूं बराबर है बता रहा हूँ O A बराबर O B है क्यूंकि एक ही बृत्त की तिर्ज्या है और आपको पता है कि एक ही बृत्त की जो तिर्ज्याएं होती है वापस में बराबर होती है radius आप same circle ओके और क्या बराबर है देखो बेटा जिन दोनों तिर्भूजों में हमने लिया है उसमें अगर तुम ध्यान दो तो om भी बराबर है एक दूसरे के om बराबर है क्योंकि दोनों तिर्भूज में om है तो हम लिख सकते है om equal om region है उभैनिस्थ कहानी इसमें A, M, B, M के बराबर है A, M, B, M के बराबर है क्यों बराबर है क्योंकि दिया है यही तो हमें प्रूब करना था क्या नहीं प्रूब करना था अरे सिधा-फिधा क्वेश्चन में यही बोल रहा है क्या बोल रहा है देखो question देखो बोलने ही रहा इसमें कि बृत्य के केंद्र से जीवा को सम्दूभाजित करने के लिए खीची गई रेखा सम्दूभाजित करने के लिए ही इस रेखा को खीचा गया है इसका मतलब सीधा सीधा है कि AB को ये दो बराबर भाग में माट रहा है अगर बराबर भाग में माट रहा है इसका मतलब ये भी दिया है कि AM, BM के बराबर है इसको भी यहाँ आपको लिख लेना था ये लिखा ही है एक जीवा AB जीसे OM सम्दूभाजित कर रही है तो अगर सम्दूभाजित कर रही है तो भईया AM बराबर ये BM होगा लिख दीजिए दिया है गिबन लिखिए इंगलिस में देखिए तीन साइड तीन साइड इसमें अगर बराबर है तो ये क्या सरवंगसम हो नहीं क्या अब आप लिखिए नीचे इसलिए इसलिए ट्रेंगल AOM ऐसे काइंगुरियंट का चिन लगाईए ट्रेंगल BOM यानि दोनों तिरभुज क्या है भाईया सरवंगसम है आप यहाँ साइड में रूल लिख दीजिए रूल कौन सा लगेगा S, S, S ठीक है मतलब साइड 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 काइंगुरियंट रूल से ये क्या हो गए करना क्या था हमें करना था कि ये दोनों क्या इस पर भई O, M जो है वो A, B पर लंब है इसमें थोड़ा हम और आगे बढ़ेंगे और आगे क्या बढ़ेंगे आईए मैं बताता हूँ अगर ये दोनों तिरभुज बेटा सरवंगसम है तो इसका मतलब ये कोण भी तो बराबर होगा बोलो, करस्पांडिंग एंगल बराबर होते हैं की नहीं यानि, M जो है वो क्या होगा बराबर होगा आप लिखो इफ लिए कोण A, M, O इक्वल एंगल B, M, O ये क्या है दोनों बराबर हैं बराबर क्यूं है क्यों लिखतो संगट कौन है और क्या करस्पांडिंग एंगल इसको ہ्क बाना लीजिए एक्वल फ़स्ट बना लीजिए ये एंगल आपस में बराबर हैं क्यूंकि क्या हैं इतना करने की बाद क्या करोगा आप नेंस्ट पेजиком पेर आये पर नेक्स्ट पेज पर क्या लिखना है इतना हो गया अगर ध्यान दीजिए तो यह ए एम और बीएम सीधी सीधी एक रेखा है बोलिया है ना है यानि जो यह एंगल है यह मौला इधर से और इधर से यह मौला दोनों जोड़ें तो 180 होना चाहिए यह कि लीनियर एक परकार से है ना लीनियर लाइन बोलते हैं ना जीसे रीजुकोंड जीसे बोलते हैं लीनियर एंगल है ना ऐसे क्या बोलते हैं उसे linear ही बोलते हैं तो ठीक है अब लिखिये नीचे लिखिये angle AMO then angle BMO equal exhaustion यह होता है इसमें कोई दिक्कत नहीं लिखिये linear pair L-I-N-E-A-R linear pair ठीक है देखे चुकि AMO BMO के बराबर है तो बिटा हम इसमें काम कर सकते हैं हम इसकी जगा पर क्या रख सकते हैं BMO लिख सकते हैं क्योंकि दोनों के आपस में बराबर हैं अगर दोनों में बराबर हैं तो हम इसको ऐसा कर सकता हूँ तो यह हो जाएगा BMO equal 180 जुड जाएगा to angle BMO बराबर 180 यहां हम लिखेंगे क्या BMO बराबर 90 लिख लो angle BMO बराबर 90 90 क्यों हो गया क्योंकि दो उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा यह 180 तोड़ा गंदा फा लिखाई से सही कर लेते हैं 180 180 ठीक है कोई दिक्कत होगी तो बता देना टेंसन मत लेना यह हो गई आपकी कहानी यह B है B फार बाल अब इसी तरह से बच्चों हम इसको भी कर सकते हैं AMO को भी 90 कर सकते हैं क्योंकि दोनों बराबर हैं भाई यह अगर BMO कमा 90 डिग्री है तो AMO यह देखो दोनों बराबर थे ना समी करन एक से तो नीचे आप कहीं लिख सकते हो लिख लो कहीं भी इधर साइड में चाहिए लिख लो इसलिए एंगल AMO बराबर 90 डिग्री नीचे लिखिए हो गया प्रूप लिख दीजिए नीचे भाई दोनों 90 नबर हो गया प्रूप हो गया नीचे लिख दीजिए आता हाँ क्या प्रूप करना था आता हाँ ओ एम पर्पेंडिकूलर एबी शिद्ध हो गया कि यह दोनों क्या है पर्पेंडिकूलर नीचे नहीं दिखरा मैं दिखा देता हूं बिल्कूल टेंसन मतलों तो इस तरह से बच्चों आपका यह जो थेवरम था 10.3 और 10.4 दोनों खतम हो गया अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप नहीं संकोच बताइए पहला कुश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है भाई कुश्चन दिखाईए पाया फर्स्ट कुश्चन कहा गया कि पाया फर्स्ट कुश्चन देखिए नीचे साइड में आप स्क्रीन पर देख भा रहे हो 10.3 यह ना इक्सरसाइज ठीक है तो कुश्चन सभी पढ़िए एंसी आर्टी किताब है यह एंसी आर्टी ठीक है इक्सरसाइज 10.3 ग्लाफ नाइन्थ मैथमेटिक्स ओके देखिए बच्चों कुश्चन बहुत ही आसान है सिर्फ आपको थोड़ा सा दिमाग लगा के समझना है थोड़ी सी बुद्धी लगानी है कहरा बृत्तों के कई जोड़े जोड़ा का मतलब होता युगम हिंदी में बोलते हैं इंग्लिस में बोलें तो पेयर यानी सरकल का हमें एक से अधिक पेयर बनाने यह गोम प्रतेग जोडे में कितने बिन्दू उभय निश्ट है रीक है हिन् में कोमन टो कितने पॉयंट जो हैं उवसमें पोमन होंगे उनकी मैक्सिमंम नंबर क्या है उभय और दिर्फ बिंदों की अधिकतम संख्या किया है यह बताना है तो तो देखिए किदर देखिए कुछिंट का पेर कितने तरीके से खीच सकते हैं तो हम यहां लिक्षेंगे स्थिति पहली इंग्लिस्वाले लिख लेंगे केस फर्ष्ट ठीक है केस फास्ट सीब्यसी बोर्ड और जो हिंदी वाले उनमें कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं ऐसे ही करना है अमन पाल बिटा पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई कर लो पढ़ाई आ चलो तो पहला तरीका है की सरकल हम ऐसे की शकते हैं पेर यह बिलकुल गोला रहेगा यह हमारा आलू जैसे बन रहुआ है वह अलग बात है एक तो यह पहली स्थिती है हम ऐसे खीच सकते हैं इसमें हम लिखेंगे कामन पॉइंट कि तने हैं जीरो हिंदी वाले लिखेंगे तो कितना भाया जीरो इसमें ये पहली स्थिती है हम तीन स्थिती में ऐस तरह का सरकल खींच सकते हैं ठीक है ये पहले स्थिती है इधर साइड में करिए इस्थिती नंबर सिकेंड केस नंबर सिकेंड देखिए दूसरा इस्थिती ये है कि अगर हमें सरकल का पेर बनाना है त देखते जाना अरे ये गोला लंबा नहीं मतलब लिए हम ऐसे भी कीच सकते हैं कहने का ये किट्री पर्रे है ये यह अब एक त्षी चोट होई कि बड़ा उससे नहीं मतलब है यूर मुझे बनाइ न बोलो कर नहीं कि नहीं तो यहां पे आप लिखोगे कॉमन पॉइंट कितना कि कामन पॉइंट बराबर एक हिंदी में लिखोगे उभय निष्ठ बिंदू कि बराबर कितना वन यह दो इस्थिती हो गई ठीक है स्रेया चुपचा पढ़ाई कर लीजिए राहूल बच्चा देखो बहुत बात कर रहा हूँ कुछ लोग कहते हैं कि मैं नाम नहीं बोलता हूँ अगर इस तरह के करोगे इतना तुम बलाग कर देंगे जान लो सिर्फ पढ़ाई कर लो भी नाइंध में हो पढ़ाई कर लो अभी बहुत टाइम बचा है लाइफ में बहुत बचा है चलो स्थिती नंबर सिकेंड हो गई थार्ड कोईश्चन देखते जाओ स्क्रीन पर है नीचे कहरा बिरित्तों के कई जोड़े बनाईए कई यूगमू बनाईए पर तेक जोड़े में कितने बिंदू उभय निष्ठ है और उनकी अधिक्तम संक्या क्या हो सकती है इनका कहने का पर है कि आप अगर वह बनाोंगे सरकल का तो उनने कतनी से दना सकते हो एक दो इसे बना सकते हो वगल-भगल इसक्ता डोश्चन घूड़े में जगा नहीं है स्लाइट गई देखो यह पहला सरकल दूसरा सरकल ऐसे ठीक है यहाँ पे देखो दो पॉइंट कॉमन हो जाएंगे एक यह एक यह आप यहाँ पे लिखिए इधर साइड में लिख देता हूं इसका ध्यान लखना यहाँ पे लिखो कॉमन पॉइंट Yoon common point बराबर्ड टू हिंदी में लिखो ऺए उबरानिस्ट बिंदू बराबर दो ठिक है यह महां इसको होगे रादन कमपलिट उगया पहला है जल्ति करू लिखे लो फटा फट लिखे लो बहु कर लो त्रिखे लो फटा फट लिखे लो फट फट लिखे लो बिल बताइए जल्दी करिए आगे बढ़ें चलो फटाफट ओके इतना ठीक है किसी के मन में कोई दिक्कत कोई कन्फ्यूजन नहीं चलो लिख लो इसे फटा फट लिख लो सीक एंड कुष्टन दिक हो वैं सीकेंड्न स्थिकταν्च नमबर और थार्ट नमबर एक बड़ा जिक जीख वाला कोईश्चन थार्ड वाला जिक जिक नहीं मतलब थोड़ा बड़ा लागेगा है कि सिकेंड नंबर देखिए कि सिकेंड नंबर यह आप लोग कर लोगे की नहीं बताइए सिकेंड कुजिचन आप लोग कर लेंगे कुजिचन देख लीजिए तब तक मैं मिटाता हूं ओम परकास ओम परकास जी समझ में आने के लिए समझने की कोशिस करनी पड़ती आपको और क्लास में टाइम से जूड़ना परता ठीक है क्लास शुरू होगी 7 बजे और अगर आप आओगे 9 बजे तो कहां समझ में आएगा कुजिचन देखिए यह बताइए सभी क्या आप लोग सभी NCRT किताब लिये हो सभी बच्चे NCRT बुके लिये हो की नहीं आँ भाई लिये हो न भाई चले आगे यह बाई उल्टा पूल्टा नाम वालों को ब्लॉक कर दो यार पापा बोल पापा वाले एक हैं देखो इनको ब्लॉक करो और क्या करोगे यह पढ़ने वाले थोड़ी है फाल्तू लोगों को ब्लॉक करिए यह फाल्तू लोग को अटाई आंसे चलिए जल्दी करिए आप लोग क्या कर रहे हैं ठीक है कुश्चन ही हो गया अगला इसको हाँ इसको आप लोग कर लीजिए का फिलहाल सिकेंड वाला मैं छोड़ रहा हूं इसमें ज्यादा कुछ नहीं है कहरा कि माल लीजिए आपको एक ब्रित्ट दिया है एक रचना इसके केंद्र को ग्यात करने के लिए दीजिए यानि कोई ब्रित्ट दिया है तो उसका सरकल का सेंटर हम कैसे फाइंड करेंगी यह बताना है ठीक है समझ रहे हो ना तो यह आप लोग क्या करोगे कर ले ना नेक्स्ट वाला चलिए हम करवाते हैं तीसरा तीसरा इंपॉर्टेंट भी है चलिए क्यरा कि यदि दो ब्रित्ट परस पर कुश्चन पढ़िए हड़ दिखराना सबको क्यरा कि यदि दो ब्रित्ट परस पर दो बिंदूओं पर परतिछेद करें परतिछेद का मतलब होता है इंटरसेक्ट करें यह यही तो होता है नहीं बिसेक्ट करें है ना क्या करें बिसे हैं आए पहले हम बनाते हैं अ है पहले इसका चितर बना लेते हैं फिर चितर बनाने के बाद आपको पूरी स्टोरी समझाएंगे जी देखिए ठीक है इधर देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे दो सर्कल ड्रा करेंगे इधर साइड में आ जाएं यहां दिख रहा है न थोड़ा लाइट कम दिख रही है इधर साइड में आ जाओ भाई पहले दो सर्कल ड्रा करो ठीक है यह सरकल एक दूसरे के ऊपर ऐसे ही ड्रा होंगी ध्यान देना एकदम प्यार से धीरे-धीरे से जैसे हम बताएंगे वह ऐसे करना है यह हो गया कोईशन फिर से पढ़िए कह रहा है यह दो ब्रित्व परस पर दो बिंदूओं पर पर्तिछेद करें तो यह दो सरकल हैं देखो दो जगाए क्या कर रहे हैं इनको पर्तिछेद कर रहे हैं यह बात बताओ पर्तिछेद को इंटरसेक्ट बोलते हैं कि इंगलिस वाले बताएं बताइए चलिए जो भी यह ठीक है मैंने कर दिया यह दो जगा पर क्या कर रहे हैं इसको पतिशेद कर रहे हैं तो सिद्ध कीजिए उनके केंद्र उभैनिष्ट जीवा के लंब सम्दुबाजक परिस्थित हैं क्या करना इन्हें इनमे कोड जो है वो क्या होगी कॉमन है ओबयनिष्ट है अचा इंटर सेट बोलेंगे ठीक है यह common chord है सिदा फिदा खीचना एकदम आप लोग ठीक है यह मैंने खीच दिया माल लेते हैं इनके कोई नाम रख देते हैं हम A भी रख देते हैं यह कौड बाहर तक नहीं निकलेगी याद रहे हैं अंदर में ही रहेगी क्योंकि सर्कल में ही खीची जा रहे हैं ठीक है मैंने हृंगे और केंद्र भी होंगे इनके इनकोइसे मिला दीजिये इसका आप ओ मानलीजिए और इसका ओडैस मानलीजीर ड़नों काकेंद्र का नाम लिखेंगे ठीक है इतना समझ में सभी को एक एक पॉइंट पॉइंट करते जाओ ठीक है अब क्या कहरा एक बार फिर से कोईश्चन पढ़िए जितना बार बोला जाए उतना बार कोईश्चन पढ़िए कहरा यह दो बृत्त परस पर दो भिंदूओं पर परतिछेद करते हैं मतलब इंटरसेक्ट करते हैं तो सिद्ध कीजिए कि उनके केंद्र उभैनिष्ट जीवा यानि कॉमन कॉर्ड के लंब सम्दुभाजक पर इस्थित हैं कुल्मिला के कहने का मतलब इनका यह है कि हमें इसमें क्या प्रूब करना है इनके जो जीवा के लंब सम्दुभाजक पर इस्थित हैं सिद्ध कीजिए उनके केंद्र जो है उभैनिष्ट जीवा के लंब सम्दुभाजक पर इस्थित हैं आईए पहले इनके बारे में कुछ हमें लिखेंगे तब आप समझ पाएंगे ऐसे अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा ना यहां पे लिखिए आप लोग कि एक कॉमन जीवा हैं हैं इंगलिस में लिखेंगे अबिबी इज आ कामन कोरड आफ बोट सर्कल ए बी घृठ कोलां में लिखेंगे ए बी दोनों बृत्तों की उभयनिष्ट जीवा है क्या है उभयनिष्ट जीवा है ये दिया है दिया है न और क्या दिया है और तो हमें लगता कुछ नहीं दिया सरकालोगरा दिया है उसको सबको क्या लिखेंगे ठीक है? आप इसको English में लिख लेंगे given, Hindi में लिख लेंगे, Тогда दिया है ठीक है? Hindi में लिख लेंगे दिया है, जो बात करने उनको करने दो आगे लिखेंगे to prove Hindi वाले लखेंगे सिद करना है, बाकी मैं पढ़ा Hindi में ही रहा हूं, ठीक है? परसान नहीं होना है लिखिए टू प्रूब या सिध करना है सिध क्या करना भाया लिखो पटा-पट एंगल am o equal am o equal एंगल b m o बराबर 90 ठीक है एंगल b m o equal 90 यानि कहने का इनका तात्य पर यह है कि यह यहां पर पॉइंट है जिसका नाम यम है और हमें यह जो यम वाला एंगल है ना जो बंद रहा एंपर उसे 90 degree 90 प्रूब करना है ठीक है समझे लिए ओना am o और b m o यानि हमें यह एंगल और यह एंगल 90 प्रूब करना है कि समझ में आया ना अनीप को बला कर दो भाई अनीप यादव को इनको बला कर दो इनके ज्यादा चुल परी है इसमें am को bm के बराबर भी प्रूब करना है क्यों यह am bm के बराबर प्रूब करना है क्योंकि इसमें question में अगर आप फिर से एक बार देखिए करण सिद्ध कीजिए कि उनके केंद्र उभैनिष्ट जीवा के लंब सुम्द भाजक हैं यानि जो केंद्र वाली लाइन है से जीवा के लंब सुम्दू भाजक का मतलब आधा आधा उसको बांट रहें ठीक है यह दोनों बाते सिद्ध करनी ओके आगे बढ़ें इतना हो गया अब लिखिए बेटा इसमें क्या करेंगे हम कंस्ट्रक्शन करेंगे अब पहले हम कंस्ट्रक्शन वाली बात यहां लिख देंगे उसके बाद फिर करके दिखाएंगे ठीक है हिंदी वाले लिखेंगे रचना हिंदी वाले लिखेंगे र O A और O B को मिलाएंगे लिखो O A ये और O B को मिलाया मने मिला दिया यहाँ पे लिख लो O A और O B को मिलाया मारकर में इंक डाल देते हैं थोड़ा सा फिर आगे कहानी करते हैं ठीक है शिव संकर सिंग पढ़ाई कर लीजिए आपसे निबेदन है हाँ पढ़ाई कर लीजिए सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई कर लीजिए हम कहां रहते हैं का करते हैं अपनी पूरी हम इतिहास बताएंगे तो टाइम उतना नहीं आप चलिए अभी एक इसमें और भी कांस्ट्रक्शन करना है बताइए वो क्या करना जानते हो आईए बताते हैं हमने ओ ए ओ भी तो मिला लिया बेटा अब दूसरा उधर फाइड और भी एक कांस्ट्रक्शन करना है ओ डैस ए और ओ डैस बी को भी मिलाना है ये तभी तो काम बनेगा नीचे लिखिए ओ डैस ए और ओ डैस बी को मिलाया ये construction में करना या रचना में करना ये इतना हो गया अब मुख्य point पे आते हैं मुख्य point पे आते हैं जो prove करना है ठीक है यहाँ पे लिख दीजे इधर side में इधर का काम हो गया नीचे थोड़ा गंदा दिख रहा है यहाँ पे light कम पड़ रही है इसलिए मैं इधर करूंगा यहाँ पे लिखिए अब पुरूफ और हिंदी वाले लिखेंगे उपत्ती उपत्ती लिखेंगे ठीक है ए ओ और ओडेस ठीक है और बी ओ और ओडेस में लिखिये तिरभूज तिरभूज ए ओ ओडेस और बी ओ ओडेस में ठीक है इन दोनों ट्रैंगल में यह जो नहीं देख रहे ध्यान से न इनको जिन्दगी में नहीं समझ में आने वाला है क्योंकि यह बहुत आसान नहीं है यह खेल नहीं जो हो रहा है अच्छे-च्छे जो बहुत सारी डिगरी लेकर रखें ना उनसे यह कुछन ले जाके पूछ लोगे तो वह नहीं करेंगे कोई ने कोई बहाना बता देंगे समझ रह है यह बहुत हुआ नहीं है आपके भाईया दिदी कंपर्टिशन और आपकी तयारी भी करते हैं उसे जाके पूछ लोग कर दीजिए इसको तो जल्दी करेंगे नहीं क्योंकि इसमें बड़ा घोर पेंच करना पड़ता है ठीक है इतना आसान नहीं है बहुत कठीन भी नही ए ओ ओ डैस और बी ओ ओ डैस में क्या है ओ ए बराबर ओ भी है क्यों बराबर है फिर से देखो ओ ए बराबर ओ भी है क्योंकि एक ही सरकल की तरिज्जा है लिखिए ओ ए इक्वल ओ भी ब्रेकट में लिखिए एक ही बृत्त की तरिज्जा एक ही बृत्त की तरिज्जाएं है हमने क्या लिखा O A O B के बराबर है इसमें O A और O B भी बराबर है क्योंकि ये दूसरे बृत्त की तरिज्जा है इसमें भी वही लिख सकते हैं एक ही बृत्त की तरिज्जा देखो ध्यान देना ये दोनों एक बृत्त की तरिज्जा है दूफरी लाइन वाला ये दोनों दूसरी बृत्ति की तिरिज्जा है लेकिन हम एक ही बृत्त का लिखेंगे क्योंकि O A और O भी दोनों एक बृत्त में है O A, सरी O A, O डैस A O डैस A, याद रखना इसके उपर डैस लगा है, O के O डैस A और O डैस B एक बृत्त में है और O A और O भी एक बृत्त में है, ठीक है इसमें हम जो ट्राइंगल तिर्भुज लिये थे A, O, O डैस और B, O, O डैस इसमें देखो बच्चा एक कॉमन भी है कौन सी बुजा कॉमन है O, O डैस, कॉमन है कि नहीं दोनों में कॉमन है, हिंदी वाले लिखेंगे उभायनिस्ट है ठीक है, समझ में आ रहा है ना फटा-फट लिखो चलो, इतना हो गया अब यह बताओ भाया अगर यह तीन चीजें मिल गई तो यह दोनों ट्राइंगल काइंगुरेंट हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं ना भाई तीन साइड अगर बराबर मिल गई तो दोनों त्रीबुच सरबांग सम हैं आप लिखिए इफ लिए इफ लिए यह जोनों ट्राइंगल हम सुरू करें थे ना वहीं से कहा हो गया यह दोनों ए ओ ओ ओ डैस और बी ओ ओ ओ डैस ए ओ ओ ओ डैस कायंगूरियन ट्रैंगल B ओ ओ डैस रेकट मे लिखिए यानी साइड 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 ठिक है साइड साइड कायंगूरियन रूल भुजा भुजा सरबांग समता नियम से यह दोनों क्या हो गए बच्चा सरबांग समों गए इन्हें एक नजर में देख लो उसके बाद हम फाइनल आंसर कर देते हैं जल्दी देख लो फटा-फट अनुराग साक्या काय मूँ बना रहे बटा कर लिए उसे इसका स्क्रीन साट लो मैं मिटाओंगा इधर जल्दी करो इधर इस्क्रीन साट करो फटा-फट चलो हो गया देखिए जब बोला जाए न आप फटा-फट साथ साथ में नोट भी करते चलो आपका दिमाग भी साथ साथ में चलना चाहिए यह सभी बच्चों के लिए नहीं है पर एक्षा में 80% बच्चे इसको गलत करते हैं वही जो बच्चे अच्छा खासा पढ़ते हैं टॉप करते हैं वही बच्चे इसको एक्जाम में करेंगे वरना करेंगी नहीं यह आएगा ही नहीं करेंगे क्या यह जो बकता ही कर रहें इतना देर से नहीं यह आगे क्या करेंगे अब देखें समझें ए ओ ओ डैस और बी ओ ओ डैस अगर यह सरवांगसम है का इंगुरियंट है तो इनकी जो corresponding side है corresponding angle है वो क्या होते हैं इकल होते हैं न होते हैं न हिंदी में बोलें तो दो सरवांगसम तिर्भुजों के संगत कोण और संगत भुजाएं भी बराबर हो सकती हैं बता होती हैं कि नहीं होती है न चलो आगे देखो फिर अब नीचे लिखो इसलिए इसलिए भाई यह हो गया तो अब नीचे लिखो इसलिए अंगल वहां लिखने के बाद यहां लिखना एंगल ए ओ ओ डएस इकल एंगल भी ओ ओ डएस य्याणि जो यह कोण है एंगल a o o-s और b o o-s यानि जो o पर बन रहा है एंगल यह दोनों क्या आपस में बराबर है ठीक है क्यों क्यूंकि संगत हो गए corresponding हो गए ना इस दूसरे के ठीक है यह क्या हो जाएंगे एक कोल हो जाएंगे न और क्या क्या होगा इसमें करना क्या था अप लोग भूल गये क्या एक बार फिर से दिखा देता हूं कुश्चन भी देखते जाओ अंसर आ गया है कोशन देखिए कि यदि दो ब्रित परस पर दो बिंदूओं पर प्रतिशेद करें ब्रित मतलब सरकल परतिशेद मतलब इंटरसेक्ट करें तो सिद्ध कीजिए यानि प्रूब दैट उनके केंद्र उबहनिष्ट जीवा के लंब सम्दुभाजक पर इस्थित है यानि हमें इनने 90 डिगरी प्रूब करना है ठीक है आई यह देखिए इसको अटाते हैं अब क्या लिखोगे यह तो हमारा हो गया लेकिन यह कैसे हो गया हाँ पर लिखो बाई सीपी सीटी मतलब जानते हो करस्पांडिंग पार्ट आप काइंगूरेंट ट्रेंगल यह मैंने सिद्ध करवाया था यह रूल पढ़ाया था ना जिन लोगोंने सीपी सीटी नहीं पढ़ा है उनको नहीं पता होगा ठीक है सीपी सीटी का मैं एक कलास लिया था अलग से यह हो गया इतन यह उलग साल मारा हाथ है यह यह वाला यह दोनों एक रहेगा और यह ठीक हैं तो लिखिए टिर भूज़ ऑ को में प।ो पिरखुँ ए मो pouv और सिर्भूज बी हैमोमे में लुस्क इतांसरी पराबर ही है लिखो ओ यह बराबर ओभी जैसे अभी सब्समें भी होगा ब्रेकट में लिख लो एक ही भृत्त की कि त्रिज्या कि एक ही, क्या है यह क्या है इठë वे पर इसमें ओयम् भी बराबर है वेटा ओ एम बराबर है क्योंकि दोनों में common है क्या है दोनों में common है अध्य संकर को इतना देर से बलाग काई नहीं कर रहा आप लोग कर क्या रहे हो भें इनको बलाग करो ना लाइकों को जिनको नहीं पढ़ना उनको हटाओ फटाफटाओ कोई यह भीड़ थोड़ी पट और नहीं है यह क्या है common है इसमें और क्या है इसमें एक माई बाप करते आए हैं आजा पर पाजा करते हैं उसको आप भी करेंगे उसमें से कुछ चीजें है ना क्योंकि हमारे पूर्भुजों द्वारा मिली है तो क्या है इसमें अगर बढ़के वाले तिर्भुज के जो एंगल बराबर थे वो छोटके वालें भी होंगे समझ रहे हुआ चलो आगे तो यहाँ पर लिखोगे एंगल कि कि एब ओएम एककोल वी ओएम यह डिया क्यों बराबर है क्योंकि अब रिकर्ण में लिख लो एई-ऊ-डैस कि यह हम कर चुके हैं, एंगल यहाँ पर लिख लो, एंगल AOO- इक्वल एंगल BOO- इसको कोष्ठक के अंदर लिख लो, दिखाने के लिए ठीक है, और अगर यह चीजें तीनों मिल गई तो हम यहाँ पर कह सकते हैं, इफ लिए ट्रेंगल A.M.O. काइंगुरियंट ट्रेंगल B.M.O. कैसे, दो भूजा बराबर है, एक कोण बराबर है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पर लिखो, बाई S.A.S. काइंगुरियंट रूल, ठीक है, यानि भूजा, कोण, भूजा, सर्वांगसमता नियम से, यह दोनों क्या होए? सर्वांगसम हो गए, और भाईया, आगर यह छोटके दोनों तिर्भूजबी सर्वांगसम हो गए, तो हमें जो करना था, वो मिल गया, आप नीचे लिख लो, इसलिए, एम इक्वल बी यम, यही तो हमें प्रूब करना था, ना लास्ट में, और एक एंगल ओला प्रूब करना था, उसको मैंने पहले ही कर दिया, उपर है कर दिया, यह दोनों यहां उपर कर दिया था ना अच्छा उमिट गया का यह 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 ओको 90 करना था इसको मैंने पहले कर दिया था कि समझ में आना सभी को कि किसी को कोई दिक्कत तो बताईए जल्दी लिख लीजिए आपका यह 10.3 खतम हो गया इक्सरसाइज 10.3 खतम हो गया और बच्चा इसमें 10.45 और पढ़ाएंगे फिर आपका चैप्टर बृत वाला खतम हो जाएगा अगला एक नया ध्याय सुरू होगा यह फिर पूरा चैप्टर खतम हो जाएगा तो बिल्कुल भी ध्यान लगाके पढ़ना क्योंकि यह कुश्चन बहुत ही आसान नहीं है नर्मल सा है मतलब मीडियम सा ना बहुत आसान है ना बहुत कठी ने कुश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा हिंदी में इंगलिस में मैं बोल दूंगा जो लोग सुनना च जोती तिवारी इस्टुडेंट आफ दाइयर कार्तिक रॉय अनिल मुश्कान यादो आसीस चंद्रसेखर और भी बहुत से बच्चे जुड़े हैं जिनका नाम नहीं बोल पा रहे हैं वह बिल्कुल भी नहराज नहीं होंगे हमारे साथ बने रहेंगे सवालों का जबाब ठीक है बहुत अच्छे चंद्रसेखर यादो बेरी गुड तो बच्चों देखो कुश्चन पहले पढ़ना है कह रहा है कि पांच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो बृत यानि टू सरकल दिये गए हैं जो कि दो बिंदूओं पर एक दूसरे को कर रहे हैं तथा उनके केंद्रों की बीच की दूरी चार सिंटीमीटर है यानि जो दो सरकल हैं उनके जो सेंटर की डिस्टेंस है वह फोर सेंटीमीटर है जो कि मैंने पहले से बना के लिख दिया जिससे की जल्दी हो जाया उभैनिष्ट जीवा की लंबाई ग्यात कीजिए जो दोनों में कॉर्ड कॉमन है ए भी इसकी हमें लेंथ फाइंड करनी है यही हमें इस कुईश्चन में निकालना है कॉईश्चन इंग्लिज में कैसे पढ़ेंगे सुन ली जीए मैं दोनों लेंग्वेज में बताऊंगा तू सर्कल आफ रेडियस फाइब सेंटीमीटर एंड थ्री सेंटीमीटर इंटरसेक्ट एड टू पॉइंट डिस्टेंस बिट्बिन दियर सेंटर इज फोर सेंटीमी कि इबन मिन्स दिया है क्या है दिया है क्या क्या दिया है मैं बोल रहा हूं कापी पेन लेके चुप़े से लिख लीजिए मैं लिखूंगा नहीं ठीक है दिया है जो हेडिंग डालो जल्दी अमनपाल साइड बॉय और सारंग सिंग बई साइड बॉय अपना नाम अच्छा से रख लो का है फालतू का बलाक बलाक कर देंगे हां वही बच्चे हो पढ़ने वाले वह तो थोड़ा सब बेतरीके से बनो साइड बॉय मतलब अजीब सा फीलिंग आती नहीं है चलो काली रोगे जिंदगी बर कुछ और भी करोगे लिखिए धिया है क्या क्या दिया है लिक्षिए फट फट इसमने सभी लोग टाइटल लिए लिखिए क्या-क्या vraag देखो फिर से एक बार कुशन बढ़ लो कहजा दो बूदि पांच सेंटिमीडर ता सा 3 सेंटीमीटर त्रिज्य वाले आप लिखे दिया है दो बूदि दिया है दो व्रिज्ड । जिनकी Pacat जिनकी त्रिज्याय करमसा 5 cm और 3 cm है दिया है दो बृत्त जिनकी त्रिज्याय करमसा 5 cm और 3 cm है तथा इनके केंद्रों के बीच की दूरी तथा इनके केंद्रों के बीच की दूरी 4 cm है 4 cm है देखिए सुनिए जो नहीं लिख पा रहे हैं वो वीडियो को पुस करके भी लिख सकते हैं बाद में ठीक है वीडियो को रौक-रॉक के लिख सकते हैं कोई दिक्कट नहीं जो नहीं लिख पार हा वीडियो को रौक करके जो सब्द सुनाई पढ़े लिखलो पिर चलाओ फिर रौको ऐसे ठीक है लिए आगे क्या कहरा है कहा इसमें और क्या दिया है मैंने लिखवाया कि दो व्रित दिया है जिनकी त्रिजयां करमसा 5 cm और 3 cm है तता इनके केंद्रों के बीच की दूरी 4 cm है इसमें और क्या दिया है कहरा उभेनिष्ट जीवा की लंबाई गयत कीजिए ना हाँ या व्रित एक दूसरे को दो बिंदूओं ए और बी पर परतिछे दित करते हैं उसी में यह भी लिख लो यह दोनों व्रित एक दूसरे को दो बिंदूओं दो बिंदूओं ब्रेकट में लिख लेना एक आमा भी यह व्रित एक दूसरे को दो बिंदूओं ब्रेकट में एक आमा भी पर प्रतिछे दित करते हैं इतना दिया है ठीक है नीचे हेडिंग डालिए प्रूब देट प्रूब देट सिद्ध करना है मतलब क्या एबी ठीक है कोशन अट गया हमें क्या निकालना है अब बेटा यहीं से कहानी सुरू होती है जो हम लिखेंग इतना तो आपके लिखने का था मैंने लिखवा दिया अब नीचे लिखिए प्रूफ हिंदी वाले लिखेंगे उपत्ती उपत्ती मतलब इसी पूरी कहानी होती है प्रूफ ठीक है लिखिए फटा फट देखिए यहां पर एक चीज आपको समझना है हमें एबी की लेंथ फाइंड करनी है तो पहले हम A, O, O, डैस फिर से देखो A, O, O, डैस यह तिर्भूज लेंगे और इस तिर्भूज में हम लोग क्या करेंगे पता है पहले इसमें हम पाइथा गोरस पर्मिये लगा के 90 डिगरी वाला कौन खोजेंगी कि आखिर 90 डिगरी कहा बन रहा है आप सभी पाइथा ग का जो वर्ग होता है उसका योग करण के स्क्वाइर के बराबर होता है ऐसे होता है ना तो उसमें खासियत और होती है जो बुजा करण होती है यानि हाइपोटेनियस होती है उसके सामने का जो एंगल है वह 90 होता है होता है ना हम ठीक है आगे बढ़े तनुज राजपूत सिर्प पढ़ाई पर तरहनु ने सिर्फ पढ़ाई कि चलो इधर देखो कि ये सब को पता है अब लिखो ना तिर्भुज ओ visia measurement को मैं ने बताया वही आये ये इसमें देखते हैं देखें यह पांच दिया है फैसल पूरा पूरा बताया था केंदरों के बीच की दूरी चार है यह तीन है तो हम यह देखेंगे किया समकॉंड बन रहा है कि नहीं कहीं मतलब पाइथा गोरस पर्मी apply की जा सकती है कि नहीं उसके लिए हम इसका टेस्ट करेंगे ठीक है तो पहले हम लिखेंगे ओ ए इसका स्कॉयर कर लो इन दोनों का स्कॉयर करके जोड़ के देखते हैं क्या यह बराबर आता है अगर बराबर आएगा तो हम पाइथागोर इसमें अप्लाई कर सकते हैं ओ एक बैलू फाइब दिया है यह 25 सेंटिमीटर आ जाएगा मतलब यह साइट 25 आ गई अब हम यह साइड का स्कॉयर और यह साइड का स्कॉयर करके जोड़ेंगे तो ओ ओ डैस प्लस ए ओ डैस इसका होल स्कॉयर इसका भी होल स्कॉयर ओ ओ डैस का मान कितना है बताऊ फट से तो काजल यादो बताए परसांत मलिक जबाब दो फटा फट जल्दी करो बेट बहुत जल्दी देखो कमेंट कड़े रहो ए फालतू कमेंट वाले को बलक करिए आप सर क्या कर रहें बलक करिए इनको फटाफट करिए फालतू वाली तुरंद बलक करिए यह आंसर एक नहीं बता रहा है और सिर्फ पांडे और को यह निवन वह ने पूछा कि ओ ओ डैस की लेंध कितनी है देखो इतने नालाइक हैं यह एक नहीं देख रहें चलो ठीक है दिब्यांसी जी ने कोसिस किया दिब्यांसी जी देखिए यह सेवन नहीं है ओ ओ डैस कह रहा था देखेसा के दोनों बित्तों के जो केंद्रों की बीच की दूरी है वह कहरा 4 centimeter तो भाईया यह ओड़ा Sy तो यह कितना था फूर था ऐसे पूछ लेंगे तो मूढ़ा लोगे दिमाख नहीं लगा रहा हिओ ए ओड़ाइस की लेंथ कितनी है बोलो हट से बताओ चंदर सेखर यादो साजन गेमर बोलो देखो बेटा ए ओड़ाइस की लेंथ 3 है अच्छा ये जोड जाड के बता रहे थे ये चार चोग 16 हो जाएगा तिन तरीका 9, 16 धन 9 बराबर हो जायागा 25 सेंटिमीटर यानि हम कहा सकते है कि यहाँ पर बेटा ये भी 25 आया और इन दोनों को वर्ग करके जोडने पर भी 25 आया तो हम इसे करड़ मान सकते है सबसे बड़ी बुजाना करड़ मान सकते हैं और अगर इसे हम करड़ मानेंगे तो इसमें एक एंगल 90 का भी बनेगा बोलो बनेगा की नहीं इसमें पाइथागोरस पर्मी अप्लाई की जा सकती है क्योंकि इसमें जो लंब और आधार का वर्ग है उसका योग करने पर करड़ के इसकायर के यानि वर्ग के बराबर आ रहा है यानि पाइथागोरस पर्मी इसमें अप्लाई की जा सकती है न लिख लिजी आप लोग लिखना है तो नीचे पूनम सिंग बहुत अच्छे दिब्यान सी अंकित पांडे रूपेश बंसल बेरी गुड नीचे लिखिए इसके नीचे जब किसी तिर्भूज में दो भूजा के वर्गों का योग तीसरी भूजा के बराबर हो तो वहाँ पाइथागोरस पर्मिय का परियोग किया जा सकता है जब फिर ऐसे भी कह सकते हैं तो वहाँ पाइथागोरस पर्मिय लगाई जा सकती है आप समझ लो बस ठीक है चाह जैसे भी अब लिखिए नीचे पाइथा गोरस पर्मिये से पाइथा गोरस पर्मिये से इंगलीज वाले लिखेंगे बाई पाइथा गोरस थरम तो यहां क्या हो जाएका बेटा एंगल ए ओ डैस और ओ इक्वल 90 डिग्री यानि हम इसको कोण को 90 क्या किये पाइथा गोरस पर्मिये के माद्यम से इसे प्रूब कर दिये यह क्या ओ डैस कितना नब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब् अब आगे बढ़ेंगे फिर से ध्यान देना उसे मैंने गल्ती किया नीचे से मिटा के लेकिन फिर भी आप लोग वीडियो को थोड़ा बैक कर लीजिए अगर नहीं लिख पाए तो जैसे आप वीडियो बैक करेंगे आपको ये मिटाई गई चीजें फिर से दिखने लगेंगे इसमें कोई ऐसा है जो इस्क्रीन साथ नहीं लेना जानता है बोलो या तो इस्क्रीन सार्ट लेके लिखा करो या तो वीडियो को रोंक करके लिखा करो वीडियो को रोंक होगे तो लाइब में साथ नहीं रहा पाओगे पीछे हो जाओगे इस्क्रीन सार्ट ले लीजिए बाद में लिखा करिए चलिए ठीक है आगे बढ़ें फिर आईए इतना हो गया पहला अब लिखिए इसी तरह इसी तरह समझे ना अभी हमने क्या किया A, O, O, D, S में किया था अब बच्चा हम नीचे आले तिर्भूज में आएंगे O, B, O, D, S में लिखिए इसी तरह तिर्भूज O, B, O, D, S में ठीक है इस तिर्भूज में भी ऐसे ही परक्रिया अपलाई करेंगे इस तरह से एक और equation मिलेगा दोनों को जोड़ देंगे आपका अंसरा जाएगा आईए इसमें भी देख लेते हैं क्या पाइथा गोरस पर्मी एपलाई करने लाइक है यह आया 25 सेंटिमीटर हमने निकाला O, B O, D, S, B और O, O, D, S का स्क्वाइर करके जोड़िए O, D, S, B होल स्क्वाइर प्लस O, O, D, S, होल स्क्वाइर O, D, S, B, 3 है और यह 4 है इसक्वाइर है याद रखना ठीक है सिंद्रिक का 9 और 4 चोग 16 यह हो जायागा 25 फाइनल में देख लो यह 9 हो जायागा यह 16 देखो बेटा यह फाइनल में 25 आ गया हम इसे यहाँ भी लिख सकते है हम कह सकते है सिंगल साइड का जो इसक्वाइर आया था 25 सेंटिमेटर आया था उसी तरह से इन दोनों को इसक्वाइर करके जोडने पर भी 25 आया यानि यहाँ भी आधार और लंब का इसक्वाइर करके इसक्वाइर के बराबर आ रहा है यहां भी हम पाइथा गुरस परमिय अपलाई कर सकते हैं है ना लिख लेंगे फिर से लिखना चाहो तो लिख लो क्या लिखोगे यहां पर भी भुजाओं के वर्गों का योग यहां पर भी दो भुजाओं के वर्गों का योग तीसरी भूजा के वर्ग के योग के बराबर हो रहा है आता सबसे बड़ी भूजा ओबी का सम्मुक कोण ओडैस नब्बे का होगा इसके सामने का कोण नब्बे होता इसका सम्मुक कोण मालोम है कि नहीं आपको और करण कौन सी है, हाइपोटेनियस कौन सी है, कैसे पहचानते हैं हाइपोटेनियस की एक पहचान होती, सबसे बड़ी होती है तीनों भुजाओं में इधार आओ O, B, O, डैस फिर से देखो, O, B, O, डैस इसमें देखो, O, B, 5 है, O, डैस, B, 3 है और O, O, डैस, 4 है, यानि 3, 4, 5, सबसे बड़ी भुजाए ही है न तो इसका सम्मुक कौन? O, डैस यानि ये नीचे वाला जो है O, डैस इसमें ये क्या होगा? 90 का होगा, यहाँ भी ये 90 का बना था यही तो हम निकाल रहे थे न अब नीचे आप लिखो, इसलिए कौन B, O, O, डैस बराबर 90 इसलिए एंगल B, O, O, डैस B, O, डैस, O लिख लो बराबर 90, इक्वैसन नमबर सिकेंड इक्वैसन नमबर क्या होगा? सिकेंड होगा, दोनों को जोड लीजिए रोहिद विसकर्मा जी आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिए इन लोग को जो करने करने दीजिए आप अपने टाइम मत बेस्ट करिए हमने तो इन से बिलकुल छुट्टी ले लिया, इनको रोकना ही मना कर दिया है जो मर्जी वो करो ठीक है, आप परिसान न रहिए हमारे लोग इनको बोलते नहीं है जो पढ़ने वाले वो पढ़ रहे है आईए अब लिखिए बाई एडिंग समीक्वेसन नंबर फर्स्ट और सिकेंड बाई एडिंग एक्वेसन नंबर फर्स्ट और सिकेंड हिंदी वाले लिखेंगे समीकरण एक और दो को जोडने पर समीकरण एक और दो को जोडने पर तो बच्चा समीकरण एक आया था एंगल A O-O O-O प्लस एंगल B O-O इक्कोल कितना हो जाएगा भाईया ये नब्बे है ये भी नब्बे था चच्चा तो हम 180 लिख सकते हैं कि नहीं बोलो लिख सकते हैं कि तनुज राजपूत विसाल कुमार रोहित जी कोई बात नहीं भाई रोहित विसकरमा जी बहुत अच्छे आप बहुत अच्छे हैं बरी गुड चलिए ठीक है आप अपना काम कर रहे था अच्छी बात है लेकिन पढ़ाई पर ध्यान दीजिए आप क्योंकि दूसरों को सुधारते सुधारते यहां अपना नुक्सान हो जाता है प्रॉब्लम यह है और आप भी एक इस्टूडेंट है यह हो गया इतना लिख लिए फटापट इसको नोट करिए अब यहां पर आजाओ फटापट सभी यहां पर देखो A O-B अगर हम यहां पर ध्यान दें हमने क्या-क्या जोड़ा है A O और O- ना यह फिर ऐसे देखें A O- O और B O- O यानि यह तिर्भूज यह तिर्भूज हमने जोड़ा है तो इनको जोड़ा तो ऐसे हुआ रहा नहीं है अगर हम देखें सीधा-सीधा एक्सोसियंस का कॉन कब बनता है पहले यह बताओ 180 का कॉन बनने का मतलब एक सीधी रेखा ही की नहीं दिसे बोलते हें क्या क्या जा बोलते हैं इस्ट्रेटेंगल बोलते हैं रिजू कॉन बोलते हैं इस इसीधी रेखा ही यैनि यह जो O- DoeRajous से ना कहीं सिधा होकर करके यहां आ रहा यहां नहीं सिधा हो graphical एकदम ठीक है जो समझदार हैं वो लोग समझ गये होंगे जो कलास को सुरू से देख रहे हैं सारे मतलब थेवरम देखे होंगे वो समझेंगे जो बीच की थेवरम को इसकिप कर दिया वो नहीं समझ भाएगा थेवरम 10.6 और 10.7 भी आपको पढ़ना ज़रूरी है तो नीचे लिखिए इफ लिए A O-B A O-B एक सीधी रेखा होगी एक सीधी रेखा होगी ठीक है कुछ चीज़ें इसमें याद ही कर लो अगर नहीं समझ में आ रहा था और क्या बताऊं अब यहाँ पे लिखो A B बराबर A B बराबर क्या होगा इन दोनों को जोड़ दीजिए जो दिया गया भाईया अगर यह सीधी रेखा होगी A O-B तो यहाँ से A B निकाल लीजिए A O-S और यह B O-S को जोड़ दीजिए या फिर ऐसे कर लीजिए O-A धन O-B इनका मान तीन तीन दिया है बराबर 6 सेंटीमीटर यानि A B कितना आ गया 6 सेंटीमीटर आ गया हमें A B निकालना था देखिए यह कोईशन बहुत आसान नहीं है बिटा ठीक है अनुराग साख्या नोट हो गया अरविंद लिख लीजिए जल्दी करिए देखिए बहुत आसान नहीं है लेकिन बहुत कठिन भी नहीं है जो यूटूब पर अभी आपका एक नया बैच में बहुत जल्दी शुरू करने वाला हूं एकदम फ्री पढ़ाया जाएगा सुरू से कक्षा 9 का 10 का 11 का 12 का सारी मैथ बिल्कुल फ्री एकदम जीरो लेवल से तो सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए नेक्स्ट कुश्टन नेक्स्ट कुश्टन कुश्टन नंबर सीकेंड इस में से कितने लोग कर लेंगे बोलो फटफट इसक्रीन पर आ चुका है हिंदी मेडियम में इंग्लिस मेडियम में बोल के सुना दूंगा कितने लोग कर लेंगे question स्क्रीन पर दिख रहा है इमांदारी से बताओ second number कौन कौन कर लेगा question देखिए मैं पढ़ देता हूँ कुछ लोग पढ़ भी नहीं पा रहे हैं कह रहा है कि सुन लोग क्या कह रहा है किर यदी एक बृत्य की दो समान जीवाएं जीवा मतलब होता है कौड बृत्य के अंदर पतिछेद करें पतिछेद मतलब intersect करें मतलब सरकल के अंदर में ही तो प्रूब कीजिए सिद्ध कीजिए कि एक जीवा के खंड दूसरी जीवा के संगत खंडों के बराबर हैं हमें लग रहा है जीवा हैं बराबर सिद्ध करने को बोल रहा है का इसमें यानि कॉड को इक्वल प्रूब करना है क्यों भाई काय निकल रहा है तुँ एक मिनट ठंडी लग जाएगी ने हां कर लेंगे ठीक है तो इनको आप लोग कर लेना कि इसरा कोश्चन में बताऊंगा चलो थर्ड वाला में बताऊंगा सिकेंड आप लोग होम और कर लेना नहीं आएगा तो बता दिये जाएगा ट्राइग करना करके सेंड करना टेली कराम चैनल में तीसरा नंबर पर आज़ा बिठा कर रहा कि यदि एक बृत्त की दो समान जीवाएं यदि एक बृत्त की दो समान जीवाएं अब बृत्त के अंदर प्रतिछेद करें तो सिद्ध कीजिए प्रूब कीजिए कि प्रतिछेद बिंदु को केंदर से मिलाने वाली रेखा जीवा से बराबर कोड बनाती है आईए पहले इसको हम बनाएंगे तब ही आप लोग समझ पाएंगे ने तो समझ नहीं पाएंगे पहले तो फिकर बनाएए एक सरकल ड्रा करिए करा एक बृत्त की दो समान जीवाएं एक दूसरे को अंदर में ही प्रतिछेद कर रही है तो पहले तो हम दो समान इसमें जीवाएं खीचेंगे जीवाएं प्रतिछेद तब करेंगी हैं कि यह हम मानते हैं आइसे जा रही है तभी तो एक दूसरे को क्या कर रही है इंसरे कर रही यहां पर कर रहे है। सर्कल का सेंटर यहां कहीं रहा होगा समझते चलना लेकिन इसमें ठोड़ा रही हो रहा Спार्यौ अब परतिछेद कर रही ना वह गड़बड हो गया है सीधा बनना चाहिए सीधा बनेगा तो थोड़ा हल करना आसान होगा बाकी वह भी सही था लेकिन उसमें थोड़ा कंफ्यूजन ज्यादा होगी हुँ तो इधर साइड बनाएंगे उधर नहीं बनाएंगे अब की बार हम और गोला बनाएंगे न अच्छा बनाएं की नहीं अधर गंदर नहीं चलो के डन अब देखो समझना है आपर हम लोग एक काम करेंगे वह काया पता है यह ऐसे और यह यह कहीं इसका सेंटर होगा यह जीवाएं हैं दोनों यह जहां पर परतिछेद कर रही हैं इनको हमारी कोसिस है उसी पर से यह जाना चाहिए ठीक है इन जीवाओं के नाम कुछ भी आप लिख दीजिए A, B, C, D तो मान लो इनके नाम मैंने A, B लिख दिया कुछ भी किसी को किसी तरफ लिख सकते हो नाम ही डालना है इनके नाम C, D डाल दिया केंद्र का नाम O, लिख दिया और जहां पर यह आके मिल रहा है उस पर चाहिए कुछ लिख दो या ना लिख दो लेकिन ध्यान रहे यह यह यहां तक नहीं मिल रहा है केवल उसी को किसी पर टच कर रहा है बस कितना फिगर बन गया सबका रूपेश बनसल बेदांग तिरपाथी अंसिंग पटेल योगेश ठीक है अब देखो बच्चे उसको हल करने के लिए हम इन दोनों को भी मिला लेंगे लंब वात ऐसे यह क्या है जीवा पर लंब है याद रखना यह दोनों क्या है जीवा पर लंब हैं इनका नाम हमानलो यम ले लिया इसका नाम यल ले लिया ठीक है याद रखना यहाँ पर मैंने यल लिखा यल फार लाएन यहाँ पर यम यम फार मंकी आईए अब क्या करेंगे अब लिखेंगे दिया है क्या क्या और हल क्या करना है लिखिए given हिंदी वाले लिखेंगे दिया है देखो बेटा इसमें क्या दिया है A B बराबर C D A B बराबर C D दिया है आप कहोंगे कैसे दिया है जानते हो A, B, C, D के बराबर दिया है क्यों दिया है मतलब कैसे जानगे बराबर है बहुत काला काला दिख रहा है question में देखिये कह रहा है कि दो समान जीवाएं समान का मतलब दोनों बराबर है ठीक है तो दोनों कौड क्या इक्वल है इसलिए हमने क्या लिखा यह बराबर दी गई है ओके कोई दिक्कत नहीं ठीक है चलो यह हो गया इतना कॉड्स इंटरसेक्ट एट एक्स लिख लो कॉड्स इंटरसेक्ट एट एक्स हिंदी में लिख लिजिए दो बराबर जीवाएं A, B और C, D एक दूसरे को बिंदु एक्स पर परती छेदित करती है दो समान जीवाएं A, B और C, D एक दूसरे को बिंदु एक्स पर परती छेदित करती है यह दिया है हिंदी इंग्लिस दोनों में बता रहा हूँ जो लोग समझदार हैं वो समझ जाएंगे जो नहीं समझदार हैं उनके बगवाने मालिक इसमें लिख लो प्रूब देट प्रूब देट मतलब सिद्ध करना है प्रूब देट मतलब सिद्ध करना है हिंदी वाले लिख लें सिद्ध करना है क्या क्या करना है O, X, L Equal O, X, M कहने का यह मतलब है यहां देखो ओ एक्स एल हां यानि जो यह एक्स डिगरी नब कोण है यह और दूसरा वाला नीचे वाला ओ एक्स एम यह दोनों बराबर है ठिक है अभी हम इसको करके दिखाएंगे कहने का इनका मतलब यह है कि यह लंबवत इस पर पढ़ रही अगर तो वो कोण 90 के होंगे हमें यही प्रूब करना है कुश्चन देखो नीचे क्या दिखा रहा है करा कि सिद्ध की जीए कि पतिखेद बिंदु को जो केंदर से मिलानी वाली रेखा है वह जीवा से बराबर का कोण बना रही है यानि यह एंगल दोनों साइड का हमें बराबर सिद्ध करना है ठिक है तो लिखो एंगल OXL equal एंगल OXL equal एंगल O X M O X Y M यह नीचे वाला ठीक है? OK, done O X Y M यह यह X यह दोनों कोड़ बराबर सिद्ध करने को यह बोल रहा है क्योंकि जो केंद्र से मिलाने वाली जो रेखा है जो जीवा पर आके इंटरसेक्ट कर रही है परपेंडिकुलर वो बराबर बराबर का equal equal angle बना रही बराबर कोड बना रही है यह प्रूब करना है अब लिखिए इसमें construction हिंदी वाले लिख लीजिए रचना रचना में लिखिए O L perpendicular A B O L perpendicular A B यह को मैंने पहले ही कर लिया है यह देखो O L perpendicular A B मैंने पहले ही खीच लिया है यह रचना में आता है क्योंकि यह रचना मैंने किया खुद से O से एक रेखा यल पे खीचा है ठीक है और O M C D O M perpendicular C D यानि O M यह C D पर यह मैंने खुद से खीचा यह रचना में आता है ठीक है इसलिए मैंने रचना अलाग से लिखवा दिया लिख लो फटाफट अब लिखिए proof question मैं हटा देता हूँ देखिए अब हम क्या करेंगे O L X और O M X में चलेंगे आओ चलो इधर साइड में लिखो proof हिंदी में लिखेंगे उपत्ती और कौन से तिर्भूज में लेंगे ध्यान देना ये छोटे वाले तिर्भूज में एक बार एक बार बगल वाले में कुछ तो देख रहे हैं ये पढ़ नहीं रहें भाई आयूस कुमार आयूस कुमार आयूस कुमार लिखे पढ़े हैं भाई पढ़ लो बेटा पढ़ लो पढ़ लो नहीं तो आएसे मजा नहीं आने वाली हां पढ़ लो लिखिए फटा फट लिखिए तिरबूज O L X और O M X में O L X और O M X में कैप्टल में ही एक्स लिखो अच्छा रहेगा आईए देखिए O L X और O M X यानि ये तिरबूज ये अरे भाई जहां मैंने नब्बे वाला ये साइन बनाया था नब्बे का है यहीं दोनों तिरबूज में यहां पर जहां मैंने A B लिख दिया वालो A और B वाले इस दोरत रिपुज में क्या करना है इसमें दिया क्या है आप देखो तो OL बराबर OM होगा OL OM के बराबर है इसको भी हम लिखेंगे लेकिन अभी लिखी लो क्या करना है बराबर जीवा केंजर से बराबर दूरी पर होती है लिखो OL इक्वल OM क्यों बराबर है मालूम है क्योंकि जो OL है और OM है वो दोनों बराबर जीवाओं पर लंब है और बराबर जीवाएं हमेशा केंजर से बराबर दूरी पर होती है लिख लिजिए बराबर जीवाएं केंजर से बराबर दूरी पर होती है बराबर जीवाएं केंद्र से बराबर दूरी पर होती है ठीक है ये कारण है इसमें और भी बराबर मिलेगा आपको कौन-कौन ओ एक्स दोनों में कॉमन है ओ एक्स दोनों में कॉमन है कैसे देखो ओ एल एक्स और ओ एम एक्स में ओ एक्स दोनों में है बेटा ठीक है तो ओ एक्स इक्वल ओ एक्स ब्रेकट में लिखो कॉमन ये दोनों ट्राइंगल में क्या है कॉमन है इसके अलामा इसमें O L X O M X ये दोनों 90 के हैं O L X और O M X बहिए ये अंगल यल जो है और अंगल यम अंगल यल और यम दोनों पहले से 90 के हैं 90 के क्यूं है? 90 के क्यूं है पहले लिखो पिर बताओं लिखो एंगल O L X इक्वल एंगल O M X इक्वल 90 इक्वल नहीं लिखना स्वारी ब्रेकर्ड में लिख लो 90 डिगरी के हैं समझने के लिए सुन लो चाहिए तो लिख लो 90 डिगरी के क्यूं है? क्यूंकि ये जो O L है न वो A M पर लंबवत है परपेंडी कुलर है और अगर कोई भी रेखा किसी भी रेखा पर परपेंडी कुलर होती तो वहां 90 बनता है आपको मालू में न अगर परपेंडी कुलर है तो 90 बनता है तो लिख लिख लिजी ब्रेकर्ड में केंदर से मिलाने वाली रेखा लंबवत है आता यह दोनों को नब्बेंस क्यों हो गई केंदर से केंदर से जीवा पर लंबवाली रेखा यानि ओ यल लंबवत है इसलिए जोनों नब्बे के हैं ठीक है अब देखो दो साइड मिल गया एक कौन मिल गया अब नीचे आप लिखिए इफ लिए O L X नीचे दिख रहा न लिखिए इसलिए तिरभूज O Y L X यहां लिखिए परपेंडिक ओ सरी कांगुरियंट O M X यह दोनों क्या होगे कांगुरियंट होगे सरवांगसम होगे ठीक है और अगर यह दोनों सरवांगसम है तो क्यों है क्या रूल लगा इसमें बताईए कोई बताएगा नीवन सरवांगसमता नियम का कौन सा रूल लगा है मतलब कांगुरियन ट्रेंगल का कौन सा रूल लगा है क्या आई से कुछ रूल सुने होग नहीं मैं सब सही नहीं बता रहा हूं इसमें लेकिन इसमें सेकाज सही भी है बताओ कौन सा लगा है असीज गेमर बेटा अब लग करें क्या तुम्हें है शूरत सुनकर एस बता रहे हैं सबसे पहले दिब्यांसी जीने बताया दिब्यांसी जाग रही हो जो रही हो हूं भाईयाओ ए में एक ठीयावर भी रूल होता है यहां नब्बे अंस की कौन की बात हो रही थी किवल एंगल एंगल नहीं थे वो नब्बे वाला था तो इसमें लिखेंगे बाई आर एच एस बाई आर एच एस ठीक है अर एच एस भी सरभांगसम तक एक रूल होता है समझ में आया चलो इसको लिख लो इतना और वीटा आगर दो तीरभूज कोई भी सरभांगसम है तो उनकी जो करस्पांडिंग साइड होती है करस्पांडिंग एंगल जो होते हो इक वोखे ना जानी सर्भांगसम тобo की संग ओ एक्स यम यानि हमें यक्स जो कोंड है उसको बराबर सिद्ध करना था हां बराबर दिखाना था तो भया जब हम पूरा तिर्भूजा को बराबर दिखा दिये हैं सरबंगसम दिखा दिये हैं भी तो बरापर हो जाएंगे तो आप नीचे आप लिखें इफ लिए नीचे जगां नहीं है यहां पर लिखो लाइश्ट में फाइनल स्टेप्स फाइनल है आप लिखो इस लिए एंगल ओ एक्स यम इस ब्रेकट में लिख लो बाई सीपी सीटी इसको में एक अलग कलास में पढ़ाया था सीपी सीटी सिर्फ हांके लिए यही पढ़ाया था कच्छनों यह दस में कहीं पढ़ाया था अगर नहीं मिल रहा है तो आप सीपी सीटी समझना बहुत इंपॉर्टन्ट है आपके लिए तो बेटा एक काम करो यूटूब पर आप सीपी सीटी और पीवियार स्टडी अगर सर्च करके देखोगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा वो जिसमें मैंने सीपी सीटी के बारे में डीटियल में पढ़ाया है ठीक है तो इस तरह से आपका ये भी कुश्चन खतम होता है द कि खोली जीटेंप पॉइंट फॉर उसमें फ़ाइब नंबर कुश्चन नजर गड़ा ये क्या कहता है करें एक पार्क में पांच मीटर तरिज्या वाले ब्रित्ध पर तीन लड़कियां खड़ी हैं एक पार्क है जहां गूमने जाते हैं आप लोग वहां पर पांच मीट की तीजया है उस घृ सिपाय की थिक है पार्क में 5 मीटर से यह लृत पर तीन लड़किया खड़ी है वह आपक पर कोई जगा है उसपेस जिसमें तीन लड़कियां 5 मिटर के अंदर कि यहां कर रही है कि गेंद को सल्मा के पास तथा सल्मा के पास पेक रही है इनको मैंने यहां से दिखाया है यह मैंने पार्क में पांच समीटR का बियुक्त कार पफ बना लिया है रेस्मा यहां खड़ी है, सल्मा यहां खड़ी है, मंदीप यहां खड़ी है, ठीक है? कहरा कि यह जो दोनों सब खेल रही है, लाश्ट में यह भी बोल रहा है question में देखो कि यदि रैस्मा तथा सल्मा के बीच और सल्मा तथा मंदीप के बीच की परतेक दूरी 6 मीटर है यह मैंने लिख दिया रैस्मा और सल्मा के बीच की दूरी 6 मीटर और यह सल्मा और मंदीप के बीच की दूरी भी क्या लिखा 6 मीटर यह ऐसा दिया है तो कहरा फिर रेस्मा और मंदीप के बीच की दूरी ग्याद कीजिए यानि हमें आर और यम निकालना है रेस्मा और मंदीप के बीच की दूरी निकालना है आईए लिखते हैं जो दिया है सबसे पहले लिख लीजिए हमें एक बृत्त दिया है सरकल दिया है जिसकी तिरिज़ाएं OR equal OM equal OS भराबर 5 मीटर दी गई है यह मैंने क्यूं लिखा है क्योंकि ये दी गई है कहरा कि OR भराबर OM OS यह सा बराबर बराबर है यह बराबर इसलिये हैं क्योंकि बृत्त की तिरिज़ाएं हैं वह किसी भी बृत में किसी भी सरकल में जो रेडियस होती हमेशा इकोल होती है यह सब है इनको मैंने पांच पांच लिख दिया बराबर इसमें जी वाएं भी बराबर है आरियस बराबर यह यह दोनों आप सबको पता है इतना आप कर लिए अब मैं question हटा करके इसको हल कर सकता हूँ न अब आप लिखेंगे प्रूफ ठीक है क्या लिखेंगे बच्चा प्रूफ लिखिए कुश्चन हटा देता हूँ ऊपर कर देता हूँ चलो यहां दिख रहा ना क्लियर ठीक है तो इधर साइड में आ जाओ यहां पर मनें इसको लिख दिया अब हम यहां पर लिखेंगे प्रूफ यह हिंदी में लिखेंगे उपत्ती उपत्ती में ही सारी कहानी करते हैं जो भी करना होता ठीक है अब इसमें एक हम रचना करेंगे छोटी सी पुरूफ के पहले आप रचना भी लिख सकते हैं लिखिए ओ से ले करके ओ से ले करके आरेयस पर एक लंबौत रेखा खीचेंगे यह आरेयस पर यहां कहीं आएगी इसका नाम मान लेते हैं हमने यल लिख दिया ठीक है तो आप पुरूफ के पहले यहां रचना लिख लिजिए फिर पुरूफ बाद में लिखिएगा रचना इंगलिस में अगर आप हैं तो आप लिखिए कांस्ट्रेक्शन ठीक है कांस्ट्रेक्शन लिखिए इसमें लिखिए ओ से आरियस पर एक लंबवत रेखा ओ यल खीचा ओ से आरियस पर एक लंबवत रेखा लंबवत रेखा ओ यल खीचा ठीक है इसको लिखने के बाद में आप इन रेखाओं को लंबवत दिखा देंगे O, L, perpendicular, R, S O, L, S, perpendicular, R, S ठीक है, यह S है, यह S, फार, सपेरा ठीक है, यह है, जो मैंने अभी खींचा है, इसमें अगर ध्यान दीजिए तो भाईया, अगर यह पूरी रेखा 6 मीटर थी, तो बबुआ यहाँ बीच में अगर यह ला गया तो यह आदा कितना हो गया, यह 3 हो गया और यह भी कितना हो गया, 3 हो गया ध्यान रहे ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख सकते है इफ लिए R, E, L बराबर 3 मीटर चोटा फ्यान लिख लिजिए R, E, L, B, R, 3 मीटर और R, L, S, B, R, 3 मीटर ठीक है ये जरूरी है ओके क्योंकि बृत्य के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को सम्दुभाजित करता है ये पर्मिय याद रखना ये आपस में क्यों बट जाएंगे आरेस आपस में बराबर बराबर ही क्यों बटेंगे आप लोग का सवाल होगा कि क्या यह R.A.S के बीचों बीच पे ही जा रही कहीं अगल बगल तो नहीं जा सकती है कहीं और भी चलि जाये तो नहीं क्योंकि वृत्ते केंदर से जीनद्र पर डाला गया जो लंब है वो हमेशा जीनदर को कॉर्ड को V.S.E.KT करता है बी सेक्ट का मतलब सम्दू भाजित करता है बराबर बराबर दो पार्ट में तोड़ देता है इतना हो गया अभी तो यह माल लिदिए कि रचना का भाग था पहले हमने हल लिखा जो गीबन में था उसको लिखा फिर ग्यात करना है प्रूब दैट यह क्या इंगलिस में O L R में इसमें अगर देखो तो भाईया यल जो है वो 90 का बन रहा है यल 90 का क्यूं बन रहा है ध्यान दो यहां पे यल 90 का इसलिए बन रहा है क्योंकि यह लंबवत आ रही है आरेस पर पर परपेंडिकुलर है न तो लिखो तिरभूच O L R में एंगल एल लिख लिजे ऐसे इक्वल 90 डिग्री अगर यह 90 है तो इसमें पाइथा गोरस परमियर लग सकती है हम कह सकते हैं O R का होल स्कॉयर और इसके बाद क्या करेंगे बराबर कर सकते हैं इसको हम O L का whole square और L R का whole square ठीक है L R और O L L R का whole square प्लस O L का whole square इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए O R अगर हम देखें तो एक त्रिज्जा है एक radius है बाबु न इसका जो radius है 5 दिया था पहले से ही अगर 5 दिया था तो हम 5 रख देंगे और L R L R अभी अभी मैंने यहां लिखा था 3 है तो यह 5 है तो यह हो जाएगा 5 का square यह 3 है तो 3 का square O L जो कि अभी अभी हमें मिला है हमने इसको खींचा है यह पता नहीं है तो O L हम यहां से निकालेंगे इसका whole square इसमें कोई दिक्कत किसी को कोई परसानी नहीं न आओ फिर ठीक है बिटा पूरा इंड तक कलास देखना मैं बार बार बोल रहा हूं बीच में छोड़ के न जाना नहीं समझ में नहीं आएगा इतना समझ में आया 25 का square 25 23 का square 9 इसको इधर ले आएगे घट के 16 हो जाएगा फाइनल में आओ यहां पहल कर देते हैं तो यह हो जाएगा 25 माइनस नो इकोल ओयल का होल स्कॉयर 16 इकोल ओयल का होल स्कॉयर तो अंडरूट 16 इकोल ओयल यानि प्लस माइनस 4 इकोल ओयल OL जो यह नई नई नबीली रेखा मने खींचा था इसकी लेंथ क्या है 4 मेटर क्योंकि सभी मेटर में है तो OL कितना हो गया अब अब 4 मेटर याद रखना ठीक है इतना लिख लिजिए इसको फिर हम इरेज करेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे नए पनने से जल्दी करिए नोट करिए फटा फट वीडियो करों करके लिख लीजिए चले आगे बढ़ें हो गए आपने लिख लिया उमीद है चलिए आगे देखते हैं ध्यान दीजिएगा पूरा कलास को एंड तक देखना मैं बार बार बोल रहा हूं जिससे कि आपको हर एक बात समझ में आए अभी हो सकता है थोड़ा कम समझ में आ रहा हो लेकिन अगर आप पूरा देखेंगे तो कलास खतम होने पर आपको सब समझ में आ जाएगा ठिक है आईए तो बच्चों अभी तक हमने ये ट्रैंगल लिया था OLS आप सबको पता है न OLS या फिर ORL भी इसको बोल सकते हैं यानि हमने ये पार्ट छोटका वाला ट्रैंगल लिया था अब हम तिरभूज O RS लेंगे पूरा बड़ा वाला क्यों लेंगे च्योंकि हमें RM निकालना है त एक बार इधर साइट को अधार मान लें तो हमारा जो RM है वो आ जाएगा RM कैसे आ जाएगा क्योंकि हमें ये बीच वाली जो आधी लाइन है वो मिल जाएगी और उसके माध्यम से हम पूरा निकाल लेंगे ठीक है आईए चलिए अब इसमें हम आपको दिखाते हैं क्या कहा बराबर क्या होता है एक बटा दो और आधार गुड़े लंब ना इन्टू बी इन्टू पी बी का मतलब बेस यानि आधार परपेंडिकुलर यानि लंब ठीक है तो याद रखना बी का मतलब आधार हिंदी मीडिया माले जान ले पी का मतलब परपेंडिकुलर यानि लंब ठीक है समझने के लिए लिख दिया हूँ चलो तो भाईया इधर देखो अगर हम O इधर RS को क्या माने आधार माने और OL को लंब माने OL को किसको माने लेकिन OL को लंब हाँ ठीक है ओके गुड इसको अगर आधार माने और इसको लंब मनें तो क्या बनेगा आपको पता है। आईए मैं बताता हूं। इज़ार देखिए। वन अपान टू हमने क्या कहा। RS, है RS 6 है ना पूरा टोटल क्योंकि 3 यह था, 3 यह था। स्टार्टिंग मैंने बताया था यह थे तो आप क्या करोगे इसका मांद 6 रख दो गए ठीक है इसका मांद 6 रखो पटापट जब आरेस को आधार माना गया इसमें याद रखना चाहे लिख लो और परपेंडी कुरार लंब जो है ओयल कितना आया चार आया है सबको पता कितना आया चार आया है इस तरह से इसको हम मान लेंगे equation number first इसको यहीं छोड़ देंगे कुछ नहीं करेंगे equation number first मान लेंगे अब नीचे लिखिए OS OS को आधार मानने पर तिर्भूज ORS में लिखिए तिर्भूज ORS में OS को आधार मानने पर अब ध्यान देना हम इसको OS को अगर बेस मान लेंगे तो क्या होगा यहां पर लिख लो तिर्भूज ORS का छेतरफल सब कुछ हुआ ही रहेगा सिर्फ थोड़ा सा बदल जाएगा वो देखो क्या बदलेगा यह बेस इंटू परपेंडी कुलर तो भीया यहां से समझना बेस का बैलू रख दोगे बाबू और परपेंडी कुलर का रख दोगे देखो इसको बेस माना था अगर यह तिर्ज्य पांच है तो यह भी पांच है तो यह भी पांच होगी सिधी सी बात है वो बैस doubts ८र्ण और odpow is already our when unpack舌 भी n यह न्यकले मैं दिखाता हूं प्रूपगो यह बिच में है नहीं मैंने लिखा नहीं सॉ यह नहीं को यह करेंगे तो कहां पहुंचे थे हम इसमें है आफ हैं को बेसले मैंने ओ एस को माणना है जो की 5 है और यह और और क्या है आपका अप्रपेंडीकूलर है ठीक है थेकल वहा रहा होगा मुझे पता है एक यह लंब है यह आधार है और यह कर्ण है करण छे है यह से हमें कोई मतलब है नहीं क्योंकि इसमें हम निकाल रहें इसका छेदर फल तो यह हो जाएगा आपका इक्वेसन नंबर सिखेंड इक्वेसन नंबर सिखेंड दोनों इक्वेसन को आप बराबर कर दीजिए और आरियन का मान न था चलो फट से इसको लिख लो इसको मिटाके मैं दोनों इक्वेशन बराबर कर देता हूं इसको उसके बराबर जल्दी करो भाई ओगे डन नीचे ही कर दू मैं चले हां पर लिख लो पर लेक लाइन समी करण 1 बराबर समी करण 2 करने पर या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं समी करण 1 की 2 से तुलना करने पर अंसर निकालने के लिए हम लोग दोनों को इक्वल कर देंगे जो भी आया है ठीक है चलिए इनको हल कर लीजिए फटा-फट कल्कुलेशन है और कुछ नहीं है अंसर आपका दोड़ता हुआ आ गया यह वन अपांटू से वन अपांटू पूरा-पूरा कट जाएगा तो यहां से आर्यन बराबर क्या आएगा भई यह 24 हो जाएगा पांच इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा इस तरह से आर्यन बराबर हो जाएगा इसको भाग दे लिजिए पांच चोग बीस हां पांच अठे चालिस तो फोर पॉइंट एड मीटर आएगा यानि यह त्रिज्या पांच मीटर थी यह जीवा है थोड़ा कम है देखो यह ब्यास के बगल में ही है लेकिन थोड़ा दूर है इसलिए मतलब .2cm है द तो अगर यह इतना है तो यह में भी यह होगा में पॉइंट एड मीटर होगा क्यू होगा होगा कि हूद कि हम सबको पता है कि अपन्स को टूंकर को आयं हो कि अधाधा कट्रा भिंचे से तो अगर ढूंब हमें मिल गया तो हम यहां लिख सकते हैं आता हां यम यन यम यन बराबर लिख लो अर keywords यम य ने सौरी आर यम बराबर यहां लिखो भई हमें निकालना जो है फाइनल में वो लिखेंगे न यहाँ पर लिखो आर यम बराबर आर एम तो यह आर यन और यन यम जोड़ देंगे आर एन धन एन एम यह जोड़ देंगे तो यह दोनों 4.8 हैं दोनों इक्वल हैं फाइनल में 9.6 मीटर आ जाएगा किसी को कोई डाउट है तो बता दीजिए नहीं न जल्दी लिख लिजिए आपका पच्वा नंबर कोईश्चन कंपलीट हो गया कोईश्चन नंबर 6 देखिए द्यान दीजिए बहुत ही प्यार से देखिएगा बटा और इंड तक देखना मैं फिर से बोल रहा हूं उसी दस मिनट देखना बस पहरा कि 20 मीटर तिरिज्या का एक गोल पार्क बृत्ताकार है जो की 20 मीटर तिरिज्या है मतलब काफी सब्करमर अगल घर है तीख ए करकि तीन लड़के पिछले कला को स्टें मैं लड़की और 20 मेल अधिकार मिला ठीक है उन लड़कों के नाम हैं अंकुर और ये होगई अंकुर और का रहा कि इसकी परसीमह पर बराबर बराबर दूरी पर बैठे हें। उस पार्क में ये सब बराबर बराबर दूरी पर बैठे हैं यानि AS से जितनी दूरी है इस बीच की उतनी दूरी SD के बीच की भी है और उतना ही दूरी AD के बीच की भी है तो हम कह सकते हैं कि AS, SD और AD आपस में बराबर हैं जो कि मैंने इस दिये वाले में लिख दिया है ठीक ह इसमें किसी को कोई डाउट कोई परेसानी कुछ भी दिक्कत तो बता देना बिल्कुल टेंसन मत लेना ठीक है आगे कहता है कि और परतेक के हाथ में एक खेलोना टेली फोन है यानि टॉय टेली फोन है मतलब वह लोकल वाला फोन जिसको पहले हालो लोग बोलते थे फाल तूक बंधा है और वहर कोई पकड़ा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है तो बढ़िया हो अगर यह गोला गोला ब्रित्ता कार्म बेठे तो धागा गोला गोला नहीं जाएगा धागा तो सीधा सीधा जाएगा ना बोलो अगर हम किसी गोला गोला बना करके आप खींच के देख घर में अपने गोंडा की चलो ऐसे उसमें तीन लड़के खड़े कर दो और उन्हें एक-एक कोई बस तुदे दो जिसमें धागा बंधा हो तो धागा किनारे किनारे गोला की नहीं जाएगा वो तो सीधा जहां से कोई होगा उसी पर से ऐसे खिंच जाएगा ना तो आगे क खह रहा कि फोन की जो डोरी है उसकी लंबाई गयात कीजिए परतेक का मतलब यह किन सब के बीच की तो हमें कहने का मतलब AAS SD या AD में से कोई एक निकालने बस हो गया यही करना है आईए सबसे पहले लिखिए गिबन दिया है जो दिया था मैंने लिख दिया इसको बताना न कि यहां पे लिखो प्रूफ क्या करना है लिखो ँपत messaging लिखो एएस के बडिया यहां यहां कर सकते हैं कि यहां कि इसको कर सकते हैं एक काम उखा कर सकते हैं मैं बताता हूं यहां पर समझो सब्सक्राइब कर सकते हैं कि नहीं बोलो कर सकते हैं न यानि इसको टू बीएस लिख सकते हैं क्यों बीएस में टू बीएस क्यों लिख सकते हैं क्योंकि देखो यह आधा आधा यहां से यह लाइन बढ़ जा रहे हैं और यहां पर क्या बीएस है न तो जितना इधर बीएस होगा न उतना ही होगा न तो इसकी जगापे हम टू बीएस लिख सकते हैं और यह क्यों लिख रहें अभी देखना एक जुगार बना रहें ठीक है तो आइए एस बराबर हो जाएगा एस अपांटू इकॉल बीएस यह ह समीकरण नंबर एक बना लीजिए इसको अभी यह काम आएगा आगे ठीक है देखिए यहां पर एक कंसेप्ट आपको समझना है जिसे सुन लीजिए अगर कोई भी संभाह तिर्भूज है जिसे इक्वालेटरल ट्राइंगल बोलते हैं तो इक्वालेटरल ट्राइंगल में क केंद्र से होकर के जा रही है कि कोई ऐसा एक्वालेटरल ट्राइंगल है संभाहु तिर्भूज है जो किसी ब्रित के अंदर बना है और उसमें एक माद्धिका एनिमीडियन खीची गई है जो कि सेंटर से होके जाती है यह ऐसे तो वह उस सेंटर को टू और वन के रेशियो में डिवाइड करती है यह परमी है जाद रखना ठीक है दो और एक के अनुपात में बाढ़ती है और अगर ऐसा होता है तो हम यहां पर क्या कह सकते हैं हम कह सकते हैं कि ए ओ जो है वो दो है और ओ भी एक है ठीक है तो यहां लिख लिजिए अभी कामें आएगा आगे चलके a o बराबर 2 और o b equal 1 ठीक है सभी किसमें मीटर में दिये थे यह भी क्या हो जाएगा मीटर में इतना लिख लिजिए question हटाता हूँ अब आगे दिखाता हूँ चलिए देखते जाएए अब यहां पर समझना हमने कहा कि इनका ratio 2 और 1 का है तो बेटा हम यहां पर अब कर सकते ह हमने क्या किया पहले उपर से सुरू किया है यहां तक हल किया है यहां के बाद इधार चल रहे हैं तो हम इनको a o upon o b equal to upon 1 कर सकते हैं अगर हम देखें a o a o इस ratio में तो 2 और 1 का ratio है लेकिन वास्तों में a o इस ब्रित्य की त्रिज्या है बोलो है कि नहीं a o इस center का क्या है radius है तो question में क्या कहा था एक बार फिर से देख लो question में कहा था कि 20 meter त्रिज्या वाले goal park यहनि radius 20 दी गई थी तो हम a o का मान 20 रख सकते हैं upon o b equal to upon 1 समझते चलना तो o b निकाल लेंगे बच्चा तो 20 बटा दूई बराबर 10 यानि o b बराबर 10 meter कोई दिक्कत कोई doubt तो बता देना ठीक है o b o b यह 10 हो गई यही तो है o b निकल रहा कि कुछ और निकल रहा भई o b ही निकला है कोई दिक्कत नहीं ठीक है यह o a 20 है यह 10 है यह थोड़ा आधा दूर पर ठीक है पूरा किनारे तक होता तो 20 तक हो जाता इतना लिख लिया आगे चलिए इसको करने के बाद अब ध्यान देना यह इतना मैंने कैसे कैसे कि आप सबको पता है अब मैं इस में से कुछ चीज़े मिटाउं या फिनना मिटाउं पहले इधर साइड lotus कर सकताऊं फिर से ठीक है जब यह यहां निकाल आप सबको पता है एबी पूरा पूरा निकाल लेंगे तो एओ धन ओबी जोड़ेंगे तो एओ धन ओबी एओ बीस ओबी दस तो एबी बराबर 30 मीटर कितना 30 मीटर न कोई दिक्कत नहीं न अब देखो यहां पर पाइथा गोरस पर मिये लग सकती है कैसे अभी मैं दिखाता हूँ एबी 30 हो गई और एएस अपांटू अभी आया था कहा गया यह बीयस हमें एबी पता है और द निकाल सकते हैं की नहीं बोलो, निकाल सकते हैं न, अगर हमें A, B पता हो गया, B, S पता हो गया, तो ये एक समकोंट तिर्भुज इस पर बन रहा है, समकोंट तिर्भुज में पाइथा गॉरस पर मिये लगा सकते हैं, हमें आधार और लंब पता हैं कर्ड निकाल सकते हैं, ठीक है, इसको लिख लिज लास्ट इस्टेप चल रहा है, A, B कमान 30 दिया है, अभी हम लोगों ने निकाला था, B, S कमान अभी, A, S अपान 2 निकला था, अगर आप थोड़ा पीछे ध्यान देंगे, तो आपको पता चलेगा, इनको हल करेंगे, ये 900 हो जाएगा, ये A, S का होल सक्वाइर अपान 4 हो लीजिए, ठीक है, इसमें कोई मिस्टेक होगी तो बता देना, इधर साइड में A, S का होल सक्वाइर ऐसे लिखते चलिए, ये यहाँ पर बराबर का चिन लगेगा, याद रहे, A, नहीं लगाना, क्योंकि ये बराबर लगता आया है, ठीक है, अब ये मल्टिपल करेंगे, ये तो ऐसे बन जाएगा, 4 into A, S का होल सक्वाइर, 3600 और A, S का होल सक्वाइर, लेकिन ये दो जगा A, S कैसे हो गया, हाँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उधर वाला A, S दिया गया था, इधर वाला तो में है, चलो, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, जल्दी करो इसको भाई, फटा-फट लिखते चलो, देखो, यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना है, बिल्कुल इंद तक देखना, बीच में बोल रहा हूं, छोड़ के मत जाना, देखो, यह 3600, देखो बटा, यह 4 A, S का है, यह सिंगल A, S का है, इधर आएका घट जाएगा, तो यहाँ प इसमें कोई दिक्कत नहीं, बराबर का इसको हम 3600 लिख सकते हैं, ठीक है, यह 4 इंटू भले है, लेकिन गुड़ा में ही तो है, तो यह घटेगा, तो यह हो जाएगा, 3 A, S का होल स्कॉयर, इक्वल 3600, तो यहाँ से A, S का होल स्कॉयर आएगा, 3600 अपान 3, क्योंकि यह 3 इ आएगा, अंडरूट 1200, इतना आप लोग समझदार हो, इतना नहीं आता तो बताना, बेसिक में तो आपको आती ही है, तो इसका जब वर्गमूल निकालेंगे बिटा, स्कॉयर रूट आप 1200 का कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वर्गमूल सभी निकालना जानते हो, तो ये 22 into under root 3 answer आएगा, समझ में आया, अब जिनको 1200 का वर्गमूल नहीं आता वो बताना, कमेंट करके, वर्गमूल करना हर किसी को आना चाहिए, तो इस तरह से आपका पूरा exercise 10.4 खतम हुआ, अगर आपके मन में कोई जहमत है, कोई सवाल है, तो आप हमें कमेंट करके बत यस, यस, जिनके पाफ नहीं है, वो नो लिखके बोलेंगे, फटा-फट, चलो, तो बच्चों, आज exercise 10.5 होगा, NCRT का, एक बात ध्यान रहें, अगर आपके पास NCRT नहीं है, तो भी, आप किवल concept सीखिए, ये सब के लिए है, जिनका मनुहर प्रकासन की किताब है, या न तो सब के लिए है, ये concept वही है, आप किताबों में देखो लिखा होता है, NCRT पाठे करम पराधारी, तो NCRT दादा होता सबका, चलिए, question पहला देखिए, कहरा है कि, अकृती 10.36 में, केंद्र O वाले एक बृत्त पर, तीन बिंदू ABC, है न, तीन बिंदू ABC इस परकार है, कि कोण BOC जो है, वो तीसंस का दिया है, क्या दिया भाया, एंगल BOC 30 डिगरी का दिया है, और एंगल AOB बराबर 60 दिया है, ये दि चाप ABC के अतरिक्त बृ पर D एक बिंदू हो, तो कोण ABC ग्याद कीजिए, पहले इसका फिगर बनाएंगे तब होगा, इसके लिए आपको पर्मिय 10.8 आने चाहिए, ठीक है, कुछ नमबर पहला, बहुत छोटा सा प्रस्न है, ये बहुत हल करने में मजा आएगा इसको, ये इसका सेंटर है, ठीक है इसे बना लीजिए, कुछ ऐसे ही ये बनने को बोल रहा है, वही पर मिय लगेगी कि केंदर पर जो कोण बनता है वो, परदी पर बने कोण का, चा होता है, तो गुना होता है न, इसे कुछ है, फटा फट बना लो, पहले चित्र बना लो, फिर हम बात करेंगे, हां, ऐसे बना लो, बना लो, मेरे भाई, बना लो, बना लो, आप लोगों में से, जिन लोगों ने पर मिय नहीं पढ़ा है, तो पर मिय देख लेना, उसका वीडियो में बना दूँगा, वैसे पढ़ाने को कलास में फाल्तु टाइम बेस्ट होता है, ठीक है, तो आप लिया है जो नहीं भी लिया है उसके में परमिये नंबर कुछ अलग होगा खोले किताब में किताब में खोलो बैटा आप लोग 910-8 & 10.8 open करिये जो द्संग है तो चब्राइच नंबर 216 पेज नंबर 216 क्लिए पेज नंबर 216 पर है 10.8 पर्मिये लिखा है एक चाप द्वारा केंद्र पर आंत्रित कोंड ब्रित्य के सेश भाग के एक चाप द्वारा चाप मतलब आर्क होता है केंद्र पर आंत्रित कोंड जो सेंटर पर एंगल बनता है वो ब्रित्य के सेश भाग पर बने आंत्रिक कोण का दोगना होता है सेजभाग का मतलब जो परिधी पर बनता है ठीक है समझे रहना आप लोग आगे बात करें चलिए आप लोग देख लिए तो यह पर्मिय का इसमें यूज होगा याद रखना कि किसी भी वृत्त में उसके जो केंद्र पर बनता है कोण ये ये ठीक है नब्ब्न रहे टो जो परिधी परबनता आई ये ये 45 का होना चाहिए और हमें यही निकालना ये ठीक है नीलम शिंग गुड इबनिंग गुड इबनिंग बेरी बेरी गुड इबनिंग आईए हम लोग एंगल डी निकालते हैं सबसे पहले तो लिखेंगे बैटा नहीं इंगलिश मेडियम वाले लिए यह न दिया है यह था दिख लो फटाफट एंगल कि ए ओ बी यह साथ डिग्री दिया है और भी कुछ दिया है कि कुश्चन में देखो दिया है बी ओ सी यह तीस अंस दिया है बोलो दिया है कि नहीं लिपक सर अगर देख रहे हैं तो आप पी वीर स्टैडी एप का लिंक दीजिये उन लोग को 9 पी प्याइस चैनल में जो नाइन्ध का ग्रूप है उसका लिंक दीजिये और पिन कर दीजिये message कि यह इतना दिया और क्या दिया भई मेन में ने ही दिया है नीचे लिखे प्रूब एट हिंदी मीडियम आ लिखेंगे सिद्ध करना है फिर यह मत कहना की इंगलिस में पढ़ा रहे हैं के सिद्ध करना है मतलब वप लगवेज carnISE नहीं होती है यह लख के लिए होती किवल छोटी छपी चोटी ऐला काम लगता बाकी कहाने ही तो होती थी ठीक है आओ देखो इदर समझो सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना बेटा एंगल भाई सिद्ध क्या करना इसमें सिद्ध तो नहीं करना फिलहाल हमें ग्यात करना है तो इसमें प्रूब देट नहीं लिखेंगे आप लिखेंगे ग्यात करना है ग्यात करना लिखेंगे तो खाना नहीं है लिकला रहा है लिकल्ठा ग्यात करना आएक студ休 take a time अबनाना में निकालना अबया लिखें कहानी थे यह दिया है यह घ्यात करना आप कुईश्चन हम इधर साइड में हल करेंगे ध्यान रहे यहां पर देखना पहले दिया है फिर ग्याद करना फिर हल करेंगे देखो इसमें अगर आप ध्यान दो तो एंगल दोनों अगर जोड़ेंगे हम तो क्या बन जाएगा आपको पता है इसको हटा देता था कि कि दोनों जूड़ेगए नब्डे हो जायगा बोलो हो जायगा कि नहीं यह नहीं जो पूरा एंग来 बनेगा कि ऐसी ऑसी कितना हो जाए गा इसे हम कहtesके है कि एसी कितने का elas नब्बे नब्बे का हो गया हम है सभाइनल में ऐससे हुछ घेर के इसे पूरा-पूरा नब्बे कह सकते हैं पूरा-पूरा जो है वो नब्बे हैं पूरा-पूरा यानि जो एंगल O है वो नब्बे कमड़ा सीधा-सीधा ठीक है इतना हो गया इसमें कोई दिक्कत नहीं है हम जानते हैं नीचे लिखिए हम जानते हैं क्या जानते हैं कि बृत पर बना कोण केंद्र पर बना सरी परिधी पर बने कोण का दो गुना होता है लिख लेजिए हम जानते हैं कुंध नेचे लिखिए बृत के केंद्र परवना कोण परःधी परवने कोण का दो गुना होता है और उसको लिखने के बाद कोष्ठक में लिख लेना पर में 10.8 से वह मतलब हम जानते हैं लेकिन कहां से जानते हैं फीर परवन pa rain 8 से हम जानते हैं बाकी वैसे अपने थोड़ी जानते हैं अभी नो दैट इंगलिस वाले लिख लेना भी नो दैट अपना अपना तरीका है कोई थोड़ा अलग भी लिखके लगा सकता है जैसे भी अच्छा लगे इतना हो गया इसको करने के बाद क्या करेंगे भाई आव जो कौड यह बन रहा है इसके क्या हो जाएगा दो गुने के बराबर हो जाएगा यानि ए ओसी के बोलो इतना सभी को समझ में आया बोलो यास कि समझ में आया कि आसीज बच्चा सिर्फ गोडिविनिंग कर रहे हो बस पढ़ाई नहीं कर रहे हो हां फालतु कमेंट वाले भ यह वर्यएग है पौरी ओको इंगलिस में क्या बोलते हैं कि मि क्या conten इसको इसको मैं दो गुना कर दिया है AOC के एंगल AOC मान रख दीजिए अंसर आपका आगया जो आपका निकालना था ठीक है मान रख दीजिए फटाफट देखो बच्चा इसमें ADC या AOC किसका मान दिया है अगर तुम ध्यान दो तो इसमें AOC का मान दिया है दिया है तो यहां पर हम लिख सकते हैं टू इंटू एंगल ADC equal 90 degree क्योंकि AOC का मान 90 दिया था वहां देख लो दिया था ना अब यहां से अगर हम निकालने ADC का मान इधर साइड में जगा है ना जो सुरू से देख रहा वही समझ पाएगा जो बीच में आएगा वो समझ में नहीं आएगा उसे देखो बेटा यहां से एंगल AD ADC निकालेंगे था मिल जाएगा नब्वे बटा दो यहनि हम कह सकते हैं एंगल ADC इक्वल 45 degree कि हो गया अंसर आ गया और सिद्ध भी हो गया जो हमें निकालना था वास्तों में देखिए जो कोण केंदर पर संटर पे भो नब्वे बन रहा है आग्ण जिब जो परिदी पे बन रहा है परिदी वाला कितने कन्य का 55 का वणर वा उसका आधा़ है क्लिआ है हुम कि नहीं पढ़ना है तुम्हें क्या बता हूँ है कि मत पढ़ो जाओ कि चलो आगे बढ़ें कि कहिए होगे आपका पहला कुश्चन होगे मिटा रहा हूं जल्दी से सक्रीं साथ लएलो बटा हो गया कहरा कि किसी कारी दोर कि किसी फिरिक और उत्रिट कोंड ग्यानत कीजिये तथा धीन चाप के किसी बिंदू पर लावर वे और ळंति याن ग्यान भी तीजिये का मतलब यह को expand gonna एंगल और चाप का मतलब आर्क तीक है ये इनका English meaning हुआ आई ये समझते हैं सबसे पहले हम ये समझते हैं ये लगूचाप क्या होता बहिया जानते हो पहले इसको डीटियल में बता दें थोड़ा सब तब फिर हम आगे बढ़ेंगे जिसे माइनर आर्क बोलते हैं क्या बोलते हैं माइनर आर्क पहले तो ये समझ ल बोलते हैं ठीक है तो ये आपका क्या है ये जो फिगर आपका दिख रहा है ये दिर्ग चाप है मेजर आर्क का है ये आपका लगूच आपका है ये माइनर आर्क का फिगर है जो मैंने बनाया है ठीक है और ये आपका फूल है इसमें लगूँ और दिर्ग यानि माइनर और major arc दोनों है देखिए, यह जो बीच में लाइन गई है PQ न, PQ के उपर जितना भी बना है वो क्या है? वो major arc है आपका इस पर जो angle है वो A है, समझ रहे हो? यह देखो PQ है न यह यह एक जीवा थी, chord थी तो इस जीवा यह यह जो भी चीजे बनी है, वो क्या है? वो आपके major arc में है, ठीक है? और यह नीचे, यह क्या है? minor arc में है, यानि इस चितर में अगर आप देखो तो PQ के नीचे जो अंगल बन रहा है यह क्या minor arc में है, समझ रहो? इस लिए मैंने major arc और minor arc को अलाग अलग दिखाने की कोशिस किया है ना? उमीद है कि आप समझ गया हूँगे तो इनको हम मिटा करके अब मुखे question की जो topic है, उन पे चलते हैं ठीक है? सबी बच्चे लिख लिजिए कुछ बच्चे comment के पीछे बहुत परेसान है को बटा पढ़ लो ठीक है? नाम नहीं बोलूँगा आज में किसी का इस कलास में जिनको पढ़ना इमानदारी से पढ़ेंगे comment में सब का देख रहा हूँ जैसे मैं रोज आपका नाम बोलता हूँ उसी तरह से मैं देख रहा हूँ लेकिन आज नहीं आज सिर्फ पढ़ाई होगी बस कोई डाउट है कमेंट करो सर्व बताएंगे आज आए अब इसमें हम पी क्यू बराबर क्या है ओपी के यहां पर लिखो दिया है में लिख लो पी क्यू बराबर ओपी यह क्यू बराबर है क्योंकि ओपी इस ब्रित्त की यह तो दिया था ठीक है यहाँ पर given अब लिखिए नीचे ग्याद करना है ग्याद करना है इंगलिस वाले लिख लिजिए angle on major arc is angle a equal question mark ठीक है और अगला इसमें नीचे और भी लिख लिजिए angle on minor arc is angle b equal question mark ठीक है हम हिंदी में आपे लिख देंगे लिखिए दीर्ग चाप पर बना कोड ए यह ग्याद करना है यह मैं हिंदी में लिख दिया उसी को मैं इंगलिस में बताया था ठीक है लगुचाप पर बना कोड एंगल b equal यह हमें दोनों find करने है ठीक है डन इसमें किसी को कोई दिक्कत कोई परेसानी नहीं आई यह देखते हैं आप क्या करेंगे और बाकी चीज़ें आप समझ गए अब लिखिए इसमें चूंकि पी क्यू बराबर ओ पी बराबर ओ क्यू है बहिया हो यह ओ पी और ओ क्यू सब क्या है तिरिज्जाए ही है इतना ठीक है अब यहां पे हम कर लेते हैं इधर साइड में आ जाओ यहां पे दिख रहा है न लिखो चूंकि अब बी क्यू बराबर ओ पी बराबर ओ क्यू यह दिया है क्योंकि तिरिज्जा जो है जीवा के बराबर दी गई है इसमें पी ओ की साट दिया है पी ओ क्यू आईए बताएं क्यूं पी ओ क्यू यानि यह जो है कितना दिया है साट दिया है साथ क्यों दिया है आप देखिए इनकी भूजाएं आपस में बराबर है बराबर क्यों है यह दिखने रहा है तो अगर यह जीवा इन दोनों के बराबर हो गई तो यह तीनों बराबर हो गई अगर यह तीनों बराबर हो होई तो इक्वाइलेटरल ट्राइंगल बनाना संभावतिरभूज बनाना और संभावतिरभूज की जब तीनों बुजाएं बराबर होती हैं तो उनके प्रते कोंड भी 60-60 होते हैं होते हैं तो आप यहां पर लिख सकते हो इस लिए एंगल पी ओ क्यू इक्वल साथ डिगरी सारे कोंड साथ साथ क्या है आप पी ओ क्यू को साथ लिख सकते हो या फिर ओ क्यू को साथ लिख सकते हो या फिर ओ क्यू पी को साथ लिख सकते हो तीनों साथ साथ के हैं लेकिन हमें जरूरत सिर्फ इसी की है इसलिए मैंने सिर्फ इसी को लिखा है ठीक है Bir लिख 14 युँ और बरीये 10.2 में आप ने पढ़ा है दो गुना दिखा सकते हैं आईए मैं दिखाता हूं इसको नीचे मिटा के इसको लिख लो स्कृण साट ले लो पिर मैं दिखाता हूं जल्दी करो हो गया चलो कोई दिक opens नहीं किसी को आई यह जो मैंने बताया उसको मैंने लिख दिया जो इसके केंदर पर कौन बंदाया ना P-O-Q से लिखा गया है वो क्या है परिधी पर बने कोंड एक दोगुना के बराबर है यह परमिट इन-पॉइंट 2 से इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा इतना तो हल करी लेते हो आप 9th में पहुंचे हो छोटे बच्चे तो हो नहीं यानि हमें PAQ कितना आगया 60 हंस का आगया जिनको ना समझ में आए बेटा इसको थोड़ा यहां से देख लो देखो यह 60 equal to और PAQ था ना तो भाइया हो जब यह यह PAQ था ना यह 2 इधर आएगा जब तो 60 बटा दो और यह PAQ हो जाएगा यह कट जाएगा तो इस तरह से 30 बराबर एंगल PAQ आता है समझ में आए ना इसको लिख लीजिए अब यह हमारा जो दिर्ग चाप पर कोंड बन रहा था वो आ गया अब हम यह कोंड भी निकालेंगे जो माइनर आर्क पर बन रहा है ठीक है नजरे गड़ा के रखिएगा जाएगा नहीं आईए देखे अब हम दूसरे वाले पर चलेंगे जो हमें अंगल भी निकालना है यहाँ पर थोड़ा समझने की जरूरत है माइनर आर्क मैंने बताया था तो बैटा लगुचाप पर जो बना कोंड है यानि माइनर आर्क वाला PBQ के लिए हम पहले POQ का रिफलेक्स अंगल निकालेंगे रिफलेक्स अंगल मतलब होता ब्रिहत कोंड ठीक है यहाँ थोड़ा समझना अब हमें ये फाइंड करना ये ये ठीक है ये जहां मारा जा रहात ये यानि जो POQ का बाहरी कोंड एक प्रकार से ब्रिहत कोंड जिससे बोलते हैं उसे निकालेंगे ऐसे समझ लो कि ये क्या है पूरा-पूरा 360 होता है कई पूरा-पूरा अगर गूम जाओ तो 360 हो जाता है तो भैया हो ये इतना तो हमने कर लिया है इतना कर लिया है या इसमें देखो ये नीचे वाला थोड़ा सा कर लिया है न तो उपर का पूरा-पूरा भी बचा है, यह इतना बचा है, तो क्या करेंगे? इसको निकालने के लिए 360 में से इसको घटा देंगे, क्यों कि 360 से ही तो कम हुआ न यह, तो आए, यहाँ पे लिखिए, रिफलेक्स अंगलाफ P.O.Q. हिंदी में लिखिए, रिफलेक्स अंगला साड को घटा लेंगे किसका है यह P O Q का है न P O Q का तेहाँ पे आप लिखते होगे P O Q इक्वल 300 भाई घटा होगे तो 300 आ जाएगा यानि P O Q कमान कितना आ गया बटा 300 आ गया यह आप सबको पता है अब इसको भी वैसे कर लेंगे रिफलेक्स एंगल आप P O Q इक्वल 2 इंटू P V Q जैसे अभी तक करते आये हो क्योंकि जो बृत के केंद्र पर बना कोंड होता है परिधी पर बने कोंड का दो गुना के बराबर होता है अब नीचे आप लिखेंगे P O Q का P O Q का बरिहत कोंड वही लाइन लिख देंगे फिर से ठीक है बरिहत कोंड एंगल P O Q ठीक है डन इक्वल 2 इंगल P V Q यह आप सब को पता है परमिये 10.8 में आप पढ़े हो कि जो केंद्र पर बना कोंड होता पर दी पर बने कोंड का दूगना होता है आप सब को पता है इसका मान रख दो यह क्या है 300 है इक्वल 2 एंगल P B Q यहां से ही जब इधर आएगा तो यह भाग हो जाएगा आप सब को पता है 150 एंगल P B Q यानि P B Q कमान कितना आगया 150 हमें यही तो निकालना था ना यह 1.500 आगया और यह यह निकालना था यह भी आ गया था भी बस हो गया question number खतम हो गया कोई doubt है तो बता दीचिए ठीक है तो बहुत बहुत thank you आप सबी को question है बेटा देखो exercise 10.5 का question number 4 screen पर आपको दिख रहा है पढ़िए क्या कह रहा है कह रहा है कि आकरती 10.38 में 10.38 का मतलब जो figure आपको इस screen पर दिख रहा है और side में भी दिख रहा है इसमें कह रहा है कि ABC 69 डिगरी का है मतलब यह angle बेटा जो A है वो स्वरी यह B जो है क्या है 69 का है और ACB ACB जो है वो 31 का है यह कहने का मतलब जो C वाला वो 31 का है यह कह रहा है कि B, D, C ग्याद कीजिए B, D, C का मतलब इनका यह है बेटा कि इनको यह angle मतलब हमें बताना होगा ठीक है? आईए बताते हैं देखिए आप लिखिए यहाँ पर हल हल लिखिए यहाँ पर लिखिए पहले दिया है English Media मौले लिख सकते हैं गीबेन देखो बेटा जो दिया है उसको आप लिख दो angle A, B, C equal 69 angle A, C, B दिया है या D दिया है? A, C, B दिया है ठीक है तो यहाँ पर हम D नहीं B लिखेंगे यह 31 दिया है जो आपके question में दिया मैंने वो लिख दिया अब नीचे आप लिखिए find out क्या करना है ग्याद करना है लिखिए हिंदी में ग्याद करना है English में लिख दीजिए to find मतलब हमें जो find करना है उसको भी लिख दीजिए इसमें कौन सी सर्माने की बात लिखिए एंगल B D C B D C यह क्या करना वेटा हमें find करना है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर solution करना शुरू करेंगे ठीक है यहाँ पर इसका solution शुरू करेंगे हल यहाँ पर आप चाहें लिखिए ठीक है यहाँ पर हल डालए है न डालिये है यहाँ से हम लोग शुरू करें हल ठीक है यह solution है start है क्या करना है देखें तिरबुच की तीनों कोनों का योग एक स्वेंस होता है होता है तो हम लिख सकते हैं कि एंगल A B C लिखिए एंगल ABC प्लस इसमें मैंने क्या क्या मिलाया ABC मतलब बी ले लिया अब लिखो CAB ठीक है CAB या फिर आप इसे BAC भी बोल सकते हो BAC धन देखो इसमें B एंगल आ गया इसमें A आ गया अब हमें C भी लेना है तो हम इसे A, C, B बोल सकते हैं A, C, B या B, C, A भी बोल सकते हैं ठीक है इक्वल 180C ऐसा इसलिए है ब्रेकट में रीजन लिख दीजिए कोईष्टक में लिख दीजिए मैं नहीं लिखूंगा आप लिख दीजिए तिरबुच के तीनों कोणों का योगफल 180C होता है इसलिए मैंने क्या किया एंगल A, B और C तीनों को जोड़कर XORS किया ठीक है कोई डाउट नहीं देखो बैटा A, B, C कमान पहले ही दिया था 69 B, A, C कमान हमें नहीं दिया है A, C, B कमान हमें दिया है अब हम क्या करेंगे बड़ाप सोश में है B, C, A कमान दिया है न जो B, C, A कमान आपको दिया है या फिर A, C, B बो यह दोनों एक हयाद रखना ठीक है तो यानि हमें यह एंगल बी-ए-सी नहीं दिया है और बी-सी यह दिया है थर्टीवन इककोल एक-सी इसके बारे में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना तो बेटा यह बी-ए-सी जो है वो कितना आजाएगा जर आप सोचो एक-सी वैसे रहेगा यह 69 धर जाएगा माइनस थर्टीवन इधर जाएगा तो माइनस फाइनल में आपको मिल जाएगा बी-ए-सी बराबर दोनों जुड़ेगा तो सो हो जाएगा असी दिगरी कितना आ जाएगा नीचे दिखरा ना असी अंस ठीक है बटा कोई दिक्कत नहीं न ठीक है कितना आप लिख लिए अब आओ कुईस्टन में हटा देता हूं इधर साइड में आव कि यहां पर आप लिखो सभी फटाफट लिखो बी-ए-सी बराबर बी-डी-सी यहां पर लिखो चूकी बी-ए-सी इकल एंगल वी-डी-सी ऐसा क्यूं है भाई यह बी-ए-सी जो है वह बी-डी-सी के बराबर है कौन- और B, D, C हम कहे रहें कि ये ये angle जो A है और ये D ये दोनों बराबर हैं ये बराबर क्यों है क्योंकि ये same segment के angle है बृत दो segment में divide है दो part में divide है जिसको divide करने वाली रेखा B, C है तो एक बृत का भाग नीचे वाला है एक उपर वाला है अगर एक कोई ऐसा बृत है जो दो part में बटा है तो एक part में जितने कोण बनते हैं वो आपस में बराबर होते हैं आप लिख सकते हैं रिजन एक ही बृत खंड के कोण हिंदी में लिख लीजिए एक ही बृत खंड के कोण इंगलिस वाले लिख लीजिए angle of same segment लिख लो एंगल आप same segment ठीक है बेटा कमेंट साब का आ रहा है GBS पांडे परिसान न रहो ठीक है रेनी जी तुमारा भी कमेंट आ रहा है हरीस पांडे टीम खान और तनुज सिल्पा ठीक है अंकुर बिसकर्मा सब का आ रहा है सबर रखो इतना हो गया अगर चचा ये दोनों बराबर है तो A में से हमने BAC निकाल लिया था 80 degree तो फिर क्या प्रावलम है BDC BDC तो निकालना था question दिखाओ ये तो निकालना था एक मिनट BDC ही तो निकालना था ना लिख दो answer हो गया हो गया लिख दो ये क्या answer जहां पर चाहा एक जगाओ लिख दो इसलिए BDC बराबर Aseans ठीक है ये हो गया final answer कोई किसी को doubt है तो बताइए नहीं है ना चलिए next question पर बढ़ते हैं बहुत जल्दी करिये note करिये fast करिये अगला question आपके सामने आ चुका है अगर आपको मैथ में कुछ भी नहीं आता बहुत कमजोर है ना तो आप PVR study app में जाकर के आज ही स्कोर्स को जवाइन कर सकते हैं जो इस स्क्रीन पर दिख रहा है नीचे नंबर भी चलने इन पर भी contact कर सकते हैं एकदम 0 label से कच्छा दास तक की पूरे NCRT मिल जाएगी पूरा solution मिल जाएगा डाउट के लिए हमारी टीम आपके लिए सदय उतत पर रहेगी कोई भी डाउट है अपनी संकोच पूछिए नंबर पर डाल पर पूछिए पोन पर पूछिए सब कुछ नियम और सर्तों के साथ उपलब्द है छटा कोजिशन आपके सामने देखे क्या कहता है कहरा कि ABCD एक चक्रिय चतुर्भूज है चक्रिय चतुर्भूज है जिसके बिकर्ड यानि जो इसके बिकर्ड को क्या बोलते हैं इंगलिस में कमेंट करके बताईए एक बिंदू ई पर पर तीछिद करते हैं बतलब इंटरसेट कर रहे हैं यदि BDC स्वारी DBC 70 है यहां पर देखो दिया है DBC यहां है ठीक है क्या करहाँ DBC 70 है यानि बी जो है 70 है और एंगल BAC 30 है इसक्रीन पर देखे दिख रहा है तो करा BCD ग्याद कीजिए पुना यदि ABBC के बराबर हो यह मैंने कर दिया है AB यह BC के बराबर हो तो इसमें ECD भी ग्याद कीजिए आइए हल करते हैं यहां से ठीक है यहां पर लिखो पटापट सभी दिया है यहां पर लिखिए दिया है क्या के दिया है भाईया लिख लो बाबू एंगल डी बी सी एंगल डी बी सी इक्वल सत्तर यहां पर और भी कुछ दिया है बी एसी एंगल बी एसी इक्वल तीस डिग्री अब नीचे लिखिए ग्याद करना है तू फाइंड इंगलिस वाले लिख लें तू फाइंड क्या करना भाईया लिखो अब बी सी डी एंगल बी सी डी यह ग्याद करना है और एंगल इसी डी एंगल इसी डी यह भी ग्याद करना है यह दोनों क्या करने हैं हमें फाइंड करने हैं ठीक है कोई डाउट नहीं से स्टार्ट होता इनकी जो पर क्रिया है लिखिए एंगल बीडी सी इक्वल तीस अंस अब कहोगे कि भईया यह बीडी सी कैसे तीस हो गया तो कहीं दिया नहीं था आओ बताता हूं कोई स्टक में लिख लो एक ही बृत्तखंड के कोड एंगल आप सेम सेग्मेंट लिख लिजिए एक ही बृत्तखंड के कोड लिख लो मैं लिखूंगा नहीं इसमें लि क्यों हो गया क्योंकि इसमें अगर आप एक एंगल देखो यहां पर मैंने पूरा फायद नहीं लिखा आप थोड़ा कन्फ्यूज हो रहे होगे तो लिख लो बीडीसी बराबर बीएसी आप लिखो एक मिनिट एंगल बीएसी बराबर 30 अब लिख लो एक ही बृत्त खंड के क थोड़ा साइटकत करने की चकर में थोड़ा छोड दे रहा था चलो कोई दिक्कत नहीं ठीक है होगे विखल हो गया है और अध्या बराबर है समझ रहो नए कोई दिक्कत नहीं ब्यक्रावाट Kungैंग है यह डिख वीगे सी यहां पर दिया था बीडिया GUYका में इंगल डी है तिर्भूज यहां पर लिखे तिर्भूज BCD में तिर्भूज BCD में लिखिए एंगल B plus angle C plus angle D आएए बताता हूं BCD में BCD में यानि इस वाले तिर्भूज में एंगल BCD यह जोड करके 180 कर देंगे क्यों क्यूंकि इन के लिए रिजन लिख लीजिए तीर भुज के तीनों कोणों का योगx oas ans होता है थीक है in is that इतना कर लिए आओ इधा रहा वे थेको थे वाले की अगर बात करें तो सी वाला हमें नहीं पता था कि पता थ 9 नहीं पता था, एंगल C, और D वाला 30 दिया था, बराबर 180, D वाला 30 कहां से आया आपका होगे, देखो अभी अभी हमने क्या निकाला था, D वाला निकाला था ना 30 डिगरी, कि नहीं, अरे कहां गया वो, ये, ये निकाला था ना D वाला, क्योंकि A और D दोनों बराबर थे, आ इन निकाला था, वो, ये लिदया करें, ये, यो ये, बराबर 80, D यानि जो एंगल本व सी आया वो, कितना हो गयाद,ी इसमें कोई दिक्कत नहीं, किसी को नहीं, यानि ये जू पूरा पूरा एंगल है, वो कितना हो गया 80, D इफिम, इसको नोटकर लीजिए, फिर आगे बाद मैंने यहां लिखा है ठीक है नीचे एक लाइन और लिख लो इफ लिए एंगल बी सी डी बराबर असी डिग्री ठीक है पूरा पूरा लिख लो बी सी डी ये बी है वी फारवाल ठीक है इतना हो गया अगले पर बढ़ते हैं ऊपर देखिए देखे इसमें दूसरी कंड बीचिक के बराबर हो तो करें एसी डी क्याद कीजिए ठीक है आ यह लिखिए यह ओपर दिख रहा है नहां पर लिखिए यह दी AB बराबर BC देखो पेटा, अगर AB BC के बराबर है तो, नीचे लिखो angle B AC ध्यान से देखना B, A, C यानि जो angle A है वो BCA के बराबर होगा BCA के बराबर होगा यानि ये वाला angle ये C के बराबर होगा क्यों होगा? क्यों कि मैं आगर भुजाएं बराबर हैं तो उनके जो सम्मु कोड़ है वह सम्मु कोड़ यहां पर लिख लो बराबर भुजा के सम्मु कोड़ यानि इसलिए यह बराबर लिखो और चुकि बी एसी कमान तीस अंस आया था इसलिए हम कह सकते हैं कि बीसी ये भी क्या हो गया 30 डिग्री हो गया यहां पर हम लिख सकते हैं इसलिए एंगल बीसी ए बराबर 30 डिग्री और हमें क्या निकालना था बीसी ए निकालना था क्या नहीं बीसी ए नहीं निकालन में हम तीनों को जोड़ देंगे देखते जाओ दन E C D यानि C वाला जो कौण है वो और जो कौण E वाला है इसको स्वारी C वाला और यह दोनों बराबर हो जाएंगे किसके देखते जाएंगे देखते जाएंगे चैसे पिसे टेखो बी सीए ठीक है और यहां पर एको ई लिखाए ऐ एसी देख इन दौनों को जोड़ेंगे तो बाव YE c इसके बी-सीडी के बराबरा जाएंगे बी-सीडी यानि पूरे वाले तिर्भुच के बराबरा जाएंगे तो इनों को जोड़ करके ठीक है कोई डाउट होका तो बता देना मैं कोश्चन हटा दिया इसक्रिन से अब इनके मान रखतो जो जो दिये गए है इसका मान चुकि 30 इसका मान कुछ है का है । कि यहीं निकालना है यह अभी हम निकाला था यहां Anda बव ठिस बजूनेत माइनस तीस चुकि यह इधर से जब इधर जाएगा तो फाइनल में हम कह सकते हैं कि इसीडी बराबर पचास अंसाया ठीक है जो बच्चे पर्मिये पढ़ें उन्हें समझ में आ गया होगा अच्छे से जो बच्चे थेवरम नहीं पढ़ें उन्हें सोड़ा डाउट हो रही होगी है ना कुश्चन है सत्वा एक्सरसाइज 10.5 सत्वा और अठ्वा दोनों कुश से जाने वाले ब्रित्ति के ब्यास हो तो प्रूब कीजिए रेक्टेंगल है आईए पहले हम कुछ फिगर बना के आपको दिखाते हैं तो बच्चों ये देखिए फिगर साइड में आपको दिखा बन गया है इसे हमें ABCD को एक आयत प्रूब करना है हो सकता देखने में इसा है तो आपको बता दें कि आयत जो होता है उषकी सम्मुक बुजाएं अपस में क्या होती हैं पराबर होती है diagonal जो होते हैं एक दूसरे को वो बिसक्ट भी करते हैं और वो equal भी होते हैं इसकी दो property मुख्रूप से आप इसे समझ लीजीए ठीक है? अब नीचे आप लिखिये दिया है यह दिया है दिया क्या क्या है? ठीको बेटा इसमें अगे लिखो इसमें अगर आप ध्यान दो तो OA, O, B, A, O, C, O, B, O, D यह सब बराबर होंगे क्योंकि यह radius हैं इस circle के क्रिजाए हैं तो आप लिख सकते हो OA बराबर OC बराबर OB बराबर OD तो एक ही प्रित्य की क्रिजाएं इसमें किसी को कोई doubt नहीं होना चाहिए क्योंकि एक ही circle की जो radius हैं आपस में equal होती हैं हमेसा इतना लिख लेजी यह done क्यों दिक्कत नहीं कि इसमें एक चीज़ आपको और भी समझना इतना तो यह हैं आप इसे की आधी है कि नहीं रही एसी की आधी है ना तो इसको मैं इसा लिख सकता हूं खोलो लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं ना किसी तरह से इसको हम ob equal od equal half bd ठीक सकते हैं इसमें किसी को कोई doubt नहीं क्योंकि bd जो है वो पूरा-पूरा बिकरड है और od और ob त्रिज्या है क्योंकि ये आधी है ये भी आधी है दोनों जोड करके तो ये बन रही है या फिर हम ऐसे कहें अगर bd को आधी कर दें तो इसके बराबर या इसके बराबर हो जाएगा ये equation number 2 हो गया दोनों ठीक है अब इतना आप लिख लिए हो तो आगे लिखिए कितर साइड में जगा है यहाँ पर आप लिख सकते हो ज्यान देना बेटा पहले यहाँ मैंने यहाँ किया है उसके बाद उधर साइड में चलेंगे आप क्या लिख होगे equation number 5-10-7 से विकर्ड बराबर है और एक दूसरे को समदुभाजित कर दो से विकर्ड जो है वो क्या है बराबर है और एक दूसरे को भी सक्ट भी कर रहे है निचे लिखिए इसलिए ABCD एक आयत होगा लिखिए इसलिए ABCD एक आयत होगा इसलिए आयत होगा इसलिए आपका question number 7 complete होगे किसी को कोई doubt है आपनी संकोच comment करिए जल्दी करिए 10.5 का question question number 7 complete हो गया पहले हमने यहां से लेकर यहां तक हल किया है यहां किया है को कोई डाउट है बताइए नेक्स कुश्चन पर आगे बढ़ते हैं जो कमेंट कर रहे हैं वह परिसान न रहे है तीपक बर्मा आपका कमेंट आ रहा है परसांत यार्दो जी आपका भी कमेंट आ रह क्या अगला क्वेश्चन देख्या आअठवा नम्बर आपके सामने है क्या रहा है कि यह समवलम्ब की समांतर भुजाएं बराबर हूं आप्रेजियम तो सित demol तो नहीं है और बराबर हूं और सीषित कीजिए कि ए एक करीये है क्या क्रीन मतलब जानते हो मतलब होता है साइकलिक हमें इसे साइकलिक प्रूप करना है यह बना लेते हैं सबसे पहले हम क्या किसे साइड में एक फिगर बनाएंगे यहां पर आपको दिखरा है ऐसे एक सरकल बनाएंगे सरकल बनाने के बाद आप यहां पर ऐसे हैं कि इसमें यह दोनों साइड है आपस में पैरलल दिख रही है आपको लेकिन इधर साइड वाली जो लाइने वह पैरलल नहीं कर सकते हैं कि अभी सीडी लिख देते हैं इधर नीछे वीवी फिसमें गिर्येंक लिश्क आप दिञेंगे आपको बंहरें तो हमने चैनल रुकना इसको तो भाम सुधार देता हूं जिगर बिल्कुल अच्छे से बन चुका है और इसमें अब हम लिखेंगे दिया है क्या दिया है इसमें जो एबी है नीचे वाली रेखा हम थोड़ा नजदीका में लिख देते हैं ऑबी जिभारू सीर लल है कि आप यहां पे लिखो घिबर लिखो दिया है क्या दिया है और्री दोनों पारलल कहरा है की जो दोनों रेखाये पारलल करना है अब लिखिए टुप रूब लिखिए चुप रूब का मतलब सीध करना है कि सीध कीजिए यह साइकलिक है यानि चक्रिये है लिखिए एवी सीधी एक चक्रिये है ABCD एक चक्रिये है कुलमिला के इसे हमें एक क्वाड्रेटरल प्रूब करना है यानि चतुरभूज सिद्ध करना है कि ABCD एक चतुरभूज है आईए नीचे यहां पर हम लिखेंगे इसमें थोड़ा सा कांस्ट्रेक्शन भी करना है कुछ डिस्क्रेप्शन यहां पर लिख देते हैं आप इसे ध्यान से देखिए सुन लिजिए देखिए अगर ABCD चक्रिये होगा यानि साइकलिक होगा तो यह मतलब है कि यह चतुरभूज है और अगर यह चतुरभूज है तो इनके जो सम्मुक कौन है वह एक्सवासियंस के ह आपको मालूम है ना जो आपोजिट एंगल होते हैं उनका सम होता वह नेटी होता है यह एंगल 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 सी अगर जोड़ें तो एक्सवासियंस होना चाहिए अगर यह साइकलिक होगा लिख लीजिए आप इसक्रेप्शन अगर आप लिख लिए हैं आगे चलिए मैं बताता हूं इसमें और आगे क्या करना है यह हो गया देखिए इतना तो आप सभी जान लिए इसमें कुछ किया नहीं मैंने अब इसमें आप लिखेंगे यह और ये नीचा से इंग्झिवाले लिखेंगे प्रूफ लिखेंगे या हिंदी में उपत थी देखे बेटा यहां पर जो एंगल ई है एंगल ई वह एंगल एफ के बराबर है क्यों बराबर है आईए अगर कोई भी रेखा किसी भी रेखा पर पर प्रपेंडी कुलर होती है तो वह अहां पर 90 का बनता है आप सबको पता है क्यों बराबर है क्योंकि ये कोईस्चन में ही दिया है कहा गया था कि इसी फ के बराबर है और अगर किन ही दो पैरलल रेखाओं के बीच में ऐसे लाइन खीचा जाए तो हमेशा बराबर होती है क्योंकि parallel रेखाएं हर जगह पर बराबर दूरी पर होती है आप लिख सकते हैं समानतर रेखाओं के बीच की दूरी समान होती है लिख दीजिए यहां पर समानतर रेखाओं के बीच की दूरी समान होती है ठीक है लिख देना यह हो गया यहां पर ए हैं कि कौन सा तिर्भूज जो जो हमने लिया था लिख दीजिए उन दोनों तिर्भूज का नाम यह क्या है पेंगुरियंस हैं कौन एड़ी और यहां पर चात्रों थोड़ा चीज हम लोग छोड़ दे रहें उसको भी लिख लिजी आप यह लिखने के पहले आपको यहां लि कि में यह जरूर लिख लेना उपर उपती लिखने के बाद सब्सक्राइब में तीक हमिए बहले लिख लेना देञे लेड लिख सकते हैं अगलह करने के बाद अगर यह दिया है तो हम यह लखेंगे इस लिख तिर्भूज ती परपेंट ओ सरी काइंगुरियंस ती एफ बी यानि ये दोनों क्या है सरवंगसम है काइंगुरियंस है कौन सा रूल से पाई आरहेचेस क्योंकि एक कोण नब्बे का है और भूजाएं आपस में बराबर है पुष्टक में लिखोगे पाई आरहेचेस काइंगुरियंस रूल और अगर भाई या बाबू ये दोनों तिर्भूज आपस में काइंगुरियंस हो गए ये और ये छोटा वाला दोनों अगर काइंगुरियंस हो गए इनके जो कर्सपांडिंग साइड है वो कर्सपांडिंग एंगल है वो बराबर होंगे तो आप लिख सकते हो आगे लिखो एंगल ए इक्वाल एंगल भी नीचे जगह है इदर वह इरेज करूंगा चलती इसको लिख लो इसको लिख लो वहाँ जगह कम है मैं इसको इरेज कर दूँँ यहां पर एक एंगल भी मैं डिसाइड कर दूं तो ज्यादा बहतर रहेगा आप इसे एक एंगल फाइस्ट मान लो इसे एंगल सिकेंड मान लो तो यहां पर बेटा एंगल वन एंगल टू के बराबर होगा क्यों होगा लिख लो बाई सीपी सीटी प्रेकट में लिख लो सब में बाई सीपी मतलब करस्पांडिंग पार्ट आप का इंगुरेंट ट्रेंगल जो लोग सरबंग समता पढ़ें तिर्भुच का फिर्क वही समझ पाएंगे तिर्भुच की संगत बुजाएं और संगत लिखो देखो सामने जगह कम है इसलिए मुझे हटना पड़ जाता है अब इसको मैं एरेज कर रहा हूं पूरा एरेज करके इसको आगे बढ़ाऊंगा बहुत जल्दी लिखो फट से आगे बढ़ते हैं अब एंगल फाइस्ट और एंगल सिकेंड को ले करके जो हमने एंग करेंगे इन दोनों एंगल में हम 90 डिग्री जोड लेंगे ऐसे आइए बताते हैं यह जो एंगल फाइस्ट है ना और एंगल सिकेंड हमने कहा कि 90 डिग्री का जो हिस्सा है इधर साइड में है हम क्या करेंगे इसको जोड लेंगे क्या करेंगे यह 90 वाला इसमें जोड लें पर दोनों पक्षों में 90 जोड़ने पर अगर कोई भी दो एंगल या बुजाएं कुछ भी अगर बराबर हैं उनमें बराबर चीज जोड़ी या घटाई जा सकती कोई दिक्कत नहीं है यह हो जाएगा एंगल 1 प्लस 90 एंगल सिकेंड प्लस 90 इंगल सिकेंड प्लस इंगल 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 सकते हैं इक्वल एंगल सिकेंड प्लस जो यहां पर मैंने लिखा है इसकी जगा पर एप सीडी लिख सकते हैं कौन-कौन एफ टी जैनि यह यह मकीचा ना एफ टी इस नब्बे की जगा पर हम लिख सकते हैं एफ सी कितना क्लियर इसमें किसी को कोई डाउट नहीं अब देखो भाई वी बूबर के अधर एडी झाए औरती एडी और अधर कॉन-कुन था बीइसी यह दोनों आपस में बराबर हैं कि वराबर क्यूं है सितने पूरी की जगापर में लिख सकता हूं कोई दिक्कत नहीं है कि हम सभी जानते हैं कि चतुर्भूज के जो चारो कोण होते हैं का योग फल 180 होता है 360 होता है यह लिख लीजिए इतना फट लिखिए इसमें जो जो दिया है उसका मान रख दीजिए आपका अंसर आ गया है बस ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है तो देखो भाईया इसमें काम कर सकते हैं कि सबको पता है नार्मली चतुर्भूज की चारो कोणों का योग 180 होता है तो एंगल ए धन एंगल बी को भी हम एंगल ए लिख सकते हैं अभी अभी पीछे हमने कोण ए और कोण बी को बराबर प्रूब किया था यह था पीछे ना आल दोनों जगा पर इंगल प्रूब एंगल था था यह था अब यहां पर और दो कामन ले लेंगे तो एंगल एंगल था इंगल C है बराबर था साथ होगा इसमें कोई दिख्कत नहीं किसी को उपकर यहां बागे बढ़ेंगे हम लोग यह पर आ आजाओ फटा फट यह एं 602 होगा तो कि जो दो इधर गुड़ा में था इधर भाग में हो गया तो यह एंगल एधन एंगल सी फ़ल 180 हो इतना होगा 180 होगा और चुकि सम्मुख जो कौण होते हैं क्या आयत के यानि चतुरभूज के जो सम्मुख कौण होते हैं उनका योगफल 180 होता है यहां पर सी लि नीचे description हो गया clear तो इसको लिख लिजिए इस तरह से बच्चों आपका यह भी question complete हो गया इस अत्मा और अठमा दुरंडन हो गया दोनों एक साथ लिख लिए बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं क्वीन है इनका नाम ही क्वीन है जो बच्चे टेली जूडते हैं उनका नाम हम जरूर बोलते हैं पूरा दिखाते हैं आप दिख लिजी नितिस कुस्वाह सीला दे तीन कुस्चन हैं यह तीनों इसमें करवाए जाएंगे क्लास को इंडे तक देखना और बड़े ही प्यार से देखना चलिए कुस्चन देखिए इस स्क्रिन पर क्या लिखा है कह रहा कि यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को ब्यास मान करके यानि डायमेटर को मान लिया जाए दो साइड को कि ये इनकी डायमेटर है और सरकल ड्रा करें बृत्त को खींचा जाए तो सिद्ध कीजिए कि इन बृत्तों का जो पती छेदन बिंदू है वो तीसरी पर इस्थीत है यहनि जो इसका इंटर्सेक्ट क्या बोलता है उसे इंटर्सेक्ट है ना जो इंटर्सेक्ट वाला पॉइंट है वो तीसरी साइड पर है पुरूब करना है आईए पहले हम दो सरकल उस तरह से ड्रा करते हैं जैसे बोल रहा है तिरभुज मैंने बनाया इस माल लेते हैं जैसे बोलगान देखना थान से देखना ए पी और सी इन में हम दो साइड को माल लेते हैं इनका अर इधर एक त्रेश्य को और मान करके एक सरकल खीचना है जैरा ध्यान से किषूचे का हो सकता है सुरू में थोड़ा 5 ना हो जाए लेकिन उमीद है कि अच्छी जाएगी यह से इन दोनों से होते हुए जाएगी देखो मैं एक तरीका बता देता हूं अभी हमारा तो बहुत अच्छा नहीं बन रहा है पता दूंगा भी थोड़ा साइसे रुके रहो आपका बहुत ही बहतर बनेगा और यह इस साइड को टच करता हुए जाएगा मैं बता चाहिए का लुगे सरो टच हो चाहिए इस पर विट प्रेख भी थे जोन जोना चाहिए इस पर वी दूंगे बाहर से नहीं जाना चाहिए अब मैं बताता हूं कि आप का संब्दु भाजक कैसे करते हैं जानते हो यह परकार देखें ना इसको ऐसे पकड़ते हैं अधे से अधिक की त्रिजया लेते हैं आधेफ एजादा इसको फैला लेंगे इस रेखा की लंबाई के यह एक ऐसे मार देंगे फिर एक इधर को मार देंगे समझना फिर इधर ऐसे रखेंगे इधर साइड में रखेंगे एक चाप ऐसे मारेंगे आधा से अधिक त्रिजा रहना चाहिए एक इधर ऐसे मारेंगे फिर इनको ऐसे मिलाएंगे यह जो बिंदू होगा क्या होगा इसक जब वो पॉइंट आपको मिल जाएगा तब इस पर परकार रख करके किस पर जब एक सर्कल ड्रा करोगे तो वो सर्कल ऐसे दोनों तरफ टच करते हुए जाएगी ऐसे यहां भी आप लोग इस फिगर को बना लोगे ठीक है समझ गए ना इसका सम्दुभाजक करके ऐसे खीच की बाद कि ये चले सलुशन पर बढ़ते हैं सबसे पहले आप लिए इंगलिस वाले लिखेंगे गिबन क्या क्या है जो को मिन करते हैं जादा इसमें कुछ नया नहीं करना है इते कंड़ा था कि दो पिरत दिये हैं पहले थे था चिक जिनके आप कि मिल कॉत वहीं होई कि छ तो यही चीजी हमने इसमें लिखा है बाकी और कुछ नहीं लिखा है नीचे लिखेंगे टू प्रूब हिंदी वाले लिखेंगे सिद्ध करना क्या है बहिए कि दोनों बृत्तों का जो पतिछेदन बिंदू है वो डी है यहां पर हम डी मानेंगे यह भी ध्यान रहे जब सेट एक दूसरे को करेंगे जैसे बतायाओ ऐसे करोगे तब हाथ से नहीं बनेगा यह ओके चल ये दोनों का पृत्तिछेदन बिंदू है एक ऱ्बचना सुद्धू करना घ्री है आब क्या करेंगी रचना इसमें कंस्ट्रक्शन करना थोड़ा साथ दिखिए भुजा एडी को मिलाया भुजा नहीं यह पर बिंदु लिखो गए बिंदु एडी को मिलाया यह क्या हो गया कंश्टक्शन हो गया दिखिए अगर हम सब कुछ आपके सामने ही लिखेंगे यह कलास थोड़ा लंबा हो जाएगा इस बात को याद रखना है लेकिन ल इडी को मिलाया याद रखना जब एडी मिलाएंगे बिटा तो यह 90 हो जाएगा इस पर यह एंगल इधर कभी 90 हो जाएगा इधर कभी 90 हो जाएगा क्योंकि यह समकोंड बनाएगा ना उस पर ठीक है ओके चलो लिखलो इसको मिला लीजिए देखिए कुछ बच्चे कमेंट की पीछे परेशान बेटा जो रेगुलर जूडते हैं उनका कमेंट हम जरूर बोलते हैं ठीक है जीतेंद्र आहिरवार रितिक स्टेटस डीजे गेमिंग आसीस महेश गुपता अरिचिका अर्स श्रिवास्तो और क्यूट गल रूहु वेदांग रोहित बिसकर्मा और भी जो भी बच्चे जुड़े हैं रेगुलर जूडेंगे तो हम आपका नाम हो लेंगे गी जो एक ही दिन जुड़ता है पिर अगले दिं नहीं पढ़ता इसका नाम लें नहीं बोला जाता था है तो यह बच्चा जो एक समक्राव बेटा पको डूलतंगे हैं आप मुख सुन लिखो प्रूफ लिखिए या फिर हिंदी वाले उपत्ती लिखेंगे उपत्ती में लिख लो बेटा लिखोगे एंगल A D B equal 90 है इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को देखो A D B मने अभी भी जब मिलाया था कि D को तब भी बताया था यह D पर क्या बनना 90 बन रहा है नबनना 90 और इधर साइड भी 90 बन रहा है ADC पर इसमें भी लिख लिख लिजिए एंगल ADC ADC उदर वाला पराबर 90 यह 90 क्यों है ब्रेकट में लिख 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 लिझे एंगल इन सेमी सर्कल एंगल इन सेमी सरकल या फिर ऐसे लिख लिजिए एक ही अर्दबृत्त के कोनум स्व जया फिर ऐसे स्वारी एक ही नहीं लीखिए अर्दबृत्त के कोन मैंको का होpoints है ? इसको एंगल फाइस्ट इसको एंगल सिकेंड मानली जिए वैसे मुझे लगता है मुझे इधर लिखना चाहिए कि जगा आपको दिखनी चाहिए आप क्या करेंगे दोनों एक्वेशन को जोड़ लेंगे जलो लिखो एडिंग इक्वेशन फाइस्ट प्लस सिकेंड उपर दोनों जोड़ेंगे 90-90 यह हो जाएगा तो बेटा यहां पर थोड़ा आजाओ जब ADB और ADC जोड़ेंगे हम दोनों को तो यह सीधा एक रेखा बन जाएगी यानि हम लिख सकते हैं एंगल BDC एने का मतलब इन दोनों को जोड़ेंगे तो यह BDC बन जाएगा क्योंकि यह और यह दोनों जुड़ जाएगा दोनों 1 हो जाएगा फिक है बराबर कितना हो जाएगा 180 में और 180 दोनों जुड़ेंगा थो हो जाएगा थो जाएगा 180 अर्थाद ये एक सीधी रेखा है अर्थाद ये एक क्या है सीधी रेखा है इसलिए दोनों बृत्तों के इसलिए दोनों बृत्तों के परती छेदन बिंदू इसलिए दोनों बृत्तों के परतिछेदन बिंदू फुचा BC के बिंदू D पर होंगे बिंदू D पर होंगे ओके ति नीचे लिख दो इंगलिस वाले जो लिखना चाहते हैं BDC is straight line BDC is straight line इसलिए D lie on BC हिंदी बाले सिर्फ वहीं तक लिखेंगे बस पतिछेद बिंदू D पर होंगे वाद खतम होंगा यह आपका हो गया प्रूप इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को जो बाते मैंने बोला वह यह हैं आप इन लिख लिजिए जो लिखना चाहें लिख लिजिए ठीक है अगला कुश्चन शुरू होता है आपका कुश्चन नंबर 11 यहां से देखिएगा क्या कहता है निचे पढ़िए क्या उभयनिष्ट करड़ एसी वाले जो समकोंड तिर्भुच एबी सी और एडी सी हैं तो सिद्ध कीजिए कि कोंड सी एडी बरावर सी बीडी हैं यह हमें क्या करना प्रूब करना देखो बेटा कमेंट के चक्कर में न पढ़ो जित्तें रियाद्धो जी बहुत परिसान न रहो और लाइब इंसान ब्लॉग वर्दी मेरी जान जेन का नाम है और पाल जी आप भी जुड़े हैं चलिए आगे बढ़ते हैं कोई दिक्कत नहीं आईए पहले इसका फिगर बनाते हैं पहले एक ऐसा हम लोग फिगर बनाएंगे इसके क्या हों को तिर बुझ रहेंगे जिसके करड़ कॉमन हो यह बनाते हैं पहले एक सिंपल सा सरकल बना लेंगे देखिए आपके सामने चितर बनाएंगे तो बहुत लंबा हो जाता थोड़ा हमें टाइम बचाना पड़ता है सरकल बनाया सरकल बनाने के बाद क्या हों खेंगे हैं जो की सैन्टर के लगवग पास में से होते हुए जाएगी से ज्यादा दूर नहीं जाएगी और क्या करेंगे हम यहां पर हम ऐसे दो लॉन की एग होटी चोटी सी इनको मिला देंगे प्हत्ता है इनकी नाम लिक दीजिए ई कुछ भी आप इनके नाम अपने अनुसार से लिख सकते हो ठीक है तो यहां पर माल लेते हैं कि हमारा इसका कर्ण जो वो स्वरी जो सेंटर था वो दी था वहीं बगल में ही था पास में कहीं आप क्या करना है यहां पर अगर आप ध्यान दीजिए तो B C जो है वो कर्ण दोनों के लिए common है आप ABC लेंगे या फिर B डी सी लेंगे दोनों में common है ओके आगे बढ़ते हैं ठीक यह पहले दिया है कि बहुत ही आसान कुष्चन है आज का सबसे आसान कुष्चन है बेटा देखो इसमें जो दिया मैंने लिख दिया दो समकोंड तिर्भूज ए बी सी वा ए डी सी दिये हैं आपको इनको ऐसे गिनन सब्सक्राइब करना उसको लिख दिया उपथी में लिखेंगे ए बीची बराबरेडी सी एंगल एबी सी कॉल एंगल एडी सी यह दोनों बराबर क्यों है क्यूंकि पर नों इक्तनी के लिए बहुत हार दिवरी इसमें कोई लिक्कत नई इतना लिखो पढ़ से अगर ब्रित का खिसने जाये एक ब्यास माना साहँ और मान करके क्या किया जा यण तो क्या बनेगा, पृत वन रहया न, जो की B-D से होते हुए जाएगा, कि नहीं, шते हों कि अगर हम A-C को क्या करें, ब्यास मान करके एक वरित्त खीचें, स्मझ रहो कि नहीं, जैसे इससी बात ही हाँ समझ लो अगर यह एसी को ब्यास माने बृत्थ का ब्यास क्या होता जानते और यह समझेज है यहां से का और यह फिलहाल यहां से होते हुए जाएगी ऐसे यह ऐसे बनेगा ऐसे तो इनका कहने का यह तात्य पर है कि वह बिरिप्तव बिंदू बी और डी पर भी टच करेगी बोलो अगर ऐसे मान करकर कैसे खीचेंगे तो बी और डी पर भी क्या करेगी अब इसमें कोई दिक्कत नहीं अब को एना समझों cd के लिए क्या होगा विटा थोड़ा से समझने आपको अगर इसको हम cd को क्या करें कि जीवा मानले एक मिनट के लिए मानों जैसे इसमें अगर हम थोड़ा दिखा दें दरसन आसे क्या यह cd अगर हम एंगल देखें जो इधर साइड में दोनों यहां पर लिए एंगल सीएडी अ कोल एंगल सीबेडी क्यों है दिए लो पर एकड में एंगल इन दा सेम सेग्मेंट निचे लिख दो अता सिद्ध हुआ कि का हिंदी में लिख दीजिए एक ही अर्थबृत के कोण बराबर होते हैं ठाफड़ लिखिए जल्दी दियर मत करिये इसको लिख दीजिए हो गया इस तरह से आपका ये कुश्चन भी खतम हो गया सिर्फ एक कुश्चन बचा है चलिए उसको भी करवा देते हैं इंग्लिस वाले हैं हैंस प्रूब्ड लिख देंगे बिटा कोई दिक्कत नहीं किसी को यह दोनों फिगर नहीं बनाने एक श्ट् भी नहीं आता बिल्कुल जीरो लेबल से सीखना चाहते हो ना तो अच्छा है एक से दस तक का आप पूरा मेंद कम्पुलीट मातर 399 में ले सकते हो पूरे साल भर के लिए यह सिर्फ नाइन थिक्रों के लिए पूरे साल भर के लिए विच्छा यह सिर्फ एक महीना के आपको 399 पे करके इसको लेना होगा अगर यह कोड लिख के भेजेंगे हम जान जाएंगे आप हमें यहां से जाने है नहीं तो यह मिलेगा नहीं साल बढ़ का आपको 2999 रूपे लगता है लेकिन इसमें मातर 399 लग रहा है शिर्फ नाइंद के बच्चों के लिए सुर्भू जेका आयत होता है यानि के जो कोडेटरल है वह एक है करना है सबसे पहले हम क्या करेंगी सरकल बनाा लेंगे दर साइडमें और सब्सक्राइब कर अंदर हम लोग एक आयत बनाएंगे जो इसके पहले बनाया था में वहां पर इस लिया नहीं बना था क्योंकि वर अब क्या करेंगे लिखेंगे दिया है जो दिया उसको लिख देंगे जो भी दिया है उनको लिख लेते हैं लिखिए इंग्लिश वाले लिखेंगे गिवन एक साइकलिक यह दिया गया है आप लिख लिजिए सिद्ध करना है कि एक आयत है लिख लिजिए प्रूब एट एट इसे उत्पत्ति बोलते हैं इसमें लिखे बैटा विकाज एक चतूर्भूज है चतूर्भूज है तो क्या होगा जानते हो एंगल एधन एंगल सी होगा अपकरी चतूर्भूज के समुक्षण होते हैं उनका योगफ़ एक 100 सोड़ दें वैसे भी हम देखें तो आयत के सभी कौन नब्बे नब्बे के होते हैं इसे हम सम्मुक को ऐसा लिख सकते हैं अब रेकर्ड में लिख देजिए चक्रिय चतुर्भुज के सम्मुक कोणों का योग 180 होता है इसी तर्ज पर हम इसको एंगल एको एंगल सी के बराबर भी कर सकते हैं जैसा कि मैंने अभी बताया जो चतुर्भुज होते हैं वाड़ रलोग्राम या फिर समांता चतुर्भुज के सम्मुक कोण ठीक है तो बेटा इस तरह से हम यहां पर ऐसा भी लिख सकता हूं एंगल ए और उसके बाद में बराबर एंगल सी बराबर एंगल सी बराबर 182 बराबर 90 इसमें कोई दिक्कत नहीं है हाइनल में हम एंगल ए बराबर 90 लिखेंगे तो इंगल सी बराबर भी नवबड़ आयाएगा यहां से आपको दिखरा होगा सब बराबर हैं पूरी कहान bullet विख है जैसे अमने एंगल लेके किया भी दी को लेकर चाहने एगे एकन करेंगे इक्वल कितना है 180 इनको जोड करके लिख तो ज्यादा अच्छा रहेगा पहले ठीक है अगली लाइन में लिखो जैसे यहां पर किया था एंगल B इक्वल एंगल डी ओके यह दोनों क्या अैभर है बराबर कुएं लिख दीजिए आपोजिस्य में लिखेंगे 183 की अंद के पीछे जो पढ़ेंत सांत्रौं पर लो कि वात इतना करो नहीं पड़ान लों कितना अ ciao कि इतना यहां अगोल अगर साभी कोण 90-90 के हैं यह पूरूब हो नहीं गया कि एक आयत है वो लो कोई दिक्कत दिखो चुकि चारो कोण ABCD के 90-90 है इफ लिए सिद्ध होता है कि ABCD एक आयत है कि निचे लिख दीजिए चुकि चारो कोण ABCD नब्बे के अतासिद्ध होता है कि ABCD एक आयत है कोई दिक्कत नहीं लिख लो बेटा जल्दी से देखो कमेंट के पीछे न पढ़ो गेमिंग नंबर वन अनिल कुमार यादो पूनम सिंग कमेंट आरा आपका अमन पाल आपका भी कमेंट आ रहा है और AG आरमी सबका कमेंट आरा बेटा जो डेली जुड़ता है उसका नाम हम जरूर बोलते हैं और जो डेली कलास में नहीं आता है उसका नाम नहीं बोला जाता है इसलिए आप लोग रोज कलास में आओ डेली आपका अधिक कमेंट आ रहा है और क्यूट गल रूहू कोई परिसान नहीं रहेगा ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं सबका कमेंट आ रहा जो कमेंट करेगा रोज जुड़ेगा उसका नाम बोलेंगे आलफिया मेरी आपका भी कमेंट आ रहा है बहुत बहुत थैंक्यू आज के लिए इतना ही जय हिंद बच्चों